कि यह दिया गया log अब देखेंगा याँ पर यह दिया है इसने कि log दिया है अच्छा देख यह 2 है 2 को मिदर multiply करना चाहते हैं यह आ जाएगा 2 log a plus b a plus b by 3 हो जाएगा equal to हो जाएगा इधार देखें इधार क्या बचा है अब log a plus log b तो यह क्या बन जाएगा आपको पता है कि log m plus log n इसकोल टू log mn होता है तो यह log a b बन जाएगा अच्छा अगर अब इसको इसको उपर कर दें square में ले आए क्योंकि n log m log m इसकोल टू क्या होता log m की power n तो यानि कि यह बन जाएगा log कितना a plus b by 3 की power 2 equal to यह हो जाएगा log a b अब दोनों तरफ से log है compare कर लिजिए भाई यह दोनों तभी इकोल होंगे जब a plus b का whole square by a plus b बटे 3 का whole square equal to क्या हो a b हो है ना यह क्या दे देगा हमको compare करेंगे तो यह कह सकते हैं लाग से लाग हटा देते हैं तरफ से हम लोग तो यह क्या हो जाएगा a plus b का whole square is equal to कितना हो जाएगा 9 a b है ना कितना हो जाएगा 9 a b square खोलेंगे इसका तो a square plus b square plus 2 a b आ जाएगा और 9 a b है 9 a b में 2 a b subtract कर देंगे जाके तो कितना आ जाएगा 7 a b कौन सौफ़न सही हो जाएगा पहले में option number जो c होगा वो correct हो जाएगा पहले का option c जो होगा correct हो जाएगा चलेगा एक बार मैं आपको ले देता हूँ सभी को क्या कैसे है हाँ ठीक साब गूड इवनिंग वीडिया दो सर चलेगा आगे चलते हैं question number two के दरफ अब देखेगा यहाँ पर दिया गया था 10 है और उसके ओपर series बना रखा है ना 10 की power में series बनी हुई है लेकिन एक बात हमें पता है कि देखें यहाँ पर भी base 10 है यहाँ भी base 10 है यहाँ भी base 10 है बेस जब सब जगा बराबर है और यह log m log p q r st dot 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 करके दिया जाए नहीं है रहे पंका आवाज बन दो रहा क्या आवाज हिसम ठीका रही चलेगा समझेगा अब यह देखो 10 की power में दिया गया है 10 की power यह log 10 log 2 base 10 हमें करना क्या है हमें काम यह करना है यहाँ पे कि वो तो वही रहने दीजिए अब सभी क्या है प्लस में है तो into में आ जाते हैं सारे terms कहना तो कितना जाएगा 2 into 3 into 4 आएगा 5 आएगा dot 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 कहों तक जाएगा into में रहेगा n और n से पहले क्या होगा n minus 1 उससे पहले क्या होगा n minus 2 अब देखेगा आपको पता है अगर आप इसमें 1 भी ले लें तो 1 into 2 into 3 into 4 into 5 into dot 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 n minus 1 into n तो यह क्या n factorial बन जाएगा और आपको पता है कि यह जो क्या है 10 की power में दिया गया है क्या log यह 1 minute हो गया 10 की power में log और यह n factorial हो जाएगा base 10 हो जाएगा अब देखेए यहाँ पे base और यह power जो है जिसकी power में लगाऊ दोनों बराबर होते जिसकी value 1 हो जाती है हैना तो यह कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा और वो बचा हमारे पास क्या इन factorial बचा तो कौन सा ओप्सन सही हो जाएगा दूसरे में B वाला ओप्सन जो होगा वो correct हो जाएगा 2 का B option correct हो जाएगा सभी attempt करते जाएगे साथ में ही चलेगा आगे चलेंगे सर next question देखते है question number 3 question number 3 में करा if A is equal to देखे करा A ये दिया गया B दो सेट दिये गये है A और B करके दो सेट दिये गये है और N के बारे में ये बताया गया कि N क्या है natural number है means small N belongs step tell N natural numbers है तो natural numbers तो 1 उठा के रख देएगे तो कितना हो जाएगा 4 minus 3 यानि कि पहला तो 0 आ जाएगा 0 आ गया दूसरा element हम अगर यहां पर 2 उठा के रख दिये तो यह कितना हो जाएगा 16 minus 12 और minus 1 यानि कि 13 कितने बच्चे 3 आ जाएगा ये है ना 2 4 चुक 16 हो जाएगा यानि कि यहां पर हमारे पास आने वाला है 3 आगे बढ़ेंगे 1 minute 2 रख न 2 रख धा क्या हमने 2 रख न sorry 2 रख धा न 4 थोड़ी रख धें 2 रखें तो ये तो 16 हो जाएगा और यहां पर 6 हो जाएगा तो ये बन जाएगा 9 है ना यानि कि यहां 9 आएगा, 3 नहीं 9 आएगा, तो यह 9 आजाएगा, फिर क्या करें, फिर हम वगर यहां पर 3 रख दें, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 64-9-1, तो यह 10 और कम हो जाएगे, तो कितना हो जाएगा, 4-1 हो जाएगा, ठीक है, आगे देख लेंगे, dot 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 करक यह स्रीज हमारी यहां पर बन रही है अगे चलते हैं B के पास B के बारे यह दिया गया है कि देखें यहां पर जब 1 रखेंगे तो 1-1 यानि कि पहला वाला जो टमस आने वाला तर्माने वाला हमारे पास 0 आने वाला है फिर इनकी जगह पर 2 रखेंगे तो कितना जाएगा 9 आ इनकी जगह पर पू रखेंगे तो एई जगह पर फूर रखेंगे यह जाएगा 27 करके आता चला जाएगा अब देखिए यहाँ पर 54 आ गया 54 के आ गया अगर हम एक टमावर निकालना चाहें निकाल सकते हैं अगर हम यहाँ पर क्या रखें हमने 1 से शुरू किया था 4 रख दीजिए तो 4 रखेंगे तो 4 की पावर 4 का कितना मतलब हो जाएगा 4 की पावर 4 यह आ जाएगा 216 माइनस का कितना 12 और माइनस का कितना यह 1 ठीक है 4 की पावर 4 यह हो जाएगा 4 की पावर 4 यहनिकि 16 256 है नहीं 256 माइनस के हो जाएगे 12 यहाँ रखेंगे 12 हाँ कितना रखा हमने 4 रखा, 4 की 12 माइनस 1 कि monarch है 13 और घटा दिये जाएग तो यह हमारे पास अब बन जाएगा 243, है ना, 243, तो हम एक बात यहाँ पे देख रहे हैं कि लगातार जो है, A वाले जो element है, वो सभी B में होंगे, है ना, हम यह कह सकते हैं, A के जितने element है, वो सभी कहां पे होंगे, प्रदीप सर, very good evening, A के सभी element B में होंगे, और जब A के स subset है किसका B का, ठीक है, तो कौन साफ़न सही हो जाएगा, तीसरे में A वाला option correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, सर, options अभी देते जाएंगे, साथ में, तभी मज़ा आने वाला है, है ना, कम लोगों की series है, तो थोड़ा सा बहतरीन तरीके से, चलेगा, आगे बढ़ते हैं देखें, question number 4, question number 4 में, यह करके, यह one जो बना हुआ है, यह double dash है, यह double dash है, है ना, तो हमें क्या करना है, पहले तो first derivative निकाल दीजे, तो f dash x अगर निकालेंगे, तो simple सी बात है, कुछ नहीं परिवर्तन होने वाला, यह b बस दो बार आ जाएगा, double dash ही direct निकालिए, तो देखें, पहली बार जो हम differentiate करेंगे, क्योंकि नीचे क्या है, नीचे तो constant है, उसकी तो कोई tension ही नहीं है, a plus b, तो उपर एक बार differentiate तो दू भी आ जाएंगे, यानि कि आने वाला है क्या, a, b square, a, b square यह हो जाएगा, और e की power bx भी safe बचा रहेगा, plus, आगे वाले terms का भी वहीं दो बार differentiation करेंगे, एक बार करेंगे, उसके बार अगली बार करेंगे, तो वहीं a ही देगा हमको, तो यह आ जाएगा, यह b आ जाएगा, और a square आ जाएगा, और e की power में a x हो जाएगा, अच्छा, अब f double dash x है, इसकी जगह पे हमें 0 रखना है, 0 रख दीजे, जहां पे x है, तो भाई, e की power 0 की value 1 होगी, और यहां पे भी e की power 0 की value 1 होगी, क्या होगी, e की power 0 की value 1 हो जाएगी, अच्छा, यानि कि कहन है का मतला हमारे पास क्या बच्छा, a b square plus b a square, divided by कितना a plus b, उपर से a b common लिया जा सकता है, उपर से a b हमने common लिया, तो कितना बच्छा ये a plus b, divided by कितना हो जाएगा, a plus b, a plus b से a plus b को काड़ देंगे, तो बचेगा कितना a b, यानि कि कौन सा option सही हो जाएगा यहां पे, बि question number जरूर लिखें, है ना, अगर 4 चल दा है, तो ऐसे लिखेंगे, 4 में b, ठीक है, चलिएगा, question number 4 का b option correct हो गया, आगे बढ़ेंगे साब, अंचली में, very good evening, यहां पर दिया गया question number 5, question number 5 में कह रहा है कि, x is equal to y, x y is equal to 1, अच्छा, अगर हम यहां से y equal to निकालना चाहें, है ना, यहां से y equal to निकालने, इसकी value हमें find करनी है, तो y is equal to अगर हम निकालने, तो क्या आएगा, 1 by x square, है ना, 1 by x square, अच्छा, 1 by x आएगा, sorry, एक बटे y है, तो y is equal to 1 by x square हो जाएगा, अगर हम इसका differentiation करें, x के respect में, तो dy, dx is equal to कितना हो जाएगा, 1 by x आपको सबको पता है, कि minus का 1 by x square होता, x को और minus 1 उपर जाएगी, फिर यह क्या हो जाएगा, minus का, एक बाहर आएगा, और minus का 1, minus 1, यह 2 बन जाएगा, 2 को निचे उठा लाएगे, minus कर रहेगा, है ना, यहां पे हमारे पास बनने वाला है क्या, कि यह बनने वाला है, x square dy, x square dy, plus का dx, equal to 0, है ना, यह बन रहा है, अब हमें value इसकी निकालनी है, अब इसकी value निकालनी है, एक चीछ तो हमें यहां से मिल गई है, इस relation से, अब आते हैं यहां पे, हम एक ही में convert कर लें, चाहे इसको y में convert कर लें, तो उठाएगे यहां पे, y की जगह पर क्या रखना है, एक बटे x, तो रख में और क्या है, dx divided by है, root का 1 plus x की power 4, कोई बात नहीं, equal to, अब देखिए, x की power 4, जब LCM लेंगे तो यहां से root के बाहर निकल के उपर 2, x की power 2 जाएगा, x की power 2, dy, नीचे क्या बनेगा, नीचे बनेगा, x की power 4 plus 1, या हम उसे कह सकते हैं कि नीचे बनेगा, 1 plus x की power 4, और दे इसमें तो कोई चंच किया नहीं, अब इसकी value हमको 0 दी गई है, तो यहां जाएगा, 0 बटे में, root 1 plus x की power 4, यानि कि value कितनी आ गई, 0 आ गई, तो 5 में कौन सौफ़न सही हो जाएगा, 5 का A वाला जो आपसन है, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, clear हो रहा है न, question number 5 का A बिल्कुल सही जवाब प्रदीप सर, फोर में B, बिल्कुल सही एंजूली मडम चलेगा, question number 6 की तरफ चलते है, question number 6 में का गया है कि if integrating factor, अब देखिये मैं क्या करना कर रहा है, integrating factor कि बातचीत कर रहा है, लेकिन हम इससे पहले standard form में convert कर लें इसके बाद, क्योंकि यह जो measurement में इस equation को convert कर लिया जाए, इसके लिए करना क्या पड़ेगा, थोड़ा सा काम करना पड़ेगा, देखिये यह तो हमारा वही रहेगा, x into 1 minus x square और यह हो जाएगा, dy बराबर में इधार उठा के ले जाएगे, इधार उठा के लाएंगे, बराबर में, तो कितना जाएगा मैं काम यह करूँगा, जो माइनस के और फिर देखा जाएगा, तो ये प्लस का y हो जाएगा, और प्लस का ax square हो जाएगा, और माइनस का हो जाएगा, कौन, 2x square y, और 7 में इसके dx है, इसके 7 में उधर, तो हम dx को इधर divide में ला सकते हैं, अच्या, अब इस format में convert करना के तो दे देंगे तो क्या आजाएगा डी वाई डी एक्स इक्वल टू अब हमारा मतलब सिर्फ उससे है जिसके साथ वाई है है ना क्योंकि हमें वाई का पॉफिशेंट चाहिए तो देखें वाई के साथ अगर इधर भी ले आओ उससे इधर ले आओ य किसके साथ है तो उपर से यह आएगा यह प्लस मे ला रहे है तो कितना आजाएगा यह आजाएगा तो यह आजाएगा यह पॉपिसेंट की जरूरत है वहीं यहाँ यहाँ पे coefficient हमको मिल चुका है जब हम compare करेंगे तो P की value हमको मिल जाएगी तो P कितनी मिले कि P is equal to मिल जाएगी 2x square minus 1 divided by x into 1 minus x square यानि कि 6 में कौन सा option सही हो जाएगा D all option correct हो जाएगा D option है ना D option जो होगा 6 का वो correct हो जाएगा clear हुआ सभी का चलिएगा सर आगे बढ़ें बिल्कुल सही मनम बिल्कुल सही यह question इंटर का था board exam का question था इसको बस बनाना था लेकिन बन यह question ऐसा गया कि सांदार question ठीक लगा था देखिएगा एकदम आसाल है है कुछ नहीं तो dy dx is equal to दिया है देखिए यहाँ प e की power minus y है और अगर हम इसे तोड़ दे e की power x into e की power minus y तो हम यहाँ से common ले सकते हैं कितना e की power minus y common ले लिया अब बचा क्या यहाँ पे यहाँ बचा sin x plus क्यों और कितना बचा e की power x अब क्या करते हैं separate कर लेते हैं है ना y वाले एक तरफ और x वाले एक तरफ तो e की power minus y इधर आएगा divide में आएगा divide में आएगा तो ऊपर जाएगा plus का बन जाएगा e की power y dy is equal to और इधर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा sin x plus e की power x dx चलिए integrate कर देते हैं दोनों side integrate करेंगे दोनों side तो कितना हो जाएगा भाई इधर तो e की power y हो जाएगा equal to और आपको पता है sin x का integration क्या होता माइनस का quas x होता है और e की power का integration y सेम रहता है plus c है ना e की power y is equal to minus का quas x plus c हैना तो कौन सा option साही हो जाएगा 7th में जो D option होगा वो तरेक्ट होगा एक बार जवाब लेते हैं सभी के 7th में D अंजुलित वारी मडम बिलकुल मडम सांदार है ना D वाला option जो होगा correct होगा प्लीज सभी लोग जवाब दीजिएगा चलिएगा आगे बढ़ेंगे साथ question number 8 question number 8 भी आसान प्रश्ण था हमसे करा है कि एक integration दिया गया है integration कितना दिया गया है 3 की power 3 की power में X divided by देखिए लिखा हुआ है नीचे लिखा हुआ है 9 की power X हम चाहा रहे हैं कि ये भी कुछ 3 की power X के type में बन जाए तो इसे हम लिख सकते हैं 3 की power 2 की power X power का अपस में interchange कर दो गुला में घाते हैं जुड़ती हैं जब घात की घात होती स्वरी घात की घात होती power of power situation में दोनों power का अपस में multiply होता है तो ये हम इसे ये भी लिख सकते हैं यानि कि इसे हम लिख सकते हैं कि 3 की power X की power में 2 लिखा जा सकता है और ये है साहब DX equal to कितना दिया है A sin inverse 3 की power X ठीक है प्लस C है कोई दिक्कत नहीं अब देखिए कि यहाँ पे एक काम करते हैं हमें पता है कि ऐसा कोई term ढूडा जा जिसका differentiation वहाँ पे दिया हो तो हम यहाँ पे अगर देखें अगर हम यहाँ पे लिट करें क्या 3 की power X 3 की power X का differentiation उपर दिया है तो 3 की power X को हम अगर T लिट करें और differentiate करें इसको तो 3 की power X into वो कितना हो जाएगा log 3 base E है ना log 3 base E equal to कितना हो जाएगा अरे DX भी ले लो साथ में यह आ जाएगा DX is equal to कितना DT मतलब 3 की power X DX की जगह पर मुठाक रख सकते हैं DT भटे log 3 और log 3 को ले लो common ना नीचे से लेंगे common तो यह आ जाएगा log 3 आ गया common अच्छा integration फिर कितना आ गया 1 by root कितना 1 minus का T square DT equal to में दिया गया है A sin inverse 3 की power X plus C differentiate करते हैं आपको पता है इसका integration क्या होता sin inverse X sin inverse X तो यह 1 by log 3 और यह हो जाएगा sin inverse T T का value रख दीजिए 3 की power X plus C हो जाएगा equal to आ जाएगा A sin inverse 3 की power X और plus C compare कर लेते हैं A की value हमसे पूची गई है तो A की value कितनी हो जाएगी A इधर और A की value इधर है ना sin inverse 3 की power X का जो coefficient है वही हमारा A है तो A की value यहाँ पर कितनी हो गई यह हो गई 1 by log 3 है ना 1 by log 1 by log 3 base E अच्छाई से एक तरीके से और लिखा जा सकते अगर मैं इसको उपर ले ले इस नंबर को इसे लिख सकते हैं log E base 3 है ना तो यह option भी अगर होता तो correct माना जाता है ठीक है तो यहाँ पर कौन सा option सही होगे भी या 8 में जो B वाला option है वो correct हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब दिया है यहाँ पर अंजुली मडम जी ने चलिएगा मडम आगे बढ़ते हैं साब question number 9 question number 9 में करा था general solution आपदा DE अब देखिए differential equation यह दी गई है तो हम पहले क्या करते हैं इस situation में जो हमारे पास differential equation दी गई होगी उसे auxiliary equation में convert करते हैं और auxiliary equation में convert करने के लिए करते क्या है जहाँ पर D होता है D है ना यह जहाँ पर derivative होते हैं D की जगा पर हम रखते हैं M और Y की जगा पर रखते हैं 1 चलिए रख देते हैं यहाँ पर तो कितना हो जाएगा यह auxiliary question हमारी क्या हो जाएगी D की जगा पर M तो देखिए यह D cube है है ना इसको normally हम D cube लिख सकते हैं ठीक है तो यह कितना हो गया M cube minus का 4 M square plus 5 M minus का 2 equal to 0 अगर हम इसमें M is equal to 1 रखते हैं तो इसे satisfied कर रही है यह है ना इसको M is equal to 1 satisfied कर रही है देखिए कि यह हो जाएगा 1 minus का 4 plus का 5 minus के 6 minus का 6 cancel यानि कि M is equal to 1 इसका एक factor होगा तो M is equal to 1 इसके दो factor होगे यानि कि इसे हम लिख सकते हैं कि M minus 1 का या whole square है और एक और factor आएगा इसका M minus 2 वो से स्फल्फियोरम से हम लोग लगाते हैं इसको ठीक है यह हो गया यानि कि यहां से हमको M के 2 तो 3 मान मिल जाएंगे भाई क्यूबिक है तो 3 मान मिलने हैं एक तो में 1 मिलेगा दूसरा भी 1 मिलेगा सेम है और एक मिल जाएगा M की value कितना 2 ठीक है मतलब कि M के 3 मान मिल चुके हमको 1, 1, 2 तो इसका जनरल सोलूसन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा देखे आप यहां पे यह जो है मान लिजे कि M1 है यानि कि 2 सेम हो गए है M1 और M2 2 सेम हो गए है तो इस situation में जो हमारा CF होता है वो कितना होता है वो होता है जब 2 सेम हो जाएंगे तो C1 आएगा प्लस X आजाएगा और C2 आजाएगा ठीक है C1 प्लस X यानि कि second constant साथ X तो मल्टिपलाई करेंगे और common में रहेगा E की power M यह जो दोनों सेम सेम आया है ना सेम सेम आया है E की power MX E की power MX तो यह 1 है तो 1 into X हो गया प्लस और एक नया constant C3 जोड़ेंगे C2 हो गया C3 जोड़ेंगे और E की power में कितना यह मालो M2 है हमारा यह माल लिजे M2 है तो यहाँ पे M2 यानि कि 2 और X यही पे MX होता है यह तो जो M की value होगी वो यहाँ पे उठाके रख दी जाएगी तो यह बना जाके क्या हमारा solution बना C1 प्लस X C2 और यह हो जाएगा E की power X प्लस C3 इन्टू E की power 2X और ऐसा equation कौन सा है ऐसा option कौन सा है D वाला option एकदम हूब हूँ कि C type का दिख रहा है याना D वाला option correct हो जाएगा तो पहले क्या करना होगा जो भी general equation मतलब कि क्या कहते है जो differential equation दी गई होगी उसमें D की जगह पे M रखना है और Y की जगह पे 1 रखना है यह निकी auxiliary equation में convert करना है फिर M की value find करनी है फिर उसका जो CF होगा वो क्या होता है अगर जो same आ जाएगे माल लिजे की अगला वाला भी same आ गया होता तो कितना हो जाता C1 प्लस X C2 प्लस X square C3 E की power वही जो N हमारा था 1 था M X यानि की 1 X हो जाता E की power X हो जाता तो same में तुमने इन दोनों को साथ में किया और इसको अलग कर दिया ठीक है रुद्र सेर थेंक्यू चलेगा यह clear हुआ ना यह question clear हुआ ना question number 9 एक पर बता दीजिएगा कई लोग बता रहे थे कि सिर्फ problem आई है इसमें ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं एक और question number 10 भी है ऐसा ही तो वहाँ पर भी और clear हो जाएगा थोड़ा सा concept आगे चलते है question number 10 में करा है कि general solution of the differential equation अब देखिए differential equation आपको मैंने बताया कि इसे आपको क्या करना है सबसे पहले एकजलरी equation में convert कर लेना है एकजलरी equation में convert करने का अपना वही तरीका है दी की जगा पे M और Y की जगा पे 1 रखते हैं रख दीजेए यह आपे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा M plus 3 और फिर हो जाएगा यह M minus का 1 का whole cube Y है तो Y की जगा पे 1 रख देंगे तो equal to 0 आ जाएगा अब calculate करेंगे तो देखिए M के कितने मान मिलेंगे एक तो M मिलेगा हमको 1 फिर अगला मिलेगा 1 चुकि 3 है पावर में तो यह भी मिलेगा 1 और एक मान मिलेगा हमको minus 3 है ना तो अब इसका जो CF होगा वो कितना हो जाएगा मैंने क्या बताया जब भी देखिए यह सेम है तो यह C1 एड़ किया C1 plus C2 X C2 X प्लस अभी भी अगला जाला सेम है C3 X स्क्वायर E की पावर M यही जो M है M1 है तो 1 X यानि की X आ जाएगा प्लस प्लस कर दिया ठीक है यहां नीचे लिख रहा हूँ प्लस अच्छा अब क्या C1 C2 C3 तक हो गया C4 आ जाएगा और E की पावर में जो हमारे पास यह M की वैलू ही माल लो तो M2 X हो जाएगा M2 को वैलू कितना है माइनस का 3 है और यह X हो जाएगा यानि की अब देखें सही से ऐसा कौन सा अप्शन मिल ला है जहां पे C1 C2 C3 सब दिया गया हो यह दिया गया है और नहीं नहीं यह वाला A वाला आप्शन सही हो जाएगा यहां पे C1 प्लस C2 X प्लस C3 X स्क्वेर इंटू E की पावर X प्लस C4 E की पावर माइनस 3 X दिया गया है यानि की हमारे पास Q10 में A वाला जो आप्शन होगा वह करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब दिया यहां पे बीडी सर ने ला जवाप सर आगे बढ़ेंगे सर Q11 कि इन केस आफ रोल स्थोरम विच इस नाट ट्रू कि कौन सा सत्ते नहीं होता कि कंटिनिवस अब देखे रोल स्थोरम में क्या होता है रोल स्थोरम में यह जो होना चाहिए था वो क्लोज इंटर्वल होना चाहिए था लेकिन इसने क्या दिया है इसने दिया है कौन सा उसने दिया है ओपन इंटर्वल तो यह क्या होता है क्लोज इंटर्वल में एवाला रह गया, यानि कि एवाले पार्ट में क्या होना चाहिए था? यहाँ पे होना चाहिए था, हमारे पास close interval में continuous होना चाहिए था, है ना? तो यह option क्या है? गलत है, not true. यह गलत है, तो सही option कौनस हो जाएगा, 11 का एवाला जो पार्ट है वो गलत है ठीक है आपको पता है रोल स्थेवरम के बारे में कि क्लोज इंटर्वल में क्लोज इंटर्वल एक कॉमा भी में कंटिनिमस होना चाहिए और ओपन इंटर्वल में एक कॉमा भी में डिफरेंसियबल होना चाहिए और एफे बराबर एफ भी होना चाहिए और कम से कम एक c belongs close interval a,b ऐसा हो कि f dash c equal to 0 हो यह हमारी रोल सुथेवराम होती है और अगर हम बात करते है किसकी? langranges की? तो वो क्या होती है? वो भी same, यहां तक तो same है continuous होती है किसमें a,b में संतत होती है और यह वाले close interval में और open interval में differenceiable होती है है ना? और उसके बाद एक condition और होती है कि उसमें सिर्फ अंतर आ जाता है कि f dash c equal to कितना होना चाहिए? वो होना चाहिए f b minus f c बटे में b minus c यहनि कि जो c होगा, वो कहाँ जब भी जो c निकल के आएगा c belongs करेगा क्या close open interval a,b में वो languages के साथ होता है तो इसमें 11 में कौन सा option सही हो जाएगा? a वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 12 अब देखिए कि 12 में हमें value निकालनी थी इसकी एक मिनट यह दिया गया है u is equal to convert करना चाहें इस logarithm form को हमरे अगर exponential form में convert करना चाहें तो यह बन जाएगा माल लीजे f equal to function माल लीजे f equal to देखिए यह e की power u हो जाएगा और log hurt जाएगा अब e की power u हो जाएगा और equal में आ जाएगा कितना यह आ जाएगा x square plus y square divided by root x plus root to y अब अगर हम इसकी degree find करना चाहें n की तो देखिए उपर 2 degree है नीचे कितनी है एक बटा 2 है अगर हम n find करना चाहें इसका तो कितना आ जाएगा 2 minus का 1 बटा 2 हना कि इसमें कोई option सही नहीं है देखते हैं दुदुनी 4 में 1 तो यह आ जाएगा 3 बटे 2 अच्छा अब हमें n की value मिल चुकी है 3 बटा 2 तो इस situation में हमारे पास हमसे value पूँची गई x square del square u del x2 plus 2xy del square u del x del y plus y square del square u del y square इसकी value पूँची गई तो यह value equal होती है कि यह याद होना चाहिए आपको n into n minus 1 into f है ना f f की जगह पे जो हमने function लिया है ठीक है अच्छा यहाँ पे हम f ले रहे हैं b ले रहे है f यहाँ भी ले रहे है f यह होता ऐसे अच्छा f हम रखेंगे यहाँ पे तो देखिएगा f रखेंगे तो कितना हो जाएगा x square और इससे लिख दीजे del square यह del बटे del x लिख दीजे और यह del f बटे del x लिख दीजे पहले वाले को plus 2xy को बाहर करिए del square f बटे del x del y लिखा है तो एक काम करते है del बटे del x रख लिजे और del f बटे में del y रहने दीजे plus same काम यहां भी कर लिजे यह del यह हो जाएगा del बटे del y और यह हो जाएगा del f बटे del y equal to n दिया गया है हमको n का value कितना दिया गया है n की value है 3 बटे 2 और 3 बटे 2 माइनस 1 यानि कि 1 बटे 2 आ जाएगी और f की जगह पे function हमको दिया गया कितना e की power u e की power u है न अब देखे यहां पर differentiate करेंगे f को रखेंगे x के respect में differentiate करेंगे तो कितना आ जाएगा e की power u आ जाएगा और del u बटे del x आ जाएगा यानि कि फिर वो वही बन जाएगा कुल मिला कि e की power u यहां पर से निकलेगा e की power u यहां से निकलेगा e की power u यहां से निकलेगा पूरे से हम e की power u common ले लेंगे ठीक है भई x के respect में यहां पर करोगे x square तो del x यह तो हाई है अंदर वाले का differentiation हुआ होगा जब e की power u का तो वो कितना हो गया होगा e की power u del u बटे del x तो फिर से multiply होके अपना बन जाएगा कितना del square del square u और del x 2 प्लस 2 x y और यह वही बन जाएगा हमारे पास del square u del square u और यह del x del y प्लस y square और del square u बटे del y square इसकी value आ गई अब e की power u से e की power u काट दीजिए तो 3 बटे 4 आ जाएगा है ना 3 बटे 4 इसका correct answer होगा जो कि किसी option में नहीं था है ना 3 बटे 4 इसका correct option होगा जो भी कोई option में नहीं था मुझे लग रहा है कि यहाँ पर typing mistake होई थी क्योंकि यह दोनों option same same हो गए थे है ना 3 बटे 4 तो माल लिजे थोड़ी देर के लिए कि सायद यही सही option होता अगर यहाँ पर विकल्प होता तो चले का साब आगे बढ़ेंगे question number 13 question number 13 में भी हमसे पूछा गया है कि u equal to तो देखिए u की degree फाइन कर लिजे पहले तो u की हम degree देख रहे हैं वो कितना लियाखा गया है x cube plus का y cube plus का z cube plus 3 x y z तीन तरीके हैं एक तो इसको x के respect में differentiate करें फिर y के respect में differentiate करें फिर z के respect में differentiate करें फिर x y z से multiply करके सबको add करें या simple है इसके degree find कर लिजे इसके हमने degree find की तो degree कितनी आई 3 आई 3 आगए इसकी degree अच्छा अब degree 3 आगई तो आपको पता होने चाहिए क्या x del u del x plus y del u del y plus z del u del z जो होता है वो किसके बराबर होता n u के बराबर होता है n into u तो n की value कितनी दी गई है 3 और ये कितना हो जाएगा u 3 u तो कौन साफ़न सही हो जाएगा इसमें option सही हो जाएगा b वाला option correct हो जाएगा 13 का b option correct हो जाएगा चलेगा आगे बढ़ेंगे आवाज एकदम clear आ रही है ना एक बर बताएगा प्रदीप सेर अच्छा अब देखे question number 14 दिया गया है 14 दिया गया है हमको value निकालनी है del square theta पटे del x2 plus del square theta पटे del y2 की value निकालनी है अच्छा यहाँ पे x is equal to r cos theta और y equal to r sin theta दिया है थोड़ी देर के लिए हम अगर equation इसे 2 माल ले और इसे equation 1 माल ले ठीक है तो हम 2 में 1 को अगर divide कर दे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा r sin theta बते में r sin theta और इधर वाले में आ जाओ यह r cos theta equal to इधर y और इधर x r से r काड़ देंगे तो 10 theta is equal to y by x means यह हुआ कि theta is equal to कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 10 inverse y बता x ठीक है अच्छा अब इस theta से ही हमें इस सारी चीजे निकालनी है तब ही हम इसे आगे हल करेंगे देखेगा पहले तो आप क्या करिए इससे theta यह function को ही x के respect में differentiate कर दीजे differentiate करेंगे तो कितना जाएगा 1 by 10 inverse है तो 1 प्लस हो जाएगा x square यानि कि यह हो जाएगा y square बते x square into y by x का फिर से होगा x के respect में तो भाई यह तो y चुपचाप रहेगा तो यह कितना आजाएगा और 1 by x का आपको पता है कितना हो जाएगा माइनस का y डिवाइड़ बाई कितना x square प्लस का y square है ना यहाँ पे आने वाला माइनस का y बते यह हो गया एक बार और इसको differentiate करेंगे कि कोई del square theta बते del x2 हमें चाहिए यहाँ पे तो देखिएगा तो यह आजाएगा del square theta और del x2 equal to फिर से differentiate करेंगे तो आपको पता है कि यह तो चुपचाप रख लिया जाएगा square रहेगा हर में x square प्लस y square का holy square हो जाएगा अच्छा फिर हर को बाहर करें answer का differentiation करेंगे देखिए answer में है y और x के respect में इसका differentiation क्या होगा 0 हो जाएगा एक का है minus को यहाँ रख लिजिए जो minus है वहाँ पर इसको minus को यहाँ रख लिजिए यहाँ रख लिजिए ठीक अच्छा यह तो 0 हो गया minus फिर क्या करेंगे अब इसको बाहर करेंगे y को y को बाहर करेंगे तो इसमें देखो 2x का तो कितना हो जाएगा 2x हो जाएगा और y का कितना हो जाएगा भीया उसका आगे तो 0 हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा माइनस का अंदर मल्टिप्लाई करेंगे उपर 2xy आ जाएगा कितना है ये 2xy divided by x square plus y square का whole square ये आ गया ये आ गया del square theta बटे डेल x2 अब आपको क्या करिए से y के respect में differentiate करिए जिससे कि ये del square theta बटे डेल y square मिल जाए तो चलिएगा करते हैं इसको differentiate del square theta बटे del y square अरे इक अठे नहीं पहले तो एक ही बार पहले तो ये निकालो first order का derivative चलिएगा अब क्या आएगा ये आ जाएगा 10 inverse है हमारा तो ये तो पहला तो वही बनेगा 1 upon कितना आ जाएगा ये same आएगा 1 plus y square बटे x square फिर y by x का फिर से होगा तो एक बटे x चुप चाप निकल जाएगा और y का 1 हो जाएगा यानि कि 1 by x हो गया अच्छा अब lc m लेंगे तो ये x square उपर जाएगा एक x कटेगा यानि कि अब आ जाएगा x बटे कितना x square plus का y square x बटे x square plus का y square एक बार और कर दिजिए del square theta del y square equal to कितना हो जाएगा अब आएगे नीचे इसका लेंगे square यानि कि x square plus y square whole square differentiate करेंगे एंसों को बार करेंगे तो अब ये इस बार 0 हो जाएगा चुकि भाई y के respect मोरा तो x राइड डिफेंसेशन उसका 0 आएगा माइनस अब क्या करेंगे x को चुपचा बाहर करेंगे और y को कर देंगे x square को 0 हो जाएगा x square की power में 2 अब दोनों को add कर दीजिए दोनों को add करेंगे तो देखिए value same plus में और same value minus में है तो del square theta और del x2 plus del square theta del y2 equal to कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा और इसमें कौन सा option सही हो जाएगा b वाला option correct हो जाएगा b option correct हो जाएगा ठीक है 14 में b वाला option correct हो जाएगा बिलकुल सही आगे बढ़ेंगे सर question number 15 की तरफ question number 15 के रहा है 10 inverse ये दिया गया है देखिएगा 10 inverse x plus h मतलब की नजर से ही लग रहा है कि ये Taylor's theorem है कौन से theorem है Taylor theorem ठीक है अब देखिए एक मिनट Taylor's theorem हमको पता है Taylor's theorem ठीक है अब देखिए Taylor's theorem हमको पता है क्या होती है ये होती है f x plus h is equal to कितना f x plus plus h बटे 1 factorial और f dash x plus h square बटे में कितना 2 factorial और f double dash x plus h cube बटे में 3 factorial यह यहाँ पर factorial है यह factorial है एंगल में नहीं बाहर है factorial है यहाँ भी factorial है यहाँ भी factorial है ठीक है अच्छा ऐसे करके मतलब आगे आती चली जाएगी ठीक है कोई दिक्कत नहीं अगर हम इसे compare करें अगर हम इसे compare करें तो एक बात हमें साफ साफ समझ में आ रही है कि जो यह f x है पहला term और यह tan inverse x वो दोनों same same से लग रहे है पहला term जो इसका और इसका दोनों same होंगे यहनि कि f x is equal to कितना हो जाएगा tan inverse x differentiate करते हैं अगले वाले term की तरफ भी बढ़ेंगे differentiate करेंगे तो f double f dash differentiate करेंगे तो f dash x is equal to कितना जाएगा 1 upon 1 plus x square इसका differentiation कितना होगा 1 by 1 plus x square अच्छा अब इसके पात question के साथ चलिएगा question के पास चलिए तो question में देखो अगर हम इसमें h को छोड़ दें h को छोड़ दें तो यह देखे sin z अंदर है और sin z बाहर है यानि कि sin square z यानि कि f dash x की जगह पे इस function में क्या है sin square z है यानि कि यहाँ पे रख सकते हैं क्या sin square z equal to कितना दिया गया 1 upon 1 plus x square तोनों तरफ लीजिए वर्गमूल तो आ जाएगा sin z is equal to 1 by root 1 plus x square अगर अब हम triangle बनाना चाहें तो हमें sin cost अभी मिल जाएगी triangle मालेजिक right angle triangle बना sin z दिया है लंब बटे करण यानि कि perpendicular by hypotenuse और अगर हम इसको z लें तो perpendicular 1 होगा और hypotenuse यानि कि जो करण हो जाएगा वो जाएगा 1 plus x square और ये आ जाएगा घटाएंगे subtract करेंगे तो ये x आ जाएगा चलिए sin z तो हमारे पास है sin z अभी तो कोई match नहीं कर रहा इसमें है ना देखिए sin z बराबर नहीं आ रहा तो अब cos z भी निकाल लीजिए cos z cos z कितना होता है आधार बटे करण base by hypotenuse base कितना है x hypotenuse कितना है 1 plus x square अच्छा 10 theta ले ले 10 z लंब बटे आधार perpendicular by base perpendicular कितना है 1 base कितना है x और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कोई भी option match नहीं कर रहा x is equal to tan z दिया है x is equal to tan z z is equal to tan inverse x दिया है x is equal to cos z x is equal to sin z यानि कि कोई भी option match नहीं हो रहा है ना तो sin z का मान match हो रहा है ना तो cos z का मान match हो रहा है और ना तो tan z का मान match हो रहा है यानि कि 15 में कौन सा option सही हो जाएगा 15 में option सही हो जाएगा 15 का d जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे यह क्लेवार होगी, आगे दिख रहा है क्वेस्टन, यह क्वेस्टन दिख रहा है स्क्रीन में, अब देखिए गा यह कोष्टन दिख रहा है स्क्रीन में, छलीगा मैं से थोड़ा सा अलोट कर लेता हूं देखें यह आप एफ यह दिया गया है हम चाहा है कि इसे टेलर वाली थेवर्म में बना ही लिया जाए यह फंसन यह दिया गया इसका एफंसन हमसे पूछा है यह एक्स क्वार बटे में होता है 1 plus x 1 plus x ठीक है इसका expansion पूछा है इसको हम थोड़ा सा अगर maintain करें इस expansion को तो यह आ जाएगा f आफ अगर हम इससे लिख दें x minus का x बटे 1 plus x देखेगा हम x plus x या x minus x के format में इसको देखना चाहते हैं देखे यह हो जाएगा x plus x square minus x x x कट जाएगा देख लेते हैं वही आ रहा है जो हम लाना चाहरे हैं multiply करके देख लें तो x plus x square minus x cancel हो जाएगा उपर x square आएगा नीचे 1 plus x आएगा ठीक है यानि कि function maintain हो गया हमारा अब देखेए यह बन गया function यह x की जगा पर अगर हम तुलना करें इसकी Taylor theorem में अगर हम तुलना करें किस से x plus x से अगर हम इसकी compare करें है ना तो जो यहाँ पर x की value आ रही है x की जगा पर कितना है x की जगा पर है minus का x बटे 1 plus x है ना minus का x बटे 1 plus x दिया गया है ठीक है अच्छा अब हमें पता है जो Taylor theorem हम लोगों ने पढ़ी है वो क्या थी हमने पढ़ी कि f into में x plus h equal to क्या होता है fx होता है plus h बटे 1 factorial और f x हो जाएगा plus h बटे में 2 factorial है ना h square h square 2 factorial और यह हो जाएगा f double dash x यह series मतलब आगे ऐसे आती चली जाएगी तो fx तो रखे लिया जाए यहां पे fx fx तो चुप चाप रख दीजे fx जो हमारा function है वह ही रख दिया जाए ठीक है fx हो गया यह अच्छा fx रख दिया fx ठीक है अब आजाओ h के साथ h का value हमको दिया minus का x तो यह minus हो जाएगा यह तो minus हो गया x बटे में 1 plus x और f dash x आगे square लगा तो इसमें minus होने का सवाल नहीं उठता है plus कर रहेगा बस एक बटे 2 factorial को पहले चिपकाईए और फिर रखिए x बटे में क्या 1 plus x का whole square और साथ में f double dash x ठीक है और अगले वाला टर्म जो आएगा minus में आएगा minus में आएगा तो कितना आएगा 1 बटे 3 factorial यह हो जाएगा h cube हो जाएगा भाई यह cube minus में इसलिए आएगा प्लस आगे प्लस आएगा आगे dot dot करके आता चला जाएगा है ना तो इसमें कौन सा आप्षन सही हो जाएगा 16 में देखे कौन सा आप्षन ऐसा मैच हो रहा है क्या कोई तो हम देख रहे हैं कि b वाला आप्षन जो है कुछ डिट्टो है ना वैसे ही जा रहा है जैसा हम चाह रहे हैं तो 16 में यह जो b option होगा वो correct हो जाएगा ठीक है बिलकुल सही जवाब आया यहाँ पर प्रदीप सरका यह clear हुआ सभी क्या आगे बढ़े सर आगे बढ़ते हैं question number 17 की तरफ देखे question number 17 में कहरा है कि find the rank आप दे matrix इस matrix की rank find करनी है तो देखे rank find करने के लिए क्या करेंगे सबसे पहले तो इससे determinant की value निकाल दीजिए इसके determinant की value निकाल लीजिए अगर इसके determinant की value 3 cross 3 का matrix है अगर इसके determinant की value does not equal to 0 आती है तो इसकी rank 3 हो जाएगी और अगर इसकी determinant की value कितना जाएगा 3, इंटू, यह चुटेगा, यह चुटेगा, माइनस का 2, प्लस का 4, कितना हो जाएगा, एक मिनिट, यह चुटेगा, अरे तो माइनस का 4, प्लस का 4, यानि कि यह 0 आ गया, प्लस का 1, इंटू, यह और यह चुटेगी, तो माइनस का 12, प्लस का 12, यानि कि यह यह भी 0 हो जाएगा प्लस 2 इंटो यह माइनस कच्छा है प्लस कच्छा है यह भी 0 हो जाएगा यानि कि यह value आ गई 0 अब अगर ऐसा होता है कि अब इसकी value देखे डजना टिक पोल टो 0 आ गई होती तो इसकी rank हम 3 tick कर देते मतलब इसकी rank 3 नहीं हो सकती ठीक है अब इन तीन option में से कोई एक option हो सकता है अब हमें क्या करना इसके minus निकालने है इसके 2 cross 2 के जितने matrix से सबको निकालो अगर वो सभी 0 आते हैं तो इसकी rank 1 होगी और अगर अगर उनमें से कोई 1 भी 0 के बराबर नहीं आया तो क्या होगी फिर इसकी rank 2 हो जाएगी तो देखेंगा यहाँ पर इसके जो आप 2 cross 2 जितने matrix निकालेंगे माल लिजए यह दोनों निकालना चाहते है यह दोनों निकाल लिजए 3 दूनी 6 plus 6 देखें 3 दूनी 6 minus 6 यह भी 0 आजाएगा अगला वाला निकाल लिए यह दोनों निकाल लिजए तो कितना जाएगा 4 minus 4 यह भी 0 आजाएगा ठीक है इसको निकाल लिजए माइनस का 6 प्लस का 6 यह भी 0 आजाएगा इसको निकाल लिए माइनस का 4 प्लस का 4 यह भी 0 आजाएगा इन दोनों चेक कर लिजए यह जाएगा 3, minus 3 यह भी 0 आजाएगा, तो कुल मिला कि इसके जो सभी 2 cross 2 के matrix बनने वो सभी 0 है, अगर सभी 2 cross 2 के matrix क्या हो 0 हो, तो इसकी जो rank हो जाएगी, वो क्या हो जाएगी, 1 हो जाएगी, rank कितनी हो जाएगी 1 हो जाएगी, तो कौन सा ओप्षन सही हो रहा है, बी वाला ओप्षन 17 में correct होगा, तीन बातें मैंने बताई आपको, एक बताई मैंने कि अगर determinant की value does not equal to 0 है तो इसकी rank 3 होगी और अगर determinant की value equal to 0 है तो हमें क्या करना है, इसकी सभी 2 cross 2 की, जितनी matrix है, यानि कि minus कह सकते हैं उन्हें, वो 2 cross 2 की सारी final करेंगी वो निकालेंगे, उनका determinant निकालेंगे और अगर वो सभी 0 आते हैं तो rank 1 होगी, और अगर उनमें से कोई 1, कोई 1 भी 0 के बराबर नहीं आया, तो इसकी rank 2 हो जाएगी, या पर सभी 2 cross 2 की matrix की जो value आ रहे ही वो क्या आ रहे ही, 0 आ रहे ही, इसलिए इसकी rank कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी, आगे बढ़ेंगे सर आगे बढ़ेंगे, ठीके सर clear हो गया, 17 में कौन सा अप्षण सही होगा B, प्रदीप सर, thank you आगे बढ़ते साब किरा किसी समांतर स्रेडी के सात्वे पद, अब देखिए जब भी कहेगा समांतर स्रेडी का सात्वा, सात्वा मतलब T7, equal to किरा सात्वे पद का सात गुना सात गुना कर दीजिए equal to है, ग्यारवे पद के ग्यारा गुना के, तो यह 11 into T11 और हमें पता है, कि सात इंटू, सात डी का मतलब क्या हुआ A plus 6D, है ना equal to 11 11 D का मतलब क्या हुआ A plus 10D, multiply करेंगे यह आजाएगा, सात A plus 42D, equal to 11 A, plus 110 D, है ना, एक काम करेंगे, सब को ले जाके उधर घटाएंगे तो यह कितना हो जाएगा, भाई, 11 A में साते घटेंगे, तो 4 A बचेंगे 4 A, ठीक है plus 10, 110 में घटाना 42, यह नहीं कि 58, 68 बचेंगे, ना, 68 D 68 D, equal to 0, 4 ले लो common, तो A plus 17 D, है ना, 17 4, equal to 0, पूचा क्या है, 18 पद और 18 पद का मतलब क्या होता है T, 18 का मतलब क्या होता है T, 10 का मतलब भी तो यह होता है A, plus 17 D, A, plus 17 D, और A, plus 17 D की value कितनी आ गई है, 0 तो कौन सा option सही होगा 18 में option सही होगा A, है ना, 18 का जो option A होगा, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे सब, question number 19 question number अच्छा, इस कर्व की tangent, तो देखिए हम इसका पहले हम बात करते है फोकी की, तो फोकी इसकी कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी A, E, 0 और दूसरी क्या हो जाएगी माइनस का A, E, 0 ठीक है, हमें क्या करना है perpendicular निकालने है, दोनों के perpendicular निकालने, एक इस बिंदू से और इस बिंदू से इसकी पहले tangent लेट कर लीजिए इसकी जो tangent हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी X by A cos theta plus Y by B sin theta equal to 1 हो जाएगी इसको माइनस कवान इधर ले लीजिए यह हो गया, ठीक है, यानि कि यह tangent का question है, किसका question है यह इस पर रेखा का समीकरण है है ना, यह इसकी समीकरण हो गया इसका रेखा का समीकरण हो गया तो कह रहा है कि इन दोनों विंदूस यानि कि focus है, जो डाले गए perpendicular है, उनका जो product है यानि कि उनका गुडन फल है वो क्या होगा, है ना, यह question बहुत माना हुआ question है, जाना माना पहचाना सा है ना, हमें क्या करना दोनों perpendicular निकालने हैं और उनका product निकालना है, माल लेते हैं कि पहला perpendicular P1 है, दूसरा perpendicular P2 है, तो करते हैं multiply, आते हैं इधर थोड़ा सा question का, यह question बड़ा है P1 किंटू P2 अच्छा, देखिएगा, हम पहले इसकी जगह से रख रहे हैं, यहां से AE, perpendicular निकाल रहे हैं AE, 0 से इस रेखा में डालेगे, लंब की लंबाई वैसे जैसे नॉर्मली निकालते थे X की जगह पे AE रखेंगे तो A और A कट जाएंगे, यह निकी E cos theta बचेगा E cos theta E cos theta अच्छा, अब देखिए यह तो Y वाला 0 हो जाएगा भै, चुकि Y कमान 0 है, तो 0 हो जाएगा और यह minus का 1 और आपको पता है कि भाग देते हैं किस से, divided by coefficient of X square plus coefficient of Y square तो कितना हो जाएगा भैया, X square और Y square के coefficient कितने दिये गए हैं यह दिये गए है, cos square theta बचे में आज जाएगा A square plus, यह आजाएगा sin square theta बचे में आजाएगा B square, यह आगया P1, है ना, यह P1 आगया P2 भी निकाला जाए तो P2 कितना आजाएगा, P2 minus है माइनस A e, 0 तो सेम यहाँ पर बस माइनस आजाएगा सेम आजाएगा, यह निकि माइनस का A e cos theta minus 1 divided by, नीचे अगर हम देखें वो भी सेम आएगा, माइनस का e तो कि हो कि हो कि आजाएगा अब यह square करेंगे square करेंगे, इसके गुरांकों का x के गुरांक का square, प्लस y के गुरांकों का square, तो यह भी हो जाएगा cos square theta बटे a square plus sin square theta बटा b square, अच्छा अब एक काम करें, यहाँ से माइनस निकाल ले और इसमें multiply करने तो यह e cos theta minus 1 है minus का multiply करेंगे तो 1 minus e cos theta हो जाएगा और यह 1 plus e cos theta हो जाएगा और फिर, यानि कि कहने के मतलब यह 1 minus e cos theta हो गया और यह 1 plus e cos theta हो गया a square minus b square लगाया तो यह आगया 1 minus का e square kof square theta divided by, अब देखो नीचे दोनों bracket में सेम सेम हैं यानि कि हमारे पास बचा क्या सिर्फ बचा kof square theta बटे में a square plus sin square theta बटे में b square sin square theta बटे में b square अच्छा, एक छोटा सा काम हमें और करना है उपर देखो, कास कास बस दिख रहा है न तो हम क्या करेंगे इस b square को चुकचाप रहने देंगे और यहाँ पे sin square theta को बदल देंगे 1 minus cos square theta बना दिया अब देखे उपर हम e square की e square की जगा पे रख देंगे relation होता है न relation क्या होता b square is equal to a square into 1 minus e square यहाँ से e square की value हम निकालेंगे तो वो आ जाएगी a square minus b square बटे a square तो यह आ जाएगा 1 minus का कितना a square minus का b square बटे में आ जाएगा a square है ना इसकी value यह रख रख देंगे यहाँ पे ठीक है a square minus का b square बटे a square और cos theta है वहाँ पे पहले से cos square theta cos square theta हो गया divide में आ जाओ divide में आएगे ठीक है lcm लेंगे यहाँ पे divide में lcm ले रहे है a square b square a square b square lcm लेंगे तो b square के साथ multiply होगा तो यह आ जाएगा b square cos square theta plus a square के साथ multiply होगा a square minus का a square cos square theta अच्छा उपर भी lcm लिया जाए इस line में धाल ले ले लेते हैं उपर lcm लेंगे तो कितना आ जाएगा यह a square minus का a square cos square theta plus b square cos square theta divided by कितना a square और यह a square b square उपर पहुच जाएगे a square b square और नीचे देखे यही सेम बन रहा है यहां पे भी यह बन रहा है b square जो भी बन रहा ब्रेकेट के अंदर यह सेम वाला यहां रख दीजे इसको और इसको कार्ट दिया जाएगा a square से a square काट दिया जाएगा बचे का क्या हमारे प्वास b square है ना तो कौन सा option सही हो जाएगा 19 में a वाला option जो होगा correct हो जाएगा 19 का a correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 20 करना था mean of इसका mean है ना तो देखिए हम mean निकालते हैं पहले तो mean मतलब m दिया गया है m is equal to कितना हो जाएगा सब को जोड ले 1 और 3 4, 4, 8, 8 और 5, 13 13 और 7 20, 20 और 4, 24 24 बटे गिलने संख्या कितनी है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 से भाग दिया card दिया, 4 यानि M कितना आ गया 4 आ गया, ठीक है M का value कितना आ गया 4 आ गया, ठीक है M final हो गया, अब देखेगा आगे M जब final हो गया, तो हमें क्या करना है अब आगे वो कह रहा है कि the number, 3, 2, ये, ये, ये P have been mean अच्छा, इनका भी mean दिया गया है तो इनका mean देखते है 3, 2, 5, 5, 2, 7 7 और 4, 11 11 और 3, 14 14 और 3, 17 ये 17 प्लस P divided by 3 36, 17 बराबर, और इसका mean जो दिया गया है M minus 1 दिया गया है, तो ये M minus 1 मतलब 4 minus 1 तो 4 minus 1 का मतलब कितना हुआ 3, अरे M का माना में कितना पता है 4, तो mean मतलब कितना दिया गया है 4 minus 1, यानि कि 3 दिया गया है तो 3 कर दीजे, तो ये आजाएगा 17 प्लस P equal to 21, यानि कि P equal to कितना आजाएगा, 4 आजाएगा अच्छा P equal to 4 आगया, अच्छा इनहीं का median भी दिया गया है, तो हम median यानि कि P equal to final हो चुकी है P equal to 4 हो गया है, तो पहले इनको क्या गया है arrange करिए, पहले आप 2 रखो फिर 2 रख लीजे, फिर 3 रखेए फिर 3 रखेए, और एक बार 3 है, ये भी रख लिया हमने 3 के बाद 4 दो बार हो गया तो 4 पहले से है और P कमान भी 4 है, पूरे मान हो गया 7 ठीक है, अब इनका median निकालो median आपको पता है, बीच वाला term median होता है, तो ये median हो जाएगा median क्या है, Q है, तो Q कमान कितना हो गया 3, Q कमान 3 हो गया P कमान 4 हो गया और हमें value क्या चाहिए P प्लस Q की, तो कितना हो जाएगा 4 प्लस 3 बराबर कितना हो जाएगा 7, कौन साप्षन सही हो जाएगा 20 में option D जो होगा वो correct हो जाएगा 20 को option D correct होगा चलेगा सभी के जवाब आ नहीं रहे देते रहिए जवाब तब ही मज़ा आएगा सर आगे एक तो हम लोग भी है इस डेटा का हमें median बताना है माधिका बतानी है, माध्याग बताना है अब देखिएगा तो class interval लग लेते हैं वर गंतराल, वर गंतराल हमको दिया गया है कहां से एक तो दिया गया है 0 से 10 ये 0 से 10 फिर 10 से 20 20 से 30 30 से 40 और 40 से 50 अच्छा frequency भी दी गई है इनकी frequency कितनी दी गई है एक दी गई है 5, इसकी दी गई है 6 इसकी दी गई है 9 और इसकी दी गई है 12 और इसकी दी गई है 4 है ना, बिल्कुर सही जो आब है किसमें D क्या बात है सर बहुत बढ़िया, CF cumulative frequency निकाल लिए 5 जहां पर आएंगे उसके सामने वाली एड करेंगे 6, 5, 11, 11 और 9 हो जाएंगे 20, 20 और 12 हो जाएंगे 32, 32 और 4 हो जाएंगे 36, तुरंट क्या करते हैं हम N निकाल लिए 36 आएगा सभी का सम है ना, तो N बटे 2 करते हैं 36 बटे 2 करते हैं, तो कितना है अब यह 18 आएगा, अब 18 कहां पर होगा, है ना तो 18 कहां पर होगा, इस वाले में होगा तो यह हमारा माध्यक वर्ग हो जाएगा यह क्या है, माध्यक वर्ग हो जाएगा ठीक है, यानि कि यह median class हो जाएगी है तो जहां पर median class होती ही उसके जश्थ सामने वाली जो frequency घोती है वो हमारा f कमान होता है और उसके just ऊपर वाली है ना, cf जो होती है यह हमारी cf होती ही, cumulative frequency होती है और यह let1 घोता है L1 घोता है, lower limit ली जाती है यहां पर 2 है ना N by 2 capital N है capital N by 2 minus का CF बटे F into H H क्या होती है upper limit minus lower limit जहां भी हो किसी में ले लिजे तो 30 में 10 आएगा उसमें अच्छा L1 कितना दिया गया 20 तो यह हो जाएगा 20 plus N by 2 minus CF N by 2 कितना है 18 cumulative frequency कितनी है इसकी 11 बटे कितना हो जाएगा F F कमान कितना 9 into यह कितना हो जाएगा H 10 upper limit 30 minus 20 कर दो कितना गया 10 बचेगा तो यह आ गया 20 plus 7 बचेगा 18 7 में 10 से गुड़ा करेंगे 70 70 बटे 9 है ना चब भी मेरे साथ class लेने बैठें तो आपके पास pen और copy जरूर हो है तब ही मज़ा आएगा एकदम सांदार अंदाज में चलेगा तो 20 हो गया 7 से भाग देंगे तो यह आजाएगा साथ नहीं 63 फिर तीन बचेगा फिर साथ बचेगा तो फिर साथ बचेगा साथ नहीं 63 याणि कि 7.7 आता चला जाएगा 21 में डी वाला जो अप्शन होगा वो करेक्ट होगा है ना 21 का डी डी वाला करेक्ट होगा नेक्स चलेंगे क्वेस्ट नमबर 22 की तरफ बहुत ही सांदार जवाब प्रदीप्शर करें कि mode of the distribution पंटन का बहुलट can be obtained from histogram less than type हो जाई more than type हो जाई वो करें कि तोरण है ना से कंप्रकार का तोरण histogram से कंप्रकार का तोरण से अधिक प्रकार का तोरण या frequency polygon याई कि बाराम बारता बहु भूझ है ना तो देखेगा किस से से पाया जाता है कौण mode है ना तो हम अगर बात करते हैं किसी भी बंटन का जो बहुलक होता है तो जामिती रूप से इसे हम ना histogram इसे हम frequency polygon यानि कि बाराम बारता बहुपद बहुज और frequency कर्व यानि कि बाराम बारता वक्र की मदद से ग्याद कर सकते हैं लेकिन जो histogram होता है अन्य दोनों से जादा बेहतर और परिभासित तरीका होता है बहुलत ग्याद करने का तो यहां पे 22 में option कौन सा सही होगा ए वाल किरा कि in a list of 7 integers किरा कि 7 प्रोडांकों की एक list में the integer denotes as x when x is greater than 8 देखिए यह सह है तो 6 उन्होंने दिया है किरा कि the other 6 integers दिये चलिए यह काम करते हैं वो किरा कि जो x है वो 8 से बड़ा है ठीक है कोई बात नहीं अब यह काम करते हैं पहले हम इनको लिखते हैं है ना arrange करके लिखेंगे data को चार लिखा पहले हमने फिर 4 लिखा 4 4 तीन बार है 4 लिख लिया फिर कोई 8 है 8 के बाद कोई 10 है 10 के बाद फिर है 20 अच्छा वो कह रहा है कि जो x है हमारा 8 से बड़ा है तो भाई वो यहां भी आ सकता है वो यहां भी आ सकता है और वो यहां पे भी आ सकता है जो x है हमारा हम फिलाद उसको यहां रखके चल रहे हैं क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता मेरी शेहत में किस बात से? मीडियन गयात करने के लिए मीडियन और मौड के लिए मीडियन और मीन के लिए तो कोई दिक्कती नहीं तो तीन इधर से छोड़ दो तीन इधर से छोड़ दो यानि कि जो इसकी मीडियन हो गई मीडियन यानि कि जो माधिका हो गई माध्धिका कितनी हो जाएगी माध्धिका इसकी आठ हो जाएगी और हम अगर इसके मौड की बात करें इसके बहुलक की बात करें तो जो ज्यादा बारा आया है कौन आया है चार तो बहुलक कितना हो जाएगा इसका चार हो जाएगा और हमसे लास्ट में इसने पूछा क्या ह है लास्ट में इस ने पूचा है कि जो मौड मीडिएन और मीन हैं वो емी Ар वह में हैं। हो A.P. मेर समान तरहीकर बहुलक sorting मादिका और माद्ध . तो पहले मादध भी तो मीन भी तो निकालने तो मीन क्या हो जाता है सम आप्टम बटे नंबर आप्टम तो चार चार तियां बारा बारा और आठ हो जाएंगे बीस और बीस दस तीस तीस और बीस पच्चास यह हो जाएगा पच्चास प्लस एक्स बटे नंबर आप्टम साथ है तो साथ से भाग दे ठीक है अच्छा अब को कहला है कि मौड मीडियन और मीन तो आपको पता है कि अगर यह तीनों एपी में हैं तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा मीडियन बीच वाले पद का दो गुना तो टू टाइम्स तो टू इंटू मीडियन equal to कितना mean यानि कि mad plus mad plus mod है ना ap में हैं तब ऐसा नहीं कि relation होता है जो पता चले कि आप बुले कि सर mad madika और बहुला के बीच में संबंद होता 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 हो तो लग है वो याप इसलिए इसने दिया है क्या है वो कह रहा है कि ये ap में है तो ap वाल रिलेशन लगा दिये बीच वाले term का two times और other दोनों terms के sum के बरावर होता है है ना तो यह हो गया दो into median दियेगी आठ आठ दूनी 16 equal to mean कितना दिया है इसने 50 plus x बटे में 7 plus mod कितना है 4 ठीक है 16 सत्य कितना होता साब 112 equal to कितना हो जाएगा 50 plus x plus 4 LCM लेंगे ना सच्चो कितना हो जाएगा 28 ठीक है 28 हो गया अच्छा यह हो जाएगा 112 minus इन दोनों को add करेंगे 50 और 28 इधर आके subtract हो जाएगे x आ जाएगा 12 में 8 गये 4 यह हो गये 4 दिख रहा होगा ना और इसके बाद कितना बचा हमारे पास 10 10 में यह 3 है ना साथ गये 3 x आया x का मान आ गया 34 है ना 34 यहनि कि 23 का ए ओप्षन जो होगा वो correct होगा 34 next देखेंगे question number 24 में हमसे कह रहा है कि CLI का formula क्या होगा देखें तो CLI का जो formula होगा CLI cost of living index ठीक है वो कौन सा आप्षन होता है sigma pn qn divided by sigma p not q not into 100 यहनि कि 24 का जो b option होगा वो correct होगा आगे चलेंगे question number 25 for showing the growth of population for the last 8 year the best diagram is तो जो इसमें best diagram होगा आठो सालों का अलग-अलग हमें दिखाना है तो simple bar single dand आरेक की मदद से हम इसे दिखा सकते हैं और best diagram होगा 8 साल की population को दिखाने का है ना single dand आरेक की मदद से इसे दिखाया जा सकता simple by bar diagram से दिखाया जा सकता है चलेगा आज की class यही तक कल हम मिलेंगे और आज हम लोग discuss करने जा रहे हैं तीजीटी पीजीटी मैफमेटिक्स के अंतरका अगनी पत टेस्ट रीच का टेस्ट नमबर 4 question number 25 से लेके question number 50 तक के questions का discussion करना sorry 25 तक का हो चुका था 26 से लेके 50 तक के questions का discussion करना है question number 26 आपके screen पे है क्राया कि at what angle a smooth ball strike a horizontal plane so that कि किस एंगल से हैना कि वाट एंगल smooth ball strike and horizontal हम यह मान लेते हैं कि जो बॉल है है ना माली जे कि वो थीटा एंगल के साथ तकरा रही है है ना माली जे कि यह कोई एक बॉल थी और वो थीटा एंगल के साथ तकरा रही है फिर plane so that after impact और impact के पाथ its direction may be right angle कि इसके बाद इसकी जो direction है in advance का code बना रही है माल लेते हैं कि यहाँ पर इसका जो wave रहा होगा वो यू रहा होगा और इसके बाद इसका wave V हो गया होगा और दोनों के बीच का angle 90 degree है यानि कि यह यू बेक से आई थी और impact के बाद यानि कि यहां पर टकराई तो यह 90 degree हो गया यानि कि यह वाला total angle जो है हमारा 90 का हो गया यानि कि यह सिर्फ एंगल अगर बचा तो वो कितना बचा 90 वाइनस थीटा तो अब हमें पता है कि संगत के पहले है ना impact के पहले और impact के बाद कि जो 36 घटक होंगे वेग के तो 36 घटक होंगे वो क्या होंगे बराबर होंगे यानि कि यहां पर क्या हो जाएगा इस वाले यू का कितना हो जाएगा यू देखिए यह थीटा है यह वाला को पूरा 90 है तो यह एंगल कितना हो जाएगा यह तो टोटल 90 माइनस थीटा है तो यह कितना हो जाएगा थीट cos 90-theta equal to हो जाएगा V cos theta V cos theta V का cos theta हो गया cos 90-theta sin theta बन जाएगा तो यह बन जाएगा हमारा U sin theta is equal to V cos theta अगर हम यहां से निकालना चाहें U by V तो यह कितना आ जाएगा यह हैगा cos theta बटे sin theta यानि कि हम उसे लिख सकते हैं 1 बटे 10 theta अब यहां पर इसे छोड़ दिया जाएगा अब लगा दीजिए यहां पर Newton का प्रयोगात्मक नियम Newton का प्रयोगात्मक नियम क्या है यह क्या होता है E equal to E equal to शंगट के बाद का सापेच्छिक बेग मा लिजिए U2 V2 minus V1 संगट के बाद का सापेच्छिक बेग बटे संगट के पहले संगट के पहले यह होता है U1 minus U2 Cross multiplication करेंगे अगर यह Newton का यह Newton का प्रयोगात्मक नियम कहलाता है है ना तो हम इसे क्या बोलेंगे इसे हम बोल सकते हैं कि V2 minus का V1 is equal to आ जाएगा E into U1 minus U2 है ना अच्छा अब यहाँ पर जो अंतिम वेग यानि कि हमारा जो संगट के बाद का जो पहला वेग होगा वो कितना हो जाएगा V2 तो हमारा V sin theta के बराबर हो जाएगा V sin theta और V1 क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा और यह स्टार्टिंग वाला जो U1 था वो मारा कितना था U cos theta 36 वेग कितना था इसका U cos theta और U2 क्या हो जाएगा वो 0 हो जाएगा यहाँ से relation निकल के आएगा V sin theta is equal to E U cos theta यानि कि अब इसे हम अगर 10 theta बना दें cos theta इधर लाके तो यह आजाएगा E into U by V और अगर हम U by V की value यहां से रख दें एक बटे 10 theta तो यह आजाएगा E by 10 theta 10 theta 10 theta का इधर multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा आवाज वगेरा clear आ रहे ही एक बर बता दीजिएगा 10 square very good evening 10 square theta is equal to कितना आजाएगा यह आजाएगा E और यहाँ पे 10 theta बराबर कितना हो जाएगा root E और theta बराबर कितना आजाएगा वही एंगल हम से पूछाए 10 inverse root E तो कौन सा आप्षन सही हो जाएगा यहाँ पे B वाला जो option हो जाएगा वह correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 27 27 यह question दरसल जो question है हमारे पास elasticity यानि की प्रत्यास्था वाले question है यह PGT के question है PGT के हैं और जो PGT के question है वो PGT में कब टपक जाए इसके वारे में कोई guarantee नहीं है इस concept को पहले सही से समझेंगे फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे एक बार मेरी आवाज के लिए रहा रही है बता दिजिए comment section में एकदम ठीक है कोई दिक्कत नहीं आगे बढ़ा जाए very good evening कल्पना मड़म वीडियो आदो सर चलिएगा कब देखेगा यहां पर हम बात करने जा रहे हैं कि अब आल इज ड्रॉप फ्राम आ हाइट एच आन आप पहले मैं concept की बात कर लेता हूं क्योंकि तीन चार question लगाता रहे और एक concept भी आपका clear हो जाए तो एक मिनट थोड़ा सा इस पर बातचीत करेंगे दिख रहा होगा कोई दिक्कत नहीं होगी है ना अब देखेगा हम बात करने जा रहे हैं कि मान लिज़े कि कोई वस्तु एच उचाई से गिरी कोई वस्तु एच उचाई से गिरी यह एच उचाई से कोई वस्तु गिराई गई ठीक है अच्छा जब इसे h उचाई से गिराई जाएगी तो ये जमीन में गिरेगी और ये कुछ इस moment के साथ फिर से उपर उठेगी फिर से उपर उठेगी माल लेते हैं कि h1 distance cover की h1 जाएगी और उतना ही वापस आएगी फिर से क्या होगा फिर से ये अगें उपर जाएगी है ना तो यानि कि आप इस बार माल लेते हैं कि h2 height मिली h2 जाएगी h2 वापस आएगी और सेम हैसे काम इसका चलता रहेगा है ना थोड़ा सा चलेगी फिर यहाँ पे h3 और यहाँ पे h3 ये scene इनका होता रहेगा अच्छा अब हमें पता है कि हमने की question पढ़िए क्या कि V square is equal to क्या होता यू स्क्वाइर माइनस का 2g h दिख रहा है ना ठीक है हाँ वी square is equal to कितना होता है एक मैं मैं देख लेता हूँ दिख रहा है ठीक है वी square is equal to हो जाएगा यू स्क्वाइर माइनस 2g h अब देखेगा इस gain देखा जब भी जो भी चीज़ चोड़ी गई होगी जो उसका अंतिम वेग होगा वो 0 हो जाएगा अंतिम वेग क्या होगा 0 हो जाएगा ये कितना आ गया यू स्क्वाइर माइनस का 2g h तो यहां से अगर हम देखेंगे तो यू स्क्वाइर इसकोल टू कितना हो जाएगा 2g h अगर हम यहां से h निकालना चाहें तो कितना आ जाएगा यू स्क्वाइर अपान 2g अब देखें हर बार यह एक बार h1 यह जाएगा और यह h1 वापस भी आएगा मतलब कि पहली उचाल में जब चली गई दूरी होगी h1 और h1 to h1 होगी पहली उचाल में चली गई जो दूरी होगी हमारे पास वो क्या होगी to h1 तो पहले हम h1 निकाल रहे हैं पहले हम h1 निकाल लेते हैं है ना तो h1 is equal to कितना हो जाएगा h1 is equal to हो जाएगा अब देखिए जो वेग है इसकी जगह पे हम elasticity को इसकी प्रत्यास्था को भी साथ में रखेंगे प्रत्यास्था को साथ में रख लिया u square बस कोई दिक्केत में u की जगह पे हम क्या करेंगे हर बार यह e असर डालेगा कम करेगा इसके वेग को तो यानि कि अब इसका जो वेग होगा वो इसकी elasticity यानि कि प्रत्यास्था पर depend करेगा तो पहली बार में h1 के लिए e u है ना h2 के लिए e square u फिर h3 के लिए और यह बढ़ता चला जाएगा h जो हो बढ़ता चला जाएगा कम करता जाएगा इसके वेग को है ना तो क्या होगा यह जाएगा 2g अब इससे calculate किया जाए तो यह कितना जाएगा e square u square upon 2g अब देखे अगर हम u square upon 2g को देखे तो यह h है यह height है यह वाली जो starting में लेके चले थे तो u square upon 2g की जगह पर हम क्या रख सकते हैं h यानि कि जो पहली उचाल में जो height जो मिली वो कितनी मिली e square h की और इसी तरह सेम अगर हम h2 निकालना चाहें तो u की जगह पर क्या रखेंगे e square u बटे में हमारा हो जाएगा 2g तो यह कितना जाएगा e की पावर 4 u square upon 2g किसके बराबर हो जाएगा h के बराबर हो जाएगा और इसी तरह अगर हम h3 निकाले यह बाली height निकाले तो कितना हो जाएगा e की पावर 6 e की पावर में कितना हो जाएगा 3 u और इसकी पावर में 2 upon 2g यानि कि यह आजाएगा वमारे पास e की पावर 6 6 6 6 6 h आप देखेगा अब हमारे पास जो यह height होगी है ना जो total height होगी यानिकि कितनी दूरी कितनी distance cover की वह h बराबर कितनी हो जाएगी इसके द्वारा चलीगी total दूरी है ना जब तक यह सांत नहीं हो जाती वह हो जाएगी कितनी भया एक तो पहली बार तो h1 थी दूसरी बार h1 गया h1 यह वस्तू गई और h1 वापस आई यानिकि दूसरी बार 2 h1 हो जाएगी है ना दूसरी बार कितनी हो जाएगी 2 h1 तीसरी बार क्या होगा फिर से h2 जाएगी h2 जाएगी और h2 वापस आएगी तो 2 h2 हो जाएगा ऐसे करके ये काम चलता जाएगा लगातार इससे related काई question है इसलिए से समझना जरूरी है अच्छा अब देखेगा इदर h plus 2 h1 2 h1 हमें एक काम पता चल रहा है देखे e square h ये सभी h1 h2 अगर हम सब को देखे तो इसके साथ सब के साथ h है और हम इन सब के साथ अगर हम 2 को भी common ले ले है ना एक तो क्या common ले ले 2 और e square h ले ले common ले लिया तो कितना बचेगा हमारे पास अब ये बचने वाला है हमारे पास 1 plus e square plus e की पावर 4 plus dot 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 ये बच जाएगा अच्छा ये हो जाएगा h plus 2 e square h अब ये एक अनन्त गुड़ोत्तर सेड़ी बन रही है और इसका अगर हम sum निकालेंगे तो कितना जाएगा 1 by e square अब अगर हम LCM लेंगे तो ये h equal to कितना आ जाएगा 1 minus इस h का multiply हो जाएगा h minus e square h plus कितना हो जाएगा ये 2 e square h divided by 1 minus का e square अब घटा दीजिए उपर और h ले लिजिए लगे हाथ common है ना तो ये कितना जाएगा h equal to h को करो बाहर तो घटाएगे तो 1 plus e square उपर हो जाएगा 1 plus e square उपर हो जाएगा और 1 minus e square नीचे हो जाएगा तो ये बात याद रखेंगे अगला question आपको इसी पर dependent मिलने वाला है यानि कि जो total हमारी distance होगी जो covered distance होगी वो क्या हो जाएगी h into 1 plus e square divided by 1 minus e square तो आते हैं question की तरफ question number 27 देखिएगा 27 संक्या 27 क्या कर रहा है कि abal is dropped from height h h उचाईश से बाल को drop कर दिया गया तो on a horizontal plane है ना एक horizontal plane में h height से उर्दवाजर कह किया गया इसको गिरा दिया गया है ना गिरा दिया गया अच्छा horizontal plane में गिरा दिया गया bounce up and down and finally come to rest है ना वो rest में आ रही है तो आप से वही पूँच रहा है कि total मतलब कि जब तक वो ball है या जो ball है वो जब तक सांत नहीं हो जाती तब तक वो कितनी distance cover करेगी तो अभी आपने पढ़ा है कि अगर वो h height से छोड़ी जाती है तो h into उसकी elasticity है ना h into कितना हमने पढ़ा 1 plus e square 1 plus e square बटा 1 minus e square यह होती है इसकी height h क्या है यह total covered distance है हमारे पास तो हमसे total covered distance है यहाँ पे पूँची गई है हैना कि total distance कितनी मिली होगी कितनी बताई गई होगी तो वो h ही जो कोल कितना h into 1 plus e square divided by 1 minus e square यानि कि कौन सा option यहाँ पे सही हो जाएगा यहाँ पे option number जो सही हो जाएगा वो कौन सा सही हो जाएगा d तो अब आपको यह formula याद रखना है हमेशा यह formula याद रहे हैना यह formula याद रहेगा कि h is इस formula पे based question आते है हैना h is equal to h into 1 plus e square divided by 1 minus e square वेरी गूड इनिंग सुरेश सर्थ कैसे है चलेगा यह समझ्ण में आया ना कि जब भी कभी कोई बाल या कोई गेंद या कोई भी ऐसी वस्तु जिसमें प्रत्यास था है उससे क्या किया जाएगा गिराया जाएगा h उंचाई से तो total cover distance होगी वो h into 1 plus e square divided by 1 minus e square होगी है ना तो कौन सॉप्षन सही हो गया इसमें डिवाल आप्षन सही हो गया यह रहा concept अभी आप इसका skin sort चाहिआ भी ले लिजिए या बाद में ले लिजिएगा हम लोग वन इसे cover कर लिया आगे बढ़ते हैं साब अब देखिए अब यह formula आपने पढ़े लिया है ना question number 28 28 number क्या कह रहा है कह रहा है कि an elastic ball an elastic ball with coefficient of the elasticity elasticity का जो coefficient है हमें प्रत्यास्था गुलांक जो दिया गया है प्रत्यानयन गुलांक या प्रत्यास्था गुलांक या coefficient of elasticity वो दिया गया हमको 1 by 2 है ना karek is dropped from rest of height h h height से गिराया गया on a smooth floor the total distance covered अभी आपने पढ़ा है कि जो total covered distance होती ही वो h equal to होती है h into 1 plus e square divided by 1 minus e square है ना h equal to कितना होता है h into 1 plus e square divided by 1 minus e square है ना अब देखिएगा ये कितना हो जाएगा h into 1 plus e square e square का करिए वर्ग 1 बटे 2 का वर्ग कितना हो जाएगा साहाब 1 बटे 4 divided by 1 minus 1 बटे 4 हो जाएगा calculate करेंगे उपर आएगा 5 बटे 4 नीचे आएगा 3 बटे 4 4 से 4 कट जाएगा तो कितना आजाएगा h into h into 5 बटा 3 है ना उपर 5 नीचे 3 तो ये जो होगा कौन 5 h by 3 5 h by 3 तो कितना distance कवर करेगा 5 h by 3 distance कवर की जाएगी total distance ये हमारी होगी अब ये देख लीजिए कि जो 5 h है है ना वो कहाँ पर vary करेगा तो 5 h जो है हमारा ना decimal में से convert करिएगा इसका मतलब क्या हो जाएगा डेड़ हो जाएगा एक decimal पांच है ना और इसमें ये तो हमारा 2 ही है पांच से भाग दे दो तीन से भाग दे दो पांच में कितना जाएगा एक बार जाएगा तीन हो जाएगा दो बीस दसमलो और तिछंग अठारा हो जाएगा है ना तो ये हो जाएगा पांच बटा तीन है ना पांच बटा तीन और इससे convert करेंगे तो ये हमारे जो डिस्टेंस आने वाली एक decimal च्छे वो क्या होगी दो एच यहनि कि दो एच से कम होगी लेकिन देन तीन बटे दो एच इससे जादा होगी है ना तीन बटे तो डेल होता है वो एगिसमलो च्छे के असपास कुछ आ रही है है ना तिछंग इठारा हो जाएगा तो ये क्या होगी पहला वालए अप्शन में वहरी करेगी हमारी है ना मेर्थ देन तू एच होगी बट मोर देन त्री भाई टू एच होगी दो कॉन सेINA不行 यहां पे correct हो जाएगा ये वाला उप्शन यहां पे 28's में correct हो जाएगा एक बार comment section में कमेंट करके बताएगा कितने लोगों का ये सवाल सही था टेस्ट के दोरान चलिए आगे किस उचाई से एक भारी प्रत्यास्त गेंद फर्स पे गिराई जाए कि तीसरी बार उचाई पर वह 16 मीटर की दूचाई पर पहुंच जाए किस उचाई से गिराई जाए है ना किस उचाई से गिराई जाए हमें नहीं पता किस उचाई से गिराई जाए हमको ये दे दिया इसने की जो टोटे मतलब की जो covered distance है वो 16 मीटर की distance covered करती है तो हमें पता है कि अगर हम h उचाई से गिराएंगे तो 1 प्लस e square divided by 1 minus e square equal to कितना हो जाएगा साब 16 है ना हमें इस h का मान निकालना है और इस h की तलास्ट के लिए हमें जहां जाना पड़ेगा हम वहाँ जाएंगे है ना अब देखेगा e कितना दिया गया है e दिया गया है हमको तीसरी उचाल पे तीसरी उचाल पे 29 है कितनी उचाल अरे ये वो नहीं पूछ रहा उन्हें कह़ा है कि ये लगातार वाला कोई सी नहीं है सिर्फ इतनी बात कर रहा है आपसे वो कह रहा है कि तीसरी उचाल की बात कर रहा है सिर्फ हो तीसरी उचाल की टोटल डिस्टेंस नहीं कह रहा है वो तीसरी उचाल की बात कर रहा है तो तीसरी उचाल में वो कितना दे रहा है 16 तो तीसरी उचाल आपको पता है कितना हो जाएगा यह e square है तो तीसरी उचाल में क्या हो जाएगा e की पावर 6 बन जाता है यह 3 h यह है वो दिया उसने 16 मीटर है वो covered distance की बात नहीं कर रहा है वो क्या कह रहा है कि जो तीसरी उचाल में तीसरी उचाल पर 16 मीटर जाता है तो तीसरी उचाल अभी आप में निकाला था e की पावर 6 h आया था बहुत बढ़े यह वेड़ी सरका सही था तो e की पावर में 6 h है ना यह तीसरी उचाल में covered distance होती है है ना दूसरी में e square h तीसरी में और पहली उचाल में e square h दूसरी उच में e की पावर 4 h तीसरी उचाल में e की पावर 6 h लगातार ऐसे बढ़ता जाएगा equal to यह हो जाएगा सहाब 16 e का मान रखा जाए e का मान है 1 बटे 2 1 बटे 2 की घात 1 बटा 3 और इसकी घात में चाहे है तो घात की घात होती तो दोनों घाते गुरा में आ जाएगी और यह 16 हो h is equal to कितना 16 तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा h is equal to 16 गुडे 4 और 16 चो को सायद होता है 64 है ना 46 मिटर कितना आ गया भी है 64 मिटर 29 में कौन सु आप्शन सही हो जाएगा c वाला आप्शन जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे sir clear हुआ आगे बढ़ते हैं question number 30 की सेम टाइप के कुछ questions है यह है ना PGT के पीछे पूछे गए question है देखिएगा कि एक गेंड कमरे की छत से गिरती है और फर्स पे दो बार उचल कर छत की उचाई के आधे उचाई तक पहुंचती है आप देखो यहाँ पे उसने एकदम एकदम यह बोल दिया कि एक गेंड कित और बराबर में यह कितना हो जाएगा दो बार दो बार उचलती है मतलब E की पावर 4H है ना भई H क्या है छत की उचाई है टोटल जितनी उचाई से छोड़ी गई और इसके बाद वो कहरा कितनी कवर कर रही है H by 2 उसकी आधी उचाई के पराबर कवर करती है तो E की पावर 2 इक्वल 2 E की पावर 4 और अगर हम यहाँ से E निकालना चाहेंगे तो 1 बाई 2 की पावर में आ जाएगा 1 बाई 4 है ना एक बटे 2 की पावर में आ जाएगा 1 बटा 4 तो कौन सा अप्षन से ही हो जाएगा 30 क्या A वाला जो अप्षन होगा वो करेक्ट हो जाएगा आगे संतल पर गिरता है इस संतल पर गिरता है यदि प्रत्यास्ता गुडांक है ना हमें आपे प्रत्यास्ता गुडांक दिया गया एक बटे 2 हम से पूछा है प्रतिछेपन बंद होने में लगा समय है ना यानि कि जो रिबाउंड है रिबाउंड बंद होने में कितना टाइम ल होता है वो कितना होता है उसके लिए एक सिंपल सा फर्मूला है यह है तू एच डिवाइड़ भाई एच इन्टू इन्टू यह हमारे पास वन प्लस ई डिवाइड़ भाई वन माइनस इए है ना एच यहाँ पर हमको दी गई है आठ जी की उचाई से इसे गिराया जाता है य यह कितना आजाएगा अंडर रूट के अंदर आजाएगा 2 और H कितना दिया साब 8G divided by G equal to 1 plus E E का मान यहां पर दिया गया है 1 बटे 2 1 plus E 1 बटे 1 बटे 2 मतलब यह आने वाला 3 बटे 2 1-1 बटे 2 यह भी आने वाला एक बटे 2 2 से 2 काट दिया जाए जी से जी काट दिया जाए 8-16 का वर्ग मूल 4 और गाबगल में है 3 4-3 12 सेकंड का समय लगने वाला है कितना सेकंड लगेगा तो यहनि कि रिबाउंड होने में जो टाइम लगेगा वो कितना लगेगा 12 सेकंड बाद प्रति 6 पंज होगा वो क्या होगा बंद हो जाएगा है ना आगे बढ़ेंगे क्वेस्टन नमबर 32 की तरफ 32 कराएगे गेंद ह उचाई से 36 समतल पर गिरती है वा लगा तार उचलती रहती है अभी थोड़ी देर पहले बात हुई थी है ना हमने क्या बात की थी हमने बताया की जो H is equal to आ रहा था है ना टोटल जो covered distance थी वो किसके बराबर हो रही थी एक तो H आ रहा था दूसरा फिर क्या आ रहा था 2 E square H फिर क्या आ रहा था 2 E की पावर 4 H 2 क्यों ले रहे हैं केम जब उचलेगी अभी यह तो H से गिराई गई फिर यह क्या हुआ अगली बात हो चली होगी फिर से उचली होगी तो यह अगर जितनी distance cover करेगी जितना जाएगी उतना वापस आएगी तो यह 2 E square H गई और E square H आई फिर से अगली उचार में इकी ऑवर एच अगली बार कम होगा तो और से कम हो जाएगा है ना पहले से कम हो जाएगा तो इकी पावर 4H गई और E की पावर 4H आई तो तीन यदि वह तो हम इसे उचाल तक ही रखेंगे तो हम से पूछा क्या है उसने गेंद दोरा चली दूरी अगर थी एच है तो प्रत्यानियन गुलांग का मान ग्याद करना है हमें यह इलास्टी सिटी कॉफिशेंट की बात करना है तो यह तीन अच्छ है यह कितनी है तीन एच टोटल कवर डिस्टन्स कितनी है तीन एच और चानक के गुपता करेहें सिर्फ प्रिवियस की कॵष्चन को रिपीट कर दीजिये कोण सा यह वालाиком स्रल्ग तरक्षन divend बं में लगा समय हमसे पूछा यह तो अगर यह प्रती प्रतिछेपन बंद होने में लगा समय हमसे पूछा है तो हम क्या करेंगे इसके रहे हम क्या करेंगे यह फॉर्मूला होगा हमारा प्रतिछेपन यानि की रिबाउन्ड होने में बंद होने में समय जो लगेगा वो कितना होगा अंडर रोट 2 एक बाई जी इन्टु वन प्लस ए अपान वन माइनस ए का वैलू रख देना है एक बटे दो और एक बटे दो है ना फिर कैलकुलेट करके काट देंगे तो बारा सेकेंड में जो प्रतिछेपन है वो बंद हो जाएगा है ना आगे बढ़ेंगे सर सर लिफट की तरफ लिखिए अच्छा दिख नगए रहा क्ट रहा है क्या यह अज टिक रहा है ना ठीक है अब देखिएगा अब देखिएगा यह आज यह जाएगी थे देखिएग है तर्लस हमें एक काम करना चाहा रहे हैं कि हम दोनों तरफ से जब यह 3H हमने रखी दिया तो इसमें H common भी ले लें लें लेंगे तो यह आजाएगा 1 प्लस 2E square प्लस 2E की पावर 4 है ना इस वाले H से इस वाले H को काट दीजिए यह वाला एक इस से कट जाएगा मुलब कम हो जाएगा तो 2 आजाएगा यानि कि हम इन सबको अगर एक साथ रख लें तो यह आजाएगा 1 की पावर में 4H ठीक है दो common भी ले रहें दोनों तरफ से इदर 1 बचेगा बस मुलब यहां से 2 common लेके काट देगा अगर इस एक को घटाएंगे तो 2 बचेगा 2 common लेके काट दे तो 1 की पावर 4 प्लस 1 की पावर में 2 है न इसमें option नहीं लिखे गए हैं क्या ठीक है जो option निकल के आजएगा वहीं इसका correct option मान लिजेगा मुझे अगले page में गया होगा न तो यह आजाएगा minus का 1 equal to कितना 0 है न अब इसे हम क्या करे calculate कर लेते हैं है न चलिए करत दिख नहीं रहा है अच्छा अभी में दिख नहीं रहा है कि वेरी गुरुनिंग आचल अब दिख रहा है देखेगा क्लियर हो रहा है बस इसकी शॉट ले लिजिए है न क्लियर हो जाएगा उसमें कुछ नहीं सित फॉर्मूला बेस्टेस में सब कुछ वैलू रखके calculate कर देनी है चलेगा 32 देखेगा हमने क्या किया calculate किया अब एक quadratic equation बन रही है है ना अगर हम इसको e square की पावर 2 लिख दें तो यह quadratic equation बन जाएगी और e square के लिए हम लगा देते हैं यहां पर सिरीधारा चारे सुत्र है ना तो e square equal to कितना हो जाएगा e square equal to वही हमारा minus b तो कितना हो जाएगा minus का 1 हो जाएगा plus minus under root b square मतलब की 1 minus 4ac 4a तो 1 है और यह value c है तो प्लस का 1 हो जाएगा divided by 2 यहां से जो e square का मान वहां पर पूछा है प्रत्यानियन गुलांक है ना तो e यह आ जाएगा minus का 1 plus minus root relation दिया था उसने यह 5 आ जाएगा एक और 4 मिला के कितने हो जाएगे 5 और यह divided by कितना आ जाएगा 2 तो इसने option में दे रखा था option में e square equal to एक option यह वाला था तो यह option e square equal to दिया है तो यही हमें click कर देना इसे ही correct कर देना है ठीक है आगे बढ़ते हैं साब किरा एक पत्थर है जिसका भार यह फिडिया मैं आजकल बना नहीं रहा हूं से थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है यह size वगएरा दिक्कत करता है इनका यह भी बना रहे है भाई हमारे कि एक पत्थर जिसका भार 4 kg है तो कितना है भाई यह 4 kg है केजी बस लिखा तो इसका म मास ही है है ना अच्छा किरा कि 4 मीटर की उचाई से गिरता है है ना तो यहाँ पर अगर हम हाइट की बात करें तो हाइट कितनी हो जाएगी इसकी 4 मीटर 4.9 मीटर ठीक है दिख रहा होगा यहाँ पर मुझे लग रहा है एक मिनट हाँ ठीक है h equal to कितना दिया गया है 4.9 मी दो सेकेंड में रुके तो रेत का औरोध मतलब हमें निकालना है इसका reaction force है ना यह आर निकालना है हमको कि कितना होगा औरोध ग्याद कीजिए चलिएगा h हमको मिल गया m हमें 4 kg दिया गया है वो आगे काम आएगा तो हम निकालते हैं पहले रेत पर टकराने का वेग है ना रेत पर टकराने का वेग मतलब कि अगर रेत पर टकरा रही ही तो किस वेग के साथ टकराएगी यह देखना है तो यह आजाए का V square is equal to कितना यू square प्लस 2GH वी square भाईया प्रारंभिक वेग तो इसका 0 होगा तो यह टर्म तो 0 हो गया है ना V square is equal to कितना हो गया 2GH यह गया 2G का मान कितना होता 9.8 और H कितना है 4.9 है न यह V square equal to दिया है अगर हम इसका इसमें multiply कर दें 4.9 में 2 से तो 9.8 हो जाएगा 9.8 मतलब कि इसका जो वेग आ गया अंतिल वेग वो कितना आ गया 9.8 है न मीटर प्रती second V कितना आ गया है यहां पर 9.8 मीटर प्रती second है न अब समझिएगा यह इतना आ गया हाँ हाँ ठीक है अब देखेगा अब भाई गेन कहां पहुँच गई हमारी है न जो पत्थर था वो कहां पहुँच गया बॉर्डर पे कहां पर बॉर्डर पर यानि कि वेग से वो जो क्या कहते हैं पत्तर है वो गतिमान है मतलब कि अब रेट के अंदर जाने के लिए प्रारंबिक वेग हमारे पास है 9.8 और अंतिम वेग जो होगा इसका वो क्या होगा जीरो है न अब लगाएंगे रेट के अंदर के लिए तो वी कुल्टू कितना हो यह हो जाएगा यू माइनस का एफटी है ना यू कितना दिया गया है अब यह इसी वेग से अंदर जाएगी वो है ना 9.8 और यह एफटी को इदर ले आओ तो यह हो जाएगा चार दिसमलो 9 कितना जाएगा चार दिसमलो 9 मीटर प्रती शेकंड स्क्वेर है ना यह मिल गया अच्छा अब हमें क्या निकलना औरोध की बात करना है अब आपको पता है एक फर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था आर माइनस है ना औरोध माइनस भार बराबर होता है किसके है M F के है ना M F यह भी क्या है बल है और यह भी क्या है बल है तो यह दोनों क्या होते हैं बराबर होते हैं अच्छा R इक्वल to M G यह MF को कर लिजए M और F M कितना दिया गया है? 4 और F कितना आ गया है? 4.9 प्लस आ जाएगा 4 गुड़े G का मान आ जाएगा 9.8 2 से अगर हम इसे गुड़ा कर दें 2 से क्या कर दें? गुड़ा इस वहले 4 का 2 उसे दे दो तो आ जाएगा 2 गुड़े 2 गुड़े कितना हो जाएगा? 9.8 प्लस यह अल्रेड़ी है 4 गुड़े 9.8 ठीक है? 9.8 अगर हम कॉमन ले ले तो यह आ जाएगा 6 गुड़े 9.8 है ना? 4 दो 6 हो जाएगे अब दोनों का क्या करिए? Multiply कर दिया जाए दोनों का multiply करेंगे कितना जाएगा? 6,88 की आठा जाएगा? 4, 4,4,4,8 है ना? यह कितना जाएगा? 58.8 है ना? और अगर 58.8 मतलब कि लगबग हम यह मान सकते हैं कि वो 6 kg है ना? अब चुकी जो ओलोद हैं तो D वाला option जो होगा यहां पर correct हो जाएगा इसमें कौन सा option से जो जाएगा D एकदम clear दिख रहा है ना? अज थोड़ा सा मुझे पीडियाप की setting सही नहीं लग रही है तो मुझे लग रहा थोड़ी से आपको दिक्कत आ सकती है आज की class में चलिएगा अभी इस question में 34 और 35 को एक साथ रख दिया गया है 34 देखेगा करा की a body of mass m falls from the rest of height 1 km है ना? 1 km यहां पर जगह की थोड़ी सी problem है आज अब देखेगा कुछ situation ऐसी है करा की a body of mass m falls from the rest है ना? रेस्ट से गिरती है विरामा वस्ता से गिरती है वस्तू टेक है रेस्ट वन किलो मीटर अंडर ग्रेविटेशनल सेलरेशन ग्रेविटेशनल सेलरेशन हमारा 10 मीटर परती सेकेंड स्क्वेर दिया गया है इस दा ब्रॉट टू रेस्ट बाई पेनेट्रेटिंग त्रू आट डेफ्ट 200 मीटर इन सेंड है निकि बालू में है ना मालिटे तीन पॉइंट है हमारे पास एक पॉइंट पी है एक पॉइंट क्यू है और एक पॉइंट आर है है ना आप देखेगा पी पॉइंट पे मालिटे की जो भी रहा होगा पैरंबित वेक सेवस्तू चली होगी है ना यहां तो यूजीरो रहा होगा और कितनी दूरी उसने कवर की उसने एक किलो मीटर की दूरी कवर की एक किलो मीटर का मतलब हो गया कि एक हजार मीटर की दूरी तैंक ही गई इसके इंट्रेशन इन्टू सेंड है ना हम यहां पर इसलेशन निकालेंगे कहां पर क्यूं से जब आर में जाएगी तो चलिए पी से क्यूं के लिए आईएगा पी से क्यूं के लिए देखिए हमारे पास जो डिस्टेंस है वो एक प्रादम्दिक वेग तो यहां हो गया जीरो तो यह हो गया जीरो प्लस टू जी का मानोलन दे दिया है कितना दिया गया है यहां पर 10 मीटर प्रती सेकेंड सेकेंड तो यह टेन हो गया इंटू एच एक हजार दिया गया है है ना एक हजार अगर हम दोलो तरफ वर्गमूल लेंगे तो वी बराबर आ जाएगा कितना शो अंडर रूट दो मीटर प्रती सेकेंड वे कितना आ जाएगा शो अंडर रूट दो हैना सो अंडर रूट दो मीटर प्रती सेकेंड चलिएगा चलेंगे आगे यह हमको मिल गया वी एंतिमाइग मिल गया अब हमें कहां अंतिम वेग होगा क्यों से यार में जाने के बाद जो अंतिम वेग हमको मिलेगा वो क्या मिलेगा अंतिम वेग तो यहां पर जीरो हो जाएगा क्यों से यार के लिए जो अंतिम वेग होगा वो कितना हो जाएगा जीरो फार्मूला क्या होता है हमारे पास वी स्क्वेर to u square minus का क्या हो जाएगा kye aha ना फ्रतिवी स्चता से ऊपर जाए या नीचे जाए क्या होगा ये u square minus two h हो जाएगा us g कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा और you square is equal to, 0 कि रखने के बाद कितना जाएगा you square is equal to आजाएगा 2AH ठीक है अब हमारे पास जो यू होगा वह जो पहले वाला बेग था जिस वेग से वस्तु आ रही थी कि उनसी ये उस क्यू तक के आने में जो अंतिम बेग है वही इसका आगे का प्रारंबिक बन जाएगा तो कितना हो जाएगा ये वही हमारे पास होने वाल है यू स्कॉर है यू स्कॉर कमाल रख दिए जाए dog ian अंडर रूट दो का होल स्कॉर इस कोल टो तू टीक अ एच कितना है 200 मीटर की दूरी यहां से यहां तक की दूरी कितनी 200 मीटर तो यह 200 हो गया अच्छा यह कितना हो जाएगा यह जाएगा 100 गुड़े 100 गुड़े 2 equal to कितना हो जाएगा 400 है ना 400 एक 0 से 0 और यह 0 से 0 कार दिया जाएगा अच्छा कितना हो जाएगा 200 बट्या 4 इधर हमारे पास A है तो कितना हो जाएगा यह 200 बट्या में 4 equal to A हो जाएगा काटेंगे तो कितना आजाएगा A is equal to 50 मीटर प्रती शेकेंड स्क्वार तो कौन सा अप्शन सही हो जाएगा यहां पर option number जो A है वो सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 50 के पास question 35 35 में कह रहा है कि f such that Z plus tends to Z plus is a group of homomorphism देखिए homomorphism group अगर होगा तो एक बात याद रखना है कि f of A operation B equal to होता है इन दोनों के function के बीच में इन दोनों के f of A operation f of B के बराबर होता है यह याद रखेंगे तब ही इसी condition पे यह homomorphism group होता है कि function of function of A operation B equal to function of A operation function of B तो यहां पर हमें क्या निकलना है operation में plus लगाया गया है यानि कि f of A plus B जो है वो equal हो जाएगा क्या f of A operation यानि कि plus लगा है हमारे पास f of B और f of A कितना दिया गया है वो दिया गया है हमको 1 f of B कितना दिया गया है 2 दोनों को add करेंगे कितना आ जाएगा 3 तो किसके बराबर हो जाएगा कौन सा option से हो जाएगा 35 में जो A वाला option होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे साथ question number 36 की तरफ question number 36 एक सांदार और जानदार question है हैना सदा बहार question कहेंगे कि ये question बीच बीच में टपकता रहता है triangle का area निकालने का तरीका सबसे बहतरे इन तरीका बताया गया हैना हमें क्या करना है ये triangle का area दिया है पंदरा एक बटे दो लिखना है ठीक है कोशिस करो कि वो point उठाओ जिसमें कहीं 0 इरो दिये है वो पहले रखा करो लेकिन कहीं पर ऐसा कोई point नहीं है जहां 0 दिये हो तो फिर अब वहाँ पर उठाओ क्योंकि वो point repeat करते हैं जो छोटे point हो है ना तो हम पहले वाले को रिपीट कर रहे है एक कॉमा माइनस तीन अंक जहां पर छोटे हों और ये वाला क्या है चार कॉमा माइनस तीन ठीक है आगे कौन सा है 9 माइनस का 9 और ये है के पहले point को repeat करते हैं तो 1 कॉमा माइनस 3 ठीक है भाई cross multiplication करेंगे 15 दुनी 30 हो जाएगा कितना हो जाएगा 15 दुनी 30 equal to पहले multiply करना है पहले क्या करना है multiply इसका multiply इससे इसका multiply इससे और इनको जोड लेना है तो ये देखी कितना आ गया ये आ गया अब हमारे पास माइनस का 3 प्लस का 4 के और नोत्रिक 27 प्लस का 27 घटा देंगे अब इसे इधर करते जाओ इनका हो जाएगा माइनस का 12 माइनस का 12 और ये प्लस का 27 हो जाएगा प्लस का 27 हो जाएगा और ये प्लस का सोरी हाँ प्लस का के हो जाएगा ठीक है calculate करते है 30 equal to देखिए से घटाएंगे तो 24 बचेगा है ना यहां पर हमारे पास हो गया 4K प्लस 24 और अंदर अगर हिसाब करने तो 13 बचेगा नहीं थेरा नहीं 15 बचेगा और यह माइनस का 15 हो जाएगा माइनस का 15 माइनस का के इस माइनस के 15 को अगर इधर आके जुड़वा दें नहीं सिन घटा लीजिए 24 में 15 घटा देंगे तो कितना बचने वाला है हमारे पास 9 बचने वाला है है नहीं इधर आके घटा दिया जाए तो 21 बचेंगे 21 is equal to 4 k में अगर एक के घटा दिया जाए तो 3 k बचेंगे और k बराबर कितना आ जाएगा शाथ आ जाएगा कौन सो अप्षन सही हो जाएगा 36 का जो सी वाला अप्षन होगा वो करेक्ट हो जाएगा एक बर सभी pen को आपर उठा लीजिए साथ में ना करते जाएए साथ में तो मजा आने वाला है फिर चलेगा तो के कोल्टू कितने आ जाएगा सी वाला अप्षन नमर साथ अटेम्ट करेंगे एक बारा पर कर चुके हैं दुबारा फिर से अटेम्ट करेंगे तो और मजा आने वाला है आगे बढ़ेंगे 36 36 क्राइद कोडिनेट आफ ए एंड बी आर इतने एंड इतने respectively if P अच्छा A और B दो पॉइंट दिये गए हैं है ना यहाँ पर पॉइंट A है और यहाँ पर पॉइंट B है एक के जो कॉइंट दिये गए है वो 1,2 दिया गया है 10th का question है यह ना B के कॉइंट दिये गए है 2,3 और हमसे कहा है जो एक बिंदू कहीं पर P है कहीं पर एक बि P B है वो 3 है है ना कितनी है P B? 3 है और टोटल A B कितनी है साथ है यह अनुपार्ट में दिया है कोई दिक्कत नहीं हमको भी अनुपार्थिक वैलू ही चाहिए टोटल साथ है तो हम अनुपार्थ में निकाल ले रहा है हम मान के चल रहे है कि यह 4 बची होगी एपी कितनी साथ होगा है ना क्या फार्मूला होता है M2 X1 M2 यह हो गया 3 ठीक है M2 यह हो गया हमारा M2 3 M2 X1 तो सीधा कर रहे है M2 X1 तो 3 हो जाएगा ठीक है फिर M2 X1 M1 X2 कितना जाए चार दुनी आठ बट M1 प्लस M2 यानिकि 4 प्लस 3 यानिकि 7 कॉमा फिर M1 M2 Y1 M2 कितना है मारे पास यह है Y1 कितना यह तो यह 3-2-6 3 दुनी 6 प्लस और यह कितना हो जाएगा 4 तिया 12 हैना अरे इसका इसका multiply करेंगे इसका multiply करेंगे by कितना दोनों को जोड़ दीजिए तो यह कितना आने वाला है 8 3 11 बटा 7 कॉमा 12 6 कितना 18 बटा 7 कौन सा option सही हो जाएगा यहां पर option number जो होगा a वाला जो होगा वो सही हो जाएगा 37 का a है ना 11 बटे 7 बटे 18 बटे 7 बलकुल सही जवाब चानक के सर शांदार आगे बढ़ेंगे question number 38 किरा a b c इतने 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 हैं तो अच्छा एक triangle बनाया है median पूछा है हमसे माद्धिका की लंबाई पूछी है करा a c से तो a को हम यहां रख लेते हैं b यहां रख लेते हैं c यहां रख लेते हैं a point के जो coordinate दिये गए वो हमको दिये गए 10,5 b point के जो coordinate दिये गए वो 8,4 c point के जो coordinate दिये गए वो 6,6 दिये गए कौन B और C का जो मीड़ पॉइंट होगा वही M होगा तो 8 6 14 14 बटे 2 तो 7 आ जाएगा 6 4 10 और ये 5 आ जाएगा अब हमें निकलना इस AM की डिस्टेंस इस AM की लंबाई तो अंडरूट कितना हो जाएगा X2-X1 का होली स्क्वेर मालो 10-7 10 में 7 गए 3 तो 3 आ जाएगा तो AM कितनी आ जाएगी हमारे पास AM जो आएगी वो आजाएगी D वाला option सही हो जाएगा 3 unit आएगी यनि किस मादिका की जो लंबाई होगी वो कितनी होगी 3 unit आगे बढ़ेंगे question number 39 39 में कह रहा है कि the ortho center of the triangle with vertices इतने इतने vertices दिये गए हैं इसके हमको निकालना है ortho center एक काम करेंगे एक काम करेंगे देखे दो तरीके हैं एक तो ज़्यादा तर जो question हमारे याँ पूछे जाते हैं अपने exam से में वो हमको right angle triangle ही देता है मुनलब हमें पता होता है कि अगर ortho center निकालना है लंब केंदर निकालना है लंब केंदर के निर्देशांक निकालना है तो वो अभी लंब मतलब कि सभी रेखाओं पे डाले गए अभी लंब जो हो जहां काटेंगे वही अर्थो center होगा तो जब perpendicular होगा तो अल्रेडी है ना हाइपोटेनस से डालोगे तो वहीं जाके काटेगा जाके जहां पे 90 डिग्री वाला इंगल बन रहा होगा है ना तो मेरी बात को समझेगा तो यह माल लीजिए A है और यह माल लीजिए B है और यह माल लीजिए C है यह सभी points हमको दिए गए हैं है ना अच्छा A का कोडिनेट यह माल लो A है A के कोडिनेट दिए गए हैं हमको 2, under 3-1 बटे 2 और A point यह माल लीजिए B है B के कोडिनेट दिए है 1 बटे 2, को़मा-1 बटे 2 और यह माल लो C है C के कोडिनेट दिए है 2,-1 बटे 2 मैनस एक बटे दो हमें क्या करना है इस रेखा की देखो यहां पर 2-2 2-2 का मतलब क्या हुआ अंदर हो गया बटेम हो गया 0 मतलब कि क्या आजाएगी इन्फाइनाइट आजाएगी मतलब 10 थीटा बरापर मतलब कि 90 डिगरी का एंगल यहां पर बन रहा है लेकिन एक बार इसकी भी निकाल लीजिए इसका कितना आना चाहिए अंसमा आप 0 आजाए तो पता चल जाएगा कि यह 90 डिगरी बनेगा तो यह BC आजाएगा BC कुल्टू कितना हो जाएगा यह कितना हो जाएगा भाई यह दिया गया है हमको Y2-Y1 तो कितना हो जाएगा माइनस का 1 बटे 2 प्लसका एक बटे दो हो जाएगा बटे में भी कुछ आएगा तो यह आ जाएगा 0 है ना कुल मिलाके decide हो चुका है है ना कि ये 0 degree के अंगल बना रहा है एक सच के साथ और ये 90 degree के अंगल बना रहा है यानि की दोनों के वीच का engal होगा वो कितना होगा 90 degree का होगा यानि कि ये एक right angle triangle है और जब right angle triangle होगा तो जह 90 वाले सेर्ष पे उसका लंब केंदर होता है तो 2, minus 1 by 2 यानि कि B वाला जो option होगा वो correct हो जाएगा BC का slope भी तो निकाल सकते हैं बिल्कुल निकाल सकते हैं BC का slope भी निकाल सकते हैं BC का slope में निकाला भी है यह यहाँ पर BC का slope निकाला निकाला वो कितना आगया है 0 है ना तो मतलब क्या है कि 10 theta बबाबर अगर हम M लेक के चलते हैं तो infinite है यानि कि 90 degree बना रहा है और यह 0 degree का बना रहा है दोनों के बीच का जो angle हो जाएगा वो 90 degree का हो जाएगा यह निकि यह राइट अंगल ट्राइंगल है और राइट अंगल ट्राइंगल का जो लंब के अंदर यह आर्थो सेंटर होता है वो 90 degree वाले point vertex पर ही होता है है ना चलिएगा आगे बढ़ेंगे सर question number correct the polar form of the equation देखे इसकी question की polar form दी गई है हमको r equal to दिया गया है a sec theta हम इसे लिख सकते हैं a बटे cos theta r equal to a बटे cos theta यानि की a equal to कितना हो जाएगा r cos theta और आपको पता है की r cos theta किसके बराबर होता है x के बराबर होता है प्राच लिख समीकर polar question दी गई है तो यह क्या हो जाएगा x के बराबर होता है straight line यह एक straight line सीवी रेखा x is equal to a जो y अक्ष के पैरलयल है y अक्ष के शमानतर है आगे बढ़ेंगे question number 41 क्या कि find the angle between तो देखेगा हमें क्या करना है पहले तो इस line की प्रवाणता निकाल लीजिए है ना इसका slope निकाल लीजिए m1 is equal to जब line हमारे पास इस format में होती है ax plus by plus c equal to 0 तो इसके लिए प्रवाणता जो होती है minus x का गुलांक है ना x का गुलांक यानि की coefficient आफ x बटे coefficient आफ y यानि की minus का a by b तो सीधा यहाँ माइन पे m1 निकाली जाए कितना आ जैए गद यहाँ minus का x का गुलांक 1 है y का गुलांक under root 3 है और यहाँ पे m2 आजाओ minus x का गुलांक minus under root 3 इन बटे Y का गुडांक माइनस 1 है M1 और M2 का एक बार गुड़न फल करके देख लो 90 डिग्री अगर होने की संभावना होगी तो ठीक है नहीं तो फिर फार्मूला लगाएंगे 10 थीटा एक उल्टू वाला है ना ठीक M1 इन्टू M2 तो यह माइनस का एक बट्टा अंडर उर्टीन है अगर इन दोनों के माइनस हटा दिये जाएंगे उपर नीचे के अंडर उर्टीन आ जाएगा इन दोनों को करो मल्टीपलाई यह दोनों मल्टीपलाई हुए और यह माइनस का 1 आ गया यानि की M1 इन्टू M2 इसकोल टू कितना आ गया माइनस का 1 अब दो रेखाओं की दो रेखाओं के स्लोपों का जो गुड़नफल है उनकी प्रवड़ताओं का गुड़नफल जब माइनस 1 होता है ऐसा कब होता है जब दोनों लाइन एक दूसरे पर क्या हो अर्पेंडी कुलर हो है ना यहनी की 90 डिगरी का एंगल बना रही हो तो कौन सा उप्षन से हो जाएगा 41 का जो डी वाला उप्षन होगा वो बिलकुल बिलकुल करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्टन नमबर 42 question number 42 कह रहा है कि consider a family of the circle which are passing through the point है ना कहां से pass हो रहा है इस point से pass हो रहा है अगर हम इसका graph drag करना चाहें चित्तर अगर इसका हम बनाना चाहें तो कुछ कहीं one यहां से pass हो रहा है और एक सच को touch कर रहा है है ना क्या कह रहा है कि are the tangent x सच जो उसकी tangent है एक सच उसकी tangent है है ना ऐसा कुछ जादू हो रहा है तो यहां पर यह point माल लीजें यहां पर हो गए हमारा minus का one, one ठीक है अच्छा और यह point हो गए हमारा और यह हो जाएगा अगर हम इसका center लेना चाहें h, k ले सकते हैं h, k हमने इसका ले लिया center तो इसकी जो तरिज्जा होगी है ना, इसकी जो तरिज्जा होगी y वेले coordinate के बराबर होगी, तरिज्जा कितनी हो जाएगी, k के बराबर हो जाएगी और अगर हम इसके question की बात करें तो समी कराण इसका क्या बन जाएगा, x minus h का whole square plus y minus k का whole square equal to कितना यह त्रिज्जा कितनी है k के बराबर यह त्रिज्जा इसकी क्योंकि एक सच्च को टेच कर रहा है तो यह हो जाएगा k square है ना कितना हो जाएगा यह k square अब simple सी बात है हमें क्या करना है यह minus 1 को हमा 1 से pass हो रहा है तो इसको minus 1 को हमा 1 से pass भी करवा दीजिए करवाते हैं इसको pass तो भीया जहाँ पे x है है ना जब इसे pass करवा होगे तो x की जगा पे minus 1 और y की जगा पे 1 रखना है तो यह कितना आ जाएगा यह आने वाला है हमारे पास minus का 1 minus का h का whole square plus 1 minus k ka whole square equal to आ जाएगा k square अगर हम इसका work करेंगे minus निकाल लेंगे तो कोई सहाथ में इसकी फर्क नहीं पढ़ने वाला यानि कि यह बन जाएगा 1 plus h का whole square आप समझिए बराबर इसको इधर ले आओ इसको इधर लाएंगे है ना तो कितना जाएगा k square और एक bracket में आ जाएगा 1 minus k का square a plus b a minus b तो k plus 1 minus का k एक bracket में दूसरे bracket में आ जाएगा k plus 1 minus अब लगेगा ना तो यह k plus 1 minus 1 अब plus का k हो जाएगा a plus b a minus b कर दिया हमने है ना दोलों के इंसला उट हो गए यानि कि 2 k plus 1 हो गया अब simple सी बात यह आ गए कि 1 plus h का जो holy square है वो equal to में आ गया किसके 2 k minus 1 और एक बात यहाँ पर हमें पता है कि किसी भी संख्या का जो वर्ग होता है है ना वो हमेशा क्या होगा greater than equal to 0 होता है है ना यानि कि मैं आप यह कह सकते है कि 1 plus h का holy square होगा वो क्या होगा greater than equal to 0 होगा अब हमें इसकी जगह पर क्या रख सकते है 2 k minus 1 तो 2 k अरे दोनों बराबर है 1 plus h का holy square equal to कितना है 2 k minus 1 तो 2 k minus 1 की जो value होगी वो greater than equal to क्या होगी 0 और k equal to क्या होगी k greater than equal to कितनी होगी 1 by 2 तो कौन्स option सही हो जाएगा यहाँ पर b वाला जो option होगा वो correct हो जाएगा यानि कि जो के का मान होना चाहिए वो क्या होना चाहिए greater than equal to 1 होना चाहिए एक बेटे दो भी चलेगा और एक बेटे दो से बड़ा भी चलेगा बिलकुल सही जवाब चानक किसर संदर आगे बढ़ेंगे किरा कि equation of the circle which passes through 3,6 कहां से pass हो रहा है 3,6 से touches the axis और axis को वो touch कर रहा है axis को touch करने का मतलब क्या है कि दोनो axis को touch कर रहा है pass हो रहा है x अच्छ को भी वो touch कर रहा है और वो y अच्छ को भी touch कर रहा है x और y को touch करने का मतलब यह है कि simple सी बात है जितन दोनो x और y यह जो point होगा यानि कि जो coordinate होगे किसके center के वो a, a हो जाएंगे इसकी तरिज्जा भी a हो जाएगी और इसका जो केंदर है वो भी क्या हो जाएगा a, a हो जाएगा अच्छा, यानि कि अब हमारे पास जो मामला बनने वाला है वो क्या होगा अब हम इसकी question को find out कर सकते हैं अगर इसकी question निकाली जाएगी तो कितनी आ जाएगी वो आ जाएगी x minus a, है ला h कॉमा के होती है तो यह जाएगी x minus a का whole square plus y minus के a का whole square equal to कितना a square calculate करेंगे इसे तो यह आ जाएगा x square है ना यह x square आ जाएगा या चाहें तो इसे पास करवा दीजिए कहां से पास हो रहा है 3,6 से तो इसे 3,6 से पास करवा दीजिए x की जगा पे 3 3 minus a का whole square plus y की जगा पे 6 minus a का whole square is equal to a square calculate करेंगे इसे हम यह कितना आ जाएगा भेया यह a square आ जाएगा plus का 9 आ जाएगा और minus का 6 a आ जाएगा plus यह 36 आ जाएगा plus का a square आ जाएगा minus का 12 a आ जाएगा equal to a square आ जाएगा 36 को आपसन से पास करा दे हाँ विकल भी पास करवाया जा सकता है लेकिन कई बार डर लगता है जब नन आप देवब आपसन में होता है ना तब डर ना पड़ता है कई बार होता है कि सारे पास करवा दे तब भी कहीं ना मिले तो है ना option satisfied हो जाएगा वैसे है ना और satisfied उससे करवाएंगे जो बहुत-बहुत same to same हूब हूब मिल रहा हो है ना तो हो सकता है यह दो कुछ हूब हूब मिल रहे है तो बी और सी से पास करवा सकते है है ना तो यहाँ पर कितना जाएगा भी यह तो a square है वह वाले square से कट जाएगा है ना यह का मान तीन लेके चल रहे है और equation निकाल रहे है है ना तो कितना आ जाएगा x-3 का holy square का मतलब क्या हुआ x square plus है ना minus का हो जाएगा कितना तीन दुनी 6x plus का 9 plus फिर एक ही जगा पर 3 रखना है तो यह कितना आ जाएगा y square और minus का हो जाएगा 6y plus 9 equal to एक आमान रखोगे यह इससे cancel out हो जाएगा x square plus का y square minus 6x minus का 6y plus 9 equal to 0 है ना कौन सौफ़न सही हो रहा है c c option में यह point भी रखे जा सकते हैं बहुत आसानी के साथ और जल्दी से हो जाएगा सारे option रखके देखेंगे मुझे लग रहा है जितनी देर आप option रखके देखेंगे calculation करेंगे और उतनी देर में मामला पुरा set हो जाएगा है ना चलिएगा आगे बढ़ेंगे question number 44 कि अधर the distance of the point है ना हमें कर रहा है कि is point is point 1, minus 2 अब देखें यहां पे equation दी गई x is equal to 2 plus 3 cos theta polar form में equation दी गई है तो इस दोरान अगर हम इनको है ना इसको क्या लिख सकते है x minus 2 equal to हो जाएगी अगर हम इनको क्या करें गायब करना चाहें cos theta sin theta को तो equation हमें circle बन जाएगी circle की question मिल जाएगी y plus 4 is equal to कितना हो जाएगा 3 sin theta लेकिं यह करने की ज़रूरत नहीं है 3 sin theta वो गईब हो जाएगे बिल्कुल सही है अनुमान हमको चल गया कि x minus 2 का whole square है ना इधर बनेगा और इधर y plus 4 का whole square equal to 3 का square यानि कि no ये बन जाएगा है ना यानि कि कहने के मतलब ये है कि center में हमारा ये आ जाएगा और ये आ जाएगा यानि कि यहां से जो केंद्र बनने वाला है वो 2 का minus 4 आ गया और इस केंद्र से हमें इन दोनों के बीच की दूरी निकालनी है यानि कि हमें निकालनी है PC है ना दोनों के बीच की दूरी चलिएगा अब भाई PC अगर हमको निकालनी है distance अगर हमको cover करनी है निकालनी है तो कितनी हो जाएगी ये 2 minus 1 का square 2 minus 1 का square 1 आएगा plus minus का 4 plus का 2 तो हमारे पास minus के 2 बचेंगे minus के 2 का square कितना हो जाएगा 4 तो ये distance कितनी आ जाएगी root 5 unit है लग तो कौन साफ़न सही हो जाएगा 44 का B वाला जो option होगा correct होगा बिल्कुल चाना किसर सही जवाब आगे बढ़ेंगे यहाँ पर करहा है equation x equal to इतना y equal to इतना अब देखे हम से कह रहा है मतलब कि वो ये करवा रहा है जो कहवा रहा है option कुछ वही करके देखेंगे हैना एक बार हम work करके जोड़ दे पहले में chance उसके जागा लगते है तो वर्क करके जोड़ दे नहीं तो हम सारे option में x और y की value रखके try कर देंगे और जो हमको a square बरावर में कर दे दे या a square दे जो भी देगा a square a square दो बारा आ रहे है तो मतलब कि यह तो पहला option सही हो सकता है यह तो दूसरा option सही हो सकता है इसके chance जादा है बाकि हो कुछ भी सकता है है ना तो क्या करेंगे तो हम x square प्लस का y square कर रहे है ठीक है हम दोनों का work करके जोड रहे है तो यह उपर work इसका work करेंगे x का तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 4 a square theta divided by 1 plus theta square इसका square हो जाएगा plus और यह आ जाएगा a into 1 minus theta का square है यह ना इसका square हो जाएगा रहे यह भी तो रहेगा a square बटे में आ जाएगा 1 plus theta square का square आप देखेगा ध्यान से a square को अगर हम बाहर निकाल ले a square को हम बाहर निकाल ले निकाल लेते हैं तो अब हमारे पास बचेगा क्या 4 theta 4 theta plus और यह बन जाएगा 1 minus theta square की power 2 divided by a यह आजाएगा 1 plus theta square की power 2 है ना यह बन रहा है ना अब देखेगे अगर हम इसका 4 theta और इसको 1 इसको a minus b का holy square खोलेंगे तो यहाँ पर आएगा हमारे पास कितना 2 theta 2 theta आएगा अरे यहाँ पर कितना हो जाएगा theta का square भी तो होगा है ना ठीक है 4 theta square फिर क्या हो जाएगा वो cancel out होगा यानि कि उपर भी बन जाएगा 1 plus theta का holy square और जब उपर भी इससे calculate करेंगे जब उपर भी 1 plus theta का holy square बनेगा तो दोनों cancel हो जाएगे और हमारे पास क्या बचने वाला है x plus y x square plus y square is equal to a square यानि कि कौन सा option सही होगा option number जो b होगा वो यहां पर correct होगा बिल्कुल safe 45 में कौन सा सही होगा साब b सही होगा आगे बढ़ेंगे question number 46 46 में करा है कि which of the following pair of equation represent the same conic देखे same conic represent करने के लिए करते क्या है r की जगा पे minus r और theta की जगा पे minus theta रख दीजिए पहले वाले में रखिए अगर दूसरा आ जाए इतना रखने पर तो same conic represent करेंगे है ना आते हैं हम इसके साथ रखते हैं यहाँ पे पहला वाला और दूसरा वाला दोनों option same same है है ना हम पहले वाले को try करते हैं हमें क्या पता कौन सा है है ना तो l बटे minus का r equal to यह आजए एक one plus अब देखिए theta की जगा पुझा पाई minus theta रखेंगे तो वह minus दे देगा कौश 180 minus theta है ना तो minus के cos theta के बराबर होता है minus के cos theta के बराबर हो जाएगा है ना अब इस minus का multiply उधर कर दीजिए तो l बटे r बराबर कितना हो जाएगा minus का one plus e cos theta यह वाली तो नहीं आई है ना यह option तो नहीं आया मतलब पहला same नहीं है लेकिन दूसरा वाला देखो यह इधर कर सेम था यह आ गया यानिकि यह क्या है यह क्या है same कोनिक को represent कर रही है same कोनिक को represent कर रही है अब देखिएगा अगर यह same कोनिक को represent कर रही है इसका मतलब क्या हुआ कि दूसरे वाले अगले वाले option को भी try किया जाए है ना l बटे minus r equal to यहाँ पर theta जगह पर pi minus theta रखो तो यह हो जाए कि one plus e cos theta है ना इस minus का उदर multiply कर देंगे तो l pi r equal to minus का one minus का e cos theta है ना तो यह वाली आगई मतलब कि b और c दोनों से हम को present कर रही है है ना इसमें तो ठीक है लेकिन हमने जो google form पे option दिया था उसमें हमने एक option दिया था third में b और c दोनो है ना तो b और c दोनों सही थे 46 में b और c दोनों सही थे साब आगे बढ़ेंगे बिल्कुल सही जाना कि सर आगे बढ़ेंगे correct the trajectory of a projectile in vacuum तो vacuum में जो इसका पत होता है यहने कि निर्वात में जो प्रचेप का जो पत होता वो कैसा होता पैरा बोला होता है परवलेया कार होता है है ना तो 47 में कौन सा option सही हो जाएगा b वाला option जो है वो correct हो जाएगा आगे चलेंगे question number 48 है ना find the equation of the parabola which focus is point 0,0 हमें एक question निकाल नहीं है यह focus कहाँ पे है 0,0 पे है इसका focus 0,0 पे है चलिएगा यहाँ पर माल लेते हैं इसका focus है 0,0 पे और इसदर इसकी नियता है एक यहाँ पे point है जिसे हम P से denote कर रहे हैं और यह P के coordinate X,Y यह यहाँ पे नियता से एक लंब डाल दिया हमने M तो आपको पता है कि से situation में P S बराबर P M होता पहरा बोला के लिए है ना P S बराबर कितना P M P S मतलब P और S के बीच की दूरी तो under root X square प्लस Y square हो जाएगी है ना under root कितना X square प्लस Y square यह हम इसे कर देते हैं P S square is equal to P M square है ना तो यह कितना हो जाएगा यह तो हो गया इदर X square plus का Y square is equal to P M कितना निकले गाए हमारे पास यह नेता दी गई है इसकी है ना तो कितना हो जाएगा यह 3X minus का 4Y plus का 2 divided by under root कितना यह हो जाएगा 3 का square plus 4 का square 9 plus 16 यानि कि 25 25 25 अब चुकि वर्ग लगाया है तो यह वर्ग मूल हट जाएगा है ना दोन तरफ ले वर्ग किया ना तो यह भी वर्ग हो जाएगा इदर इस 25 का इदर आप गोडा कर दीजिए तो यह आजएगा 25 X square plus 25 Y square is equal to अब देखिएगा यहाँ पे 9 X square होना चाहिए हमारे पास कहाँ पे 9 X square है 3 तरीक कितना हो जाएगा यह 9 चलिएगा अब यह हो जाएगा 25 हो जाएगा तो 9 X square आना चाहिए है हमारे पास ठीक है 9 X square आ गए 9 X square plus 16 Y square है ना 16 Y square यह हो जाएगा 3 X minus का 4 Y plus का 2 है ना calculate करेंगे इसे हम तो कितना हो जाएगा 6 A square plus B square plus C square तो यह plus का 4 आ जाएगा minus हो जाएगा 2 A B minus का जाएगा 4 3 12 12 24 X y है ना तो 24 X Y हो जाएगा अच्छा इसके बाद कितना हो जाएगा 4 दुनी 8 दुनी 16 Y हो जाएगा 4 दुनी 8 दुनी 16 हो जाएगा और plus का हो जाएगा भाके इधर ले आओ, 9X स्क्वार 25 में 9 घटेंगे तो 16 बचेंगे, 16X स्क्वार और ये 9Y स्क्वार बचेंगे, equal to है ना, equal to के उधर ही ले आओ सबको, तो ये आजाएगा plus का 24XY और क्या हैगा plus का 16XY और क्या हैगा minus का 12X, है ना, ऐसा कौन सा option है, ऐसा option number A है, है ना, 48 में, ऐसा option कौन सा सही हो जाएगा 48 का जो A वाला होगा, वो बिल्कुल सही सही हो जाएगा, है ना आगे बढ़ेंगे question number 49 question number 49 में हमसे करा कि M1 and M2 are slope of the two tangent that are the drawn from the point 2,3 to the parabola, अच्छा इस parabola पे draw की गई है, अब देखते हैं ये parabola y square is equal to कितना है 4x है ना, y square equal to 4x, यानि कि यहाँ से मिलने वाला है, हमको 4A is equal to 4, compare करेंगे तो A की value कितनी मिल जाएगी 1, और हमें पता जो tangent की equation होती है, यानि कि इस पर से रेखागा, जो हमी करण होता है, वो कितना होता है y equal to mx plus c होता है c की जगह पर a upon m रखा जाता है ये mx plus a upon m, अच्छा है इसे pass भी करवा दीजिए, कहाँ पर drawn from the point, 2, 3 से इसको pass करवा दीजिए, क्योंकि वहाँ से draw की गई है, तो y की जगह पर 3 आ जाएगा, और x की जगह पर 2 आ जाएगा, तो 2m plus, और a की जगह पर 1 आ जाएगा, और ये हो जाएगा cross multiplication करेंगे तो ये आ जाएगा, 3m equal to 2m square plus 1 ले आएंगे उधर, तो 2m square, m minus का 3m plus 1 equal to 0, ये quadratic equation बन गई है, हैना इसके 2 root दिये गए है, 2 slope दी गई है, m1 और m2, m1 और m2, 2 slope यहाँ पर दी गई है, तो देखते हैं भाई ये हम माल लेते हैं कि मूलों का योगफल है, m1, m2 कितना हो जाएगा, 3 बटे दो, m1 plus m2 गुड़न फल कितना हो जाएगा m1, m2 कितना हो जाएगा, भीया वो आ जाएगा, एक बटे दो, c भाई ये होता है, हमें value किसकी निकाल नहीं है 1 by m1 plus 1 by m1 plus 1 by m2 cross multiplication, sorry, LC हम लेंगे तो, m1, m2 और ये कितना हो जाएगा, m1 plus m2, ये है हमारा 3 बटे दो, और ये है 1 बटा दो cancel out करिए, कितना बचा, 3 बचा है, कौन सा अप्षन से ही हो जाएगा, उन्चास में जो A वाला option होगा, वो correct हो जाएगा उन्चास का A जो होगा, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे question number 50 question number 50 में हमसे कराएगे equation of the tangent to a parabola है ना, हमें निकालना क्या है equation में कालनी है मान लिजिए कि ये हमारे पास कोई parabola है है ना, parabola है correct equation of tangent to a parabola ये दी गई है, ये दी गई है हमको, है ना, ये दे दी गई है, ये दे दी गई कितनी है, y equal to x plus 2 ठीक है, the point and the line from which other tangent to the parabola is perpendicular एक और डाल दी गई, एक और डाली है, जो किया इस वाली पर 90 degree का angle बना रही है, तो कहाँ ये जहाँ पर दोनों cut करेंगे, उस point के coordinate हमको निकालने, the point and the line, जहाँ पर दोनों एक दुस्ते को cut कर रहे हैं, उस point के coordinate निकालने है, तो वो जो भी point होगा, इन सभी में, तो देखिए, इन दोनों जो point होगा, इस वाली line को भी तो satisfied करेंगा, करेंगा कि नहीं, y equal to x plus 2 को satisfied करेंगा कि नहीं, ये point up intersection तो जो point satisfied कर जाए, उस y answer हो जाएगा, हमें आगे सोचना ही नहीं है, minus 1,1, पहला तो नहीं करेंगा, पिपजी भी हालत में दूसरा वालत, try कर लिया जाए, है ना कितना रख लिया जाए, ये दिया गए हमके हमें दिया गया, y is equal to x plus 2, y की जगह पर कितना रख दो, 2, x की जगह पर रख दो, 0 है y की जगह पर रख दो, 2 और x की जगह पर रख दो, 0 प्लस 2, 2 बराबर 2, है ना, equation हमको यही दी गहीं न, y is equal to x plus 2, तो 0,2 भी इसे satisfied कर रहा है, है ना अच्छा, 0,2 भी इसे satisfied कर रहा है इसके बाद आगे आते हैं, 2,4 के पास तो ये अगर 2 रखेंगे 4 रखेंगे, वो 4 ये भी satisfied कर रहा है 2,4 भी satisfied कर रहा है है ना, 2,4 और minus वाला, minus का 2 यहाँ पर अगर हम रख दें, क्या x की जगह पर minus 2 कर जाएगा तो y कमान 0 आ जाएगा है ना, वो भी satisfied कर रहा है शारे point satisfied कर रहा है, मतलब की, अब हम point of satisfaction वाला method हमारा नहीं चल पाएगा है ना, मतलब की हमें कुछ करना पड़ेगा अब देखेगा, अब हमें इस point के coordinate मानेंगे, है ना एक का मान लो coordinate alpha और दूसरा मान लो beta alpha और beta दोनो point of intersection है इन दोनों के, है ना अच्छा, alpha बीटा इसे satisfied करेगा तो एक equation हमें मिलने वाली है क्या, beta equal to alpha plus 2 यह sumi करण एक हो गया, है ना, sumi करण एक हो गया, अगर हम इसमें compare करें, y square is equal to 8x की, तो 4a बराबर 8 यानि कि a is equal to कितना आ जाएगा 2, एक हमान कितना आ जाएगा 2 आ गया, अच्छा एक हमान 2 आ गया तो अब इसकी लिए इसपर रेखागा, sumi करण पहले निकाला जाए, y is equal to कितना हो जाएगा, mx plus a by m है ना, और यह कहां से जा रहे है alpha और beta से, तो x की जगा पे हमें रखना है क्या alpha और y की जगा क्या रखना है m हो जाएगा, cross multiplication करें तो, alpha m square minus beta m plus ka a equal to 0 है ना, मान लेते हैं, इसके भी जो दो root है, एक हो जाएगा m1 plus m2, वो कितना हो जाएगा, minus का b by a है ना, minus का b by a यह m है, तो कितना हो जाएगा, beta by alpha हो जाएगा यहां से, और product अगर निकालना चाहें यह एक हमान रख दीजिए, एक हमान आया, तो है मरे पास्ट, कितना आया, 2 2 आया, है ना, अब अगर हम इसका product निकालना चाहें, m1 into m2, वो कितना जाएगा, c by a यह निकि, दो बटे, alpha अज थोड़ा सा energy की कमी है, है ना, m1 into m2 is equal to कितना आजाएगा, 2 by alpha, अच्छा, अब इसके बाद, हमें पता है कि इस condition पे, अगर यह दोनों 90 degree पे काट रहीं, तो प्रवड़ता होगा, जो गुड़न फोलोगा, वो कितना होगा, minus का 1 होगा, तो minus 1 equal to कितना हो जाएगा, 2 बटा, alpha cross multiplication करेंगे यहाँ पे, तो alpha ब्रावर कितना आजाएगा, minus का 2, alpha ब्रावर minus 2 अगर यहाँ रख देंगे, तो बीटा कितना आजाएगा, पहले एक question रख देंगे, तो बीटा 0 आजाएगा, और point क्या बन जाएगा, point बन जाएगा minus का 2,0 कौन साप्षन सही हो जाएगा, यहाँ पे, डिवाला आप्षन जो होगा, पूरा-पूरा सही हो जाएगा, दर्द, गम, डर्द, जो भी है, बस तेरे अंदर है, खुद के बनाए, पिंजरे से निकल के देख, तू भी एक सिक अंदर है, नमस्कार दोस्तों, मैं उदैसिंग, मैट्स गुरू, उदैसर यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हर्दिक, श्वागत और अभिनांदन करता हूँ, और आज हम लोग बिस्कस करने जा रहे हैं, TGT-PGT, मैथमेटिक्स की अग्निपत टेस्स सीरीज का ATS 5, मोडल टेस्ट 5 का सोलूसन जिसमें क्वेस्चन नमबर 51 से लेके 75 तक के प्रशनों को सम्मिलित किया गया है, चलिएगा, सुरुआत करते हैं, आज के इस बहतरीन सेशन की, 51 में दिया गया है A और B, दो मैट्रिक्स दिये गये हैं, अब देखिएगा मजबाद, अब यह रिलेसन ले लेंगे, A2 is equal to B, A2 पहले निकाल लिया जाए, मल्टिप्लाई करेंगे, तो इसके कॉलम का और इसकी रो का मल्टिप्लाई होगा, तो अल्फा, अल्फा स्कॉलम प्लस जीरो, कॉलम और इसकी रो, कितना हो जाएगा यह, करेंगे 0, यह तो 0 ही हो जाएगा, और इसका मल्टिप्लाई करेंगे 0 into 1, यह निकि यह 1 आ जाएगा, equal to, अब आपको पता है कि यह दो equal matrix आ गए हैं, आपको पता है कि जब दो equal matrix दिये जाते हैं, तो उनके correspondence elements जो होते हैं, इस आधार पे, यह वाला element जो है आपका, यह वाला element, इसके बराबर होगा, शंगत अवेव बराबर होते हैं, तो alpha square is equal to 1, और calculate करेंगे तो alpha is equal to plus minus 1 आ जाएगा, है ना, परगमूल लेंगे, और यह alpha plus 1 equal to 5, alpha plus 1 equal to 5, और alpha is equal to कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा, लेकिन, अब यहाँ पे alpha के मान जो हमें मिले, क्या मिले, एक alpha के मान 1 मिला, और 1 मान क्या मिला, minus का 1, और क्या मिला, एक 4, इन में से कोई भी मान जो है, satisfied नहीं करेगा, संतुस्ट नहीं करेगा, चाहे alpha बराबर एक रखके, यहाँ देख लीजिए, एक रखकेंगे, यह वाला element तो मिल जाएगा, लेकिन यहाँ वाला element और यह दोने element बराबर नहीं आएंगे, 4 रखके देख लीजिए, यहाँ 16 हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे 1 है, यानि कि ना तो, देख वाला option जो है, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 52, 52 में कह रहा है कि, a square इतना है, find the value of k, if a square equal to 8i plus k, 8a plus k i, तो एक काम करना है, सबसे पहले हम a square यहाँ पे find कर लें, है ना, कितना a square, a square, minus का, 8a, a square minus का, 8a, अब देखेगा यहाँ पे, equal to कितना करतें, equal के उधार है हमारे पास, ki, है ना, ki, अच्छा, अब एक काम करें यहाँ पे, a square find के लिया जाए, a square find करेंगे, तो आ जाएगा, 1, minus का 8, 0, 49, ठीक है, minus 8a, a में 8 से multiply कर दीजे, a में 8 से multiply करेंगे, तो यह आ जाएगा, 8, 0, और यह minus का 8, और यह 56 आ जाएगा, equal to ki, तो यह k हो जाएगा, यह 0 हो जाएगा, 0 हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, k हो जाएगा, चलिएगा, अब आगे, अब देखिएगा, हम क्या करेंगे, हमको पता है कि, अगर यह, 1 minus का 8, बराबर k होना चाहिए, यह element जब घटाएगे, देखो, 1 में 8 घटाएगे, तो दोनों equal matrix हो जाएगे, correspondence element equal होने चाहिए, यानि कि, k equal to कितना होना चाहिए, यहाँ पर minus 7, ठीक है, अच्छा, k equal to minus 7, और एक जगा देख लीजिए, देखो, 45, 45 में हमें घटाएगे, 56, 45 minus 56, equal to कितना होना चाहिए, k, तो घटा लीजिए, यहाँ पर 15, आग कितना है, 8 सत्य चपन ही तो है, हाँ ठीक है, चपन था, तो यहाँ पर 45 दिया गया है, है ना, 45 नहीं यह 49 है, यहाँ पर कितना है, 49, multiply करेंगे, तो 49 आएगा, 49 minus का 56, तो कितना आजाएगा, minus का 7, दोनों केस पर के का मान, minus 7 आ रहा है, यानि कि कॉर्णस आफ़न सही हो जाएगा, बी वाला जो आफ़न है, 52 का वो correct हो जाएगा, है ना, आगे बढ़ेंगे, question number, 53, 53 में कहा रहा है कि, यह symmetric है, यह A दिया गया है, और आपको पता है, कि अगर A symmetric है, तो आपको पता है कि, A equal to कितना होगा, A dice होगा, A यहाँ पर रख लिया जाए, 4 दिया है, X प्लस 2 दिया है, अच्छा, X प्लस 2 और यह दिया है, 2 X माइनस 3 और यह X प्लस 1, इसका A dice निकाल दिया जाए, A dice, पहले column को, पहली row बना दीजे, पहली row को पहला column बना दो, X प्लस 2, तू दूसरी row को दूसरा column बना दीजे, इस correspondence element equal कर दीजे, देखें, यहाँ पर, यह वाला इसके बराबर होगा, equal matrix है, और यह वाला इसके बराबर होगा, दोने एक के बाते हैं, कर दीजे, X प्लस 2 इक्वाल टू कितना, 2 X माइनस 3, X वाले एक तरफ कर दिया जाया, बाकी एक तरफ कर दिया जाया, तो 5 equal to आजाएगा X, X is equal to कितना आएगा 5, अगर यह symmetric है, तो X कमान कितना होगा, 5 होगा, 53 का B वाला option जो है, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, 54, 54, जब वन में कहरा है किया, square matrix, A is idempotent, देखिए, idempotent होगा, यदि, idempotent होने की, जो condition है, वो क्या है, A square is equal to A होनी चाहिए, इस वाली condition पर क्या होगा, idempotent होगा, इस condition पर क्या होगा, idempotent matrix होगा, अगर A square is equal to कितना हो जाए, A हो जाए, आगे बढ़ेंगे, 55, अब देखिए, वो कहते है, adjoint of adjoint A, आपको पता है, कि किसी adjoint matrix का, किसी matrix के adjoint का, अगर adjoint निकाला जाए, तो A के बराबर होता है, यानि कि हम यह कह सकते हैं, कि adjoint of adjoint, A जो है, वो किसके बराबर होगा, A होगा, करके देख लीजिए, चाहे तो, है ना, पहले अंदर वाला adjoint A निकाल लिया जाए, adjoint A, adjoint निकालने के लिए, simple सी बात है, आपको करना क्या है, adjoint निकालने के लिए, हमें छोटी सा काम यह करना है, कि इन दोनों की जगा रिप्लेश कर दिया करिये, 2 cross 2, यह आगया हमारा omega, और यह आगया x, ठीक, और इनके चिन बदल दिया करिये, minus का z हो जाएगा, और यह minus का y हो जाएगा, फिर से निकालने, अब निकालना हमें, adjoint of, adjoint A, फिर इनके जगा रिप्लेश करिये, इनके चिन बदल देना है, इनके जगा रिप्लेश करेंगे, यह ना main diagonal के element का, जगा रिप्लेश करेंगे दोनों की, आ गई, और sign इनका change कर दिये, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, और आपको पता यह क्या है, तो कौन सा उप्शन सही हो जाएगा, वही ए कहाँ पर दिया गया है, ए दिया गया है हमारा ए में, तो 55 में कौन सा उप्शन सही हो जाएगा, 55 में ए वाला जो उप्शन है, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 56, 56 में हमें निकालना है, del, vector del, dot f, अब आपको पता है, कि del जो होता है हमारा, वो क्या होता है, i del, i del, del x, plus j, del del y, plus k, del del z, into f, f को रख देंगे, ठीक है, f को हम यहाँ पर रख देंगे, तो f सब के साथ आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा, f का मान रख दीजिए यहाँ पर, तो f करेंगे, तो यह आ जाएगा, del, f, del x, और यहाँ पर हमारा function f आ जाएगा, plus, ठीक है, i, j, k रखेंगे, i, j, k चुपचा, वो one हो जाएगे, तो x वाला, इसके साथ आ जाएगा, x के respect में, और यह, y के respect में आ जाएगा, और यह कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, z के respect में, ठीक है, कर दीजिए भाई, इसका आप जब x के respect में करेंगे, है न, इसे जब आप differentiate करेंगे, x के respect में यह वाला, i के साथ, है न, तो कितना आ जाएगा यह, यहाँ पर आ जाएगा, y, plus, आगे, एक तो यह y हो जाएगा, और आगे वाले को हम y के respect में करेंगे, तो देखिए इसमें जे वाले को, देखो जे वाले को जब y के respect में करेंगे, वो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, कितना जिरो हो जाएगा क्योंकि वहाँ य है नहीं plus फिर यहां पे इसको जब हम जड़िकर रिस्पेक्ट में करेंगे तो यह आ जाएगा तो वाई और य मिला कर जाएगगे 2i हो जाएंगे हैना कितना हो जाएगा यह 2y हो जाएगा अच्छा सिंपल सी बात है देखिएगा एक बार इधर यह लिखा हुआ है डेल वेक्टर डेल और यह लिखा हुआ है f अगर हमें निकालना है तो यह i del x del बटे del x plus j del बटे del y plus k k del बटे del z dot लगा दीजिए और f को रख दीजिए f रखेंगे x y i plus x z j plus y z k देखिए dot में आएगा तो आपको पता है कि dot product में क्या आई का आई के साथ तो यह हो जाएगा हमारे पास del x यह x y आ जाएगा plus del y x z आ जाएगा plus del z के साथ कोन आएगा यह वाला आजाएगा y z ठीक है तो इसका 0 हो जाएगा इसका y हो जाएगा इसका 0 हो जाएगा और इसका भी क्या हो जाएगा y हो जाएगा आगे बढ़ेंगे, question number 57, देखिए कि 57 में कह रहा है कि if limit n tends to infinite an is equal to 0, then series is sigma an is क्या होगी, convergent होगी, उसलेट होगी, उसलेटरी होगी या divergent होगी, तो देखिएगा, जब भी कभी, अगर मालीजे, एक necessary condition यह है, कि अगर मालीजे, sigma an converge है, अगर sigma an converge है, इसका मतलब क्या है, कि यह condition एकदम necessary होगी, कि n tends to infinite an is equal to 0 होगा, लेकिन, अगर limit statement है, थोरा मैं, हैना, limit अगर n tends to infinite, limit n tends to infinite an की value 0 है, तो sigma an converge हो भी सकता है, और convergent नहीं भी हो सकता है, यानि कि हम एकदम नहीं क्यांगे, necessary है, बिल्कुल होगा ही, अवश्यक condition नहीं होगी, लेकिन यह क्या हो भी सकता है, नहीं हो सकता है, तो convergent हर case में, अगर हम tickle मार दें मालीजे, option c, कि convergent होगा, तो हर case में convergent लेना पड़ जाएंगे, वो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, option number d के साथ जाएंगे, बट, अगर sigma an, एक convergent series है, तो limit n tends to infinite an हमेशा 0 मिलेगा, और अगर limit n tends to infinite an is equal to 0 है, तो sigma an convergent हो भी सकता है, और convergent नहीं भी हो सकता है, चलेगा question number 58, question number 58 में कहरा है कि the angle of intersection आप दा करूँ, तो पहले वाला करूँ उठाईए, y equal to x square, differentiate करिए, y dash, यानि कि m1 आ जाएगा हमारा कितना, 2x, 1,1 पे निकाल दीजिए m1, इसकी प्रवरता निकालिए 1,1 पे, तो ये कितना आ जाएगा, 2, अच्छा, दूसरा वाला उठाईए, ये दिया गया है, 6y is equal to 7, minus का x की पावर 3, differentiate किया जाए, 6y dash equal to कितना हो जाएगा, तो 0 हो जाएगा, और ये minus का 3x square हो जाएगा, अब आप y dash निकाल दीजिए, minus का 3x square बटा 6, आप आप निकालिए y dash 8, कहां पे 1,1 पे, तो ये आ जाएगा, minus का 1 बटे 2, अब देखो यहां प M2 है, M2 कितना आगया, 1 बटे 2, M1 और M2 का गुड़न फल एक बार चेक कर लीजिए, वरना फिरम फार्मूला लगाएंगे, ठीक है, कई बार होता क्या है, अगर पाई बाई टू एंगल में दिया गया हो, तो आप एक बार चेक जरूर कर लिए करिए, कि M1 और M2 का जो multiplication है वो कितना आ रहा है, तो यहाँ पर हमने किया, 2 गुड़े माइनस का एक बटे 2, cancel out किया, तो यह आगया 1, यानि कि दोनों रेखाओं की प्रवणताओं का गुड़न फल जब माइनस 1 होता है, तो उन दोनों कर्वस के बीच का जो एंगल होगा, वो 90 डिगरी होता है, यानि कि option C correct हो, question number 59 देखिएगा, the point on the curve, x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0, at which the tangent are parallel to x-axis, जहाँ पे tangent हमारी parallel होगी x-axis को, तो वहाँ पे dy dx कमान क्या होगा 0, यानि कि रेखा की प्रवणता जो क्या होगी, 0 हो जाएगी, है ना, अब देखिएगा, अगर प्रवणता 0 है, तब हम पहले यहाँ से निकालते हैं, इस कर्व की, x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0, x के respect में इसको differentiate किया जाए, यह 2x हो जाएगा, प्लस, यह 2y, y dash हो जाएगा, y dash, और यह minus 2 equal to 0, अब यहाँ से अगर हम निकालना चाहाँ, 2, 2 सबसे common लेके छोड़ दें, तो यह आजाएगा, y, y dash is equal to, कितना, यह आएगा, 1 minus का x, और y dash equal to कितना हो जाएगा, 1 minus x by y, अब वो कहें क्या रहा है, वो कहें रहा है कि tangent का हर parallel to x-axis, और अगर tangent का हर parallel to x-axis है, तो y dash कमान कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, 1 minus x by y, प्रोष मल्टिप्लिकेशन करेंगे, तो यह आजाएगा, 1 minus x equal to 0, यानि कि x equal to कितना तो वहाँ पॉइंट हमको मिल जाए, अब दिखेगा, तो ऐसे जब वन रखे, 1 प्लस y स्क्वेर माइनस का 2, माइनस का 3 इक्वल टो 0, y स्क्वेर इक्वल टो 4, y उक्वल टो प्लस माइनस का 2, यानि कि अब हमारे पास जो पॉइंट बनेगा, 1,2 और दूसरा क्या बन जाएगा, 1,2, 1,2, 1,2 यानि कि कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा, 59 का ओप्षन सही हो जाएगा, B, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, क्वेस्चन नमबर 60, क्वेस्चन नमबर 60 में आपको पता है कि य य कोल्टू दिया गया है, अगर इससे एक इन्वर्स लिखा गया है, तो इसे हम कौस इन्वर्स अगर लिख दें, एंगल पलड जाएगा, यह आ जाएगा, रूट में, एकस माइनस वन डिवाइड़ बाई, एकस प्लस वन, प्लस, साइट इन्वर्स, रूट, एकस माइनस वन, डिवाइड एकस प्लस वन, आपको पता है कि, साइन इन्वर्स थीटा, प्लस कॉस इन्वर्स थीटा की वैलू किसके बराबर होती है, वो होती है, पाई बाई यह इसको तो y dash equal to 0 आ जाएगा और अगर x वराबर दो पर भी y dash निकालेंगे तब भी क्या आएगा 0 ही आएगा कौन सो आप्षन से हो जाएगा 60 में डी वायला जो आप्षन है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 61 की तरफ 61 61 में कर आए कि differential coefficient of the sick 10 inverse x है ना चलेगा y equal to पहले हमसे माल लेते हैं y equal to दिया है sick और कितना दिया है 10 inverse x पहले sick और 10 inverse यह हटाया जाए फिर हमसका differentiation निकालेंगे तो पहले 10 inverse को भी convert कर लीजिए sick inverse में तो वो कैसे निकरेंगे convert ट्रेंगल बनाएंगे लंब बटे आधार होता है x बटे 1 लिखेंगे लंब कितना हो जाएगा x हो जाएगा आधार यह हो जाएगा यह माली जी हमें एंगल ले रहे हैं ठीक है और यह हो जाएगा रूट में बन प्लस x स्क्वैर और आपको पता भी से में किसमें शेक्राइग है से इस को चिने में जाएगा root के अंदर one plus x square1 plus x square का फिर से हो जाएगा तुएग्स हो जाएगा दोनों cancel out हो जाएंगे यहाँ आङ刘गा x बड़ै root 1 plus x square x बटे root 1 plus x square कहाँ पे है option development 61 का development correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 62 62 में कह रहा है कि ओकल समीकरण ये दिया गया है के लिए निम्न में से कौन सा समाकलन गुडांक नहीं है तो देखिए आप इसका समाकलन गुडांक निकालेंगे तो 1 by x एक तो एक बार जब आप इसे कर देंगे क्या dy dx और minus का 1 by x y कर देंगे equal to 0 तब इसका जो गुडांक आजाएगा एक बटे x आजाएगा इसका integrating factor एक बटे x आजाएगा और अगर हम क्या करें इसे dx बटे dy कर दें तो इसका integrating factor कितना आ सकता है एक बटे y आ सकता है यहाँ पे ऐसा कोई option नहीं है RPSC का question है उन्होंने option number d को correct माना था है ना आप बताएगा आपका इसके बारे में क्या राय है question number 62 के बारे में आपकी क्या राय है एक बार आप comment करिएगा फिर इसके बाद पांसो लोग हिंदी बोलते हैं देखे और सो लोग है om तोटल विर्टिक और सो लों कितने हैं तोट अ डाह अ toplade अंट सो लोग हैं टोटल एक रणा कुल कितने हैं आठ सो अच्छा हिंदी कितने लोग बोल रहे हैं हिंदी 500 लोग बोल रहे हैं और अंग्रेजी कितने लोग बोल रहे हैं साड़े 400 बोल रहे हैं सब को जोड लिया जाए हिंदी और अंग्रेजी बोलने वाले हिंदी अलग और अंग्रेजी अलग बोलने वाले लोगों की संख्या शारे 900 है अब बताइए सारे 900 है टोटल 800 है तो 800 घटा दिया जाए तो मतलब 1.500 लोग ऐसे हैं जो हिंदी और अंग्रेजी दोनों बोलते हैं यानि कि यहाँ पर कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 1.500 कितना आएगा कि y is equal to ऐसे condition में करते क्या हैं एक टर्म छोड़के पूरे को हम y के बराबर माल लेते तो इसको पूरे को हम क्या माल लेंगे y के बराबर माल लेंगे तो यह कितना आ जाएगा यह आ जाएगा यह आ जाएगा हमारा y equal to equal to x की power y और in this condition आपको पता है फंसन होता तो log लेते हैं तो कितना आ जाएगा यह यह आ जाएगा log y equal to y log x y log x चलिए differentiate करिए x के respect में कितना आ जाएगा यह 1 by y और y का फिर से होगा y dash equal to y को बाहर करें चुपचाफ इसका differentiation करें एक बटे x प्लस अगली बार log x को बाहर करें और y dash का differentiation करें आराम से किया जा सकता है हमें निकालना यहाँ पे x d y d x है ना चलिए एक काम करते हैं यहाँ पे पहले तो आप लीजिए lcm यह आजाएगा y dash बटा y equal to कितना y plus x log x x log x y dash है ना डिवाइड़ बाई कितना आजाएगा x अच्छा अब इसको इधर ले आओ x y dash equal to आजाएगा y square plus x y y dash log x हमें चाहिए क्या y dash है ना y dash पूरा y dash वाले एक तरफ ले आओ x y dash लेंगे common तो आजाएगा 1 minus अब देखो यहाँ पे x y dash पॉमन नहीं कर ले गया तो y minus का यहाँ पे क्या बचाएगा y log x 1 minus y log x is equal to कितना y square यहाँ से आगया x y dash is equal to कितना y square बटे 1 minus y log x यानि कि यहाँ पे कौन सा option सही हो जाएगा option number 64 का a वाला option जो है वो correct हो जाएगा 64 का a आगे बढ़ेंगे question number 65 question number 65 में पूछा गया है यह y equal to 1 plus x y 1 factorial दिया गया है आपको पता है यह क्या है e की power x का expansion लिखा हुआ है है ना minus infinite से plus infinite के बीच में हमाना x होता है चलेगा अब differentiate कर दीजे y dash is equal to भी आ जाएगा e की power x y double dash x निकालोगे आप यह भी आएगा e की power x यानि की y double dash x की जगा पे आप रख सकते हो गया y तो कहरा किसके बराबर होगा d square y dash 2 यानि की y double dash किसके बराबर होगा y के बराबर होगा कौन सा option सही हो जाएगा c वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 65 की तरफ 66 question number 66 में कह रहा है कि differentiation of cos inverse x with respect to जिसके respect में रहता है वो नीचे रहेगा है यह होता है x के respect में करते हैं तो x वाला नीचे रहेगा तो यह काम करते हैं इसको पहले y1 मान लेते हैं इसको अगर हम y1 बराबर कितना मान लें cos inverse x और differentiate कर दें इसको y1 को तो y1 dash equal to यानी कि हम कह सकते हैं कि d y1 dx equal to आ जाएगा कितना minus 1 by root 1 minus x square है ना चले इसके बाद y2 ले लिजे y2 equal to कितना दिया उसने sin inverse x इसको भी x के respect में differentiate करिए तो ये आ जाएगा 1 by root 1 minus x square दोनों को divide कर दीजे क्योंकि हमें क्या निकालना dy1 dy2 है ना dy1 dy2 निकाल दीजे तो कितना जाएगा dy1 दोनों को divide कर दीजे इसको और इसको divide करेंगे तो देखो दोनों का ensal out हो जाएगे और इधर के आ जाएगा dx dx कर जाएगा यानिकि ये आ जाएगा अब हमारे पास कितना dy1 dy2 is equal to minus का 1 सिर्फ minus 1 बचेगा बाकि सबको सेम है कौन सा अफ़न से हो जाएगा 66 का डी वाला जो option है वो correct हो जाएगा c, c, c for cut 67 में लिखा हुआ है y equal to log x तो देखेगा y equal to log x एक काम करेंगे देखेगा x जब greater than 0 होगा तो x का मान जो है वो positive होगा और x जब less than 0 होगा तो ये हो जाएगा x की जगाब हम कहलेंगे minus का x लेंगे दोनों condition पर हम इन्हें differentiate करेंगे y equal to जब हम log x लेंगे तो आपको पता है इस y का differentiation कितना हो जाएगा 1 by x y is equal to जब हम लेंगे log में क्या minus का log minus x तो y dash equal to हो जाएगा y dash equal to हो जाएगा कितना पहले तो ये आ जाएगा फिर इसका फिर से हो जाएगा तो minus का बन हो जाएगा यानि कि ये भी क्या गया 1 by x और ये भी क्या गया 1 by x यानि कि y log mod x का जो differentiation होगा वो क्या होगा 1 by x होगा कौन साफ़न सही हो जाएगा बी वाला option 66 में सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 68 की तरफ एक मेंट क्वेस्चन नमबर 68 68 68 इन विजे ये विचन रहा आगे बढ़ेंगे 68 करा कि साइन x प्लस y और log x प्लस y दें डिवाइड एक समको find करना है अच्छा देखें आपे साइन x प्लस y लिखा है एक काम करेंगे हमको पता है हम x के respect में इसको differentiate करने जा रहे हैं साइन का क्या होगा करिए 68 में देखें x के respect में इसको differentiate करिए आपको पता है यह हो जाएगा cos x प्लस y और इसका फिर से differentiation होगा तो यह आजाएग 1 प्लस y देस equal to log वाला करोगे तो यह आजाएग 1 by x प्लस y और इसका फिर से होगा तो यह 1 प्लस y देस हो जाएगा ठीक है अब एक काम करते हैं सब को इधरी उठा लाओ तो 1 प्लस y देस दोनों में आजाएगा common दोनों में ले लिए हमने common और यहाँ पे क्या बचा यह log x प्लस y minus 1 by x y equal to 0 पहला वाला factor को 0 कर दीजिए दोनों factors को 0 किया जा सकता है 1 प्लस y देस is equal to 0 तो y देस is equal to minus 1 अगर option ना match करता था हम आगे वाले में फिर ट्राइ करते हैं लेकिन यहाँ से y देस निकलने के कोई chance नहीं है वो आजा coefficient चुपचाप 0 के बटे में उधर भेजा जा सकता है ह ना चलिएगा y देस is equal to minus का 1 कौन साप्षन से हो जाएगा 68 का दी वाला option जो है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question 69 f x दिया गया है तो हमें निकालना है f dash यहाँ पर जो one type दिखा रहता है ना तो typing रहती है यह f dash e पूचा जाता first derivative होता जो one बने तो second derivative तीन बने तो third derivative है ना तो यह f x दिया गया है हमको f x is equal to कितना दिया है इसने log log x ठीक है first derivative निकाला जाए f dash x निकाला जाए तो इसका करेंगे तो one by log x आ जाएगा और log x का फिर से हो जाएगा तो यह one by x हो जाएगा ठीक है अच्छा अब हमको क्या करना है f dash e निकालना है e रख दिजे जहाँ जहाँ x है तो यहाँ जाए ग रख दिया गया one to one by e और आपको पता है है ना कि नंबर और बेस अगर दोनों सेम हो जाती ही ला अगर तिन की तो उसका मान वन हो जाता है तो यह कितना जाएगा one by e तो कौन साफ़न से हो जाएगा 69 का a 69 का a क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 70 कि क्वेंटी क्व या वेक्टर perpendicular to both आप जब भी दो वेक्टर दिये जाएं और उनका perpendicular वेक्टर आपसे पूछता है है ना तो आपको क्या करना है उन दोनों का cross product निकाल देना है वही answer हो जाएगा वेक्टर a cross vector b equal to i, j, k है ना i, j, k हो गया अच्छा i कितना दिया गया है 4, j कितना दिया गय फिर यह 3, यह 1, यह minus का 1, निकाल दिया जाए, i into, यह छुटेगा, यह चुटेगा, 1 minus 3, तो यह minus का 2 हो जाएगा, minus का j into, यह और यह चुटेगा, minus का 4, minus के 9, यानि कि minus का 13, plus k into, यह चुटेगा, 4 plus 3, यानि कि यह आ जाएगा, 7, calculate करेंगे इसे, minus का 2i, plus का 13j, plus का 7k, कौन सा option सही हो रहा है, यहाँ पे option number C, 70 का, C वाला जो option होगा, वो correct हो जाएगा, आगे पढ़ेंगे, question number 71, 71 में कहरा है कि किसी चतुर भुजे, ABCD, यह चारो भुजाएं अश्मान हैं, जो विकरण AC और BD को समकोल पर काटते हैं, तो देखेगा, एक काम करते हैं हम, समकोल पर कटवा रहा है ना, अलग-अलग हैं सभी, अलग-अलग भी कर लेंगे, कोई दिक्रत नि, भुजाएं बराबर नहीं है, कोई भी, ठीक है, इनके दोरों की विकर्ण सभी कितने अंस पर काट रहे हैं, नबबे अंस पर काट रहे हैं, यहाँ A D square equal to हो जाएगा इस triangle को उठाइए A D square equal to हम इसका मुआन M मान लेते हैं यह आजाएगा A M square plus M D square आगे वाले हम जाएए C D square is equal to कितना हो जाएगा अरे पाईथा गोरा सप्पे में ही तो लगा रहे हैं यह हो जाएगा M D square और M D square plus M C square ठीक है अच्छा यह हो गया इन दोनों को घटा दीजिए लगे हाथ घटाएगे तो देखो कितना आजाएगा A D square minus का C D square equal to यह आजाएगा देखो कटेगा तो M D square M D square खतम हो जाएगे और A M square minus का M C square यह आजाएगा इससे question 1 बना दीजिए आगे बढ़िए अब नीचे वाले दोनों triangle उठाएगे देखिए नीचे वाले दोनों triangle यह वाला और यह वाला triangle उठाएगे पाइथागोरस थाओर हम अपलाई कह रहेंगे A B square equal to कितना हो जाएगा B M square plus A M square ठीक है और दोसरे वाले में B C square equal to कितना हो जाएगा B M square plus M C square घटा दीजिए दोनों को A B square minus का B C square equal to B M B M कर जाएगे उपर A M square है minus का M C square है equation 1 और 2 में देखिए RHS दोनों के बराबर है इसलिए LHS दोनों क्या हो जाएगे बराबर हो जाएगे इक्वेशन 1 और 2 यह आजाएगा A D square minus का C D square is equal to A B square minus का B C square एक काम करते हैं इस minus के A B को इधर ले लो तो plus की आजाए क्योंकि सारे option plus में दिये हैं A D square plus B C square is equal to A B square यह C D इधर minus की इधर ले लेओ plus का हो जाए तो A D square plus B C square A D square plus B C square is equal to A B square plus C square कौन साफफन सही हो रहा 71 का B वाला option जो है वो correct आ रहा है है ना आगे बढ़ेंगे question number 72 देखिए गए यहाँ पे question number 72 में करा है कि किसी बहुभुज के आंतरिक कोर का मान कभी भी नहीं हो सकता थोड़ देर के लिए हमें एक बहुभुज ले रहे हैं माल लिजे कि यह हमारे पास एक triangle है और यह इसका exterior angle है exterior angle कैसे निकालते हैं 360 बटे N है ना भुजाओं की संख्या से क्या करते हैं भाग दे देते हैं अच्छा तो interior angle इन दोरों का सम कितना होगा 180 अगर मुझे आंतरिक कोर निकालना हो इसका तो मैं क्या करूँगा 180 माइनस 360 बटे N N क्या है भुजाओं की संख्या अच्छा वो कह रहा आंतरिक कोर कौन सा नहीं हो सकता तो 1500 वाले पहले इस option को लेके देखो पहले वाले option को लेके देखिए कितना हो जाएगा यह हो जाएगा पहला वाल option देखिए फर्स्ट option ट्राई करिए अंतरिक कोर आप x 1500 लेके चलिए 1500 इक्वल टू 180 माइनस का 360 बटे N 180 में 1.500 इधर घटा दीजिए यह आजाएगा 360 बटे N इक्वल टू कितना 30 0 स 0 काट दो 12 मतलब भुजाओं की संख्या 12 हो सकती है कोई दिक्कत नहीं है मतलब यह वाला हो सकता है करा कभी नहीं होगा यह बताना है हमको वी वाला option देखिएगा 105 बराबर कितना हो जाएगा 180 माइनस का 360 बटे N अच्छा अब देखो 105 में अगर 180 को हम घटाएंगे इधर लाके तो माइनस का 75 बचेगा दोनों-दोनों माइनस काट देंगे तो 75 इक्वल टू आ जाएगा 360 बटे 360 नहीं 360 बटे N पंदरा से काट दीजिए इसको पंदरा पचे पचत्तर पंदरा दुनी तीस पंदरा चोका साथ N बराबर आजाएगा 24 बटा 5 N बराबर आएगा 24 बटा 5 अब देखिए कभी भी जो N का मान है ना वो पूरांक नहीं होगा है ना दसम्बलों में मान नहीं आएगा है ना वो क्या होगा N का मान एक प्राक्तिक संख्या होगी है ना एक प्राक्तिक संख्या होगी तब यो बहुद बनेगा वो भी यो प्राक्तिक संख्या होगी वो क्या होगी greater than 2 दोसे जादा है ना तो N का मान नहीं होगी सब भुजाओं की संख्या आपको एकदम नैशुरल मिलती चली जाएगी आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 73 तीहत्तर तीहत्तर में करा की integration 10 inverse root x एक काम करना है आप रूट x is equal to t ले लेंगे तो आ जाएगा 1 by 2 root x 1 by 2 root x is equal to कितना और ये dx और साच में कितना आ जाएगा dt है ना यानि कि ये dx इस equal to आ जाएगा 2 root x और dt अब आ जाएगे यहां पर यानि कि हम यह कह सकते हैं कि dx is equal to 2 आजाएगा 2 t dt 2 t dt ठीक है कोई दिक्कत नहीं अब आजाओ integration के पास integration 10 inverse t और यह क्या हो जाएगी t तो 2 आजाएगा 2 को करो बाहर 2 10 inverse t और कौन? d t है ना इसके बाद 2 को चुप चाप वही रहने तो बाहर differentiate करिए, islet कौन पहले हैं यहाँ पर inverse trigonometric function पहले तो उसे first माना जाए, तो यह हो जाएगा हमारा first और यह क्या हो जाएगा, second ठीक है, first को चुप चाप रखते है second का integration, second का integration करेंगे तो कुतना जाएगा, t square by 2, first को चुप चाप रखा जाए 10 inverse t minus, integration first का differentiation 10 inverse t का differentiation करेंगे 1 plus t square आएगा और इसका integration कर दीजिए, तो यह आजाएगा 2 square by 2 और यह dt, ठीक है इस 2 का अंदर multiply करिए multiply करेंगे, तो यह का आजाएगा t square 10 inverse t minus इस 2 से यह वाला 2 कर जाएगा आजाएगा t square बटे 1 plus t square, तो यह plus 1 करो, minus का 1 करो और यह dt, ठीक है अच्छा, t की जगा पे आप t square की जगा आप x रख दो, x आजाएगा x 10 inverse root x minus, देखिए t square plus 1 नीचे t square plus 1 है, 1 हो जाएगा और integrate करेंगे, वो आएगा t, t का मान कितना रखेंगे root x, ठीक है आगे देखो minus है, minus minus plus करेगा, 1 upon 1 plus t square होगा, वो 10 inverse t बनेगा t का मान रखेंगे, तो 10 inverse root x हो जाएगा, अब plus c अब एक काम करो यहाँ पे 10 inverse root x अगर common ले लिया जाए, तो x plus 1 होगा, है ना, वैसे लिखने का सही तरीका होगा, कि x plus 1 को आगे रखा जाए वो ना लगे कि अंगल में है x plus 1 into 10 inverse root x, minus का root x plus c, कौन सा option सही हो रहा है, यहाँ पे, a वाला option थी, 73 में, a होगा correct, आगे बढ़ेंगे question number 74 की तरफ 74 74 में बोल रहा है कि which one of the following is linear differential equation, है ना, linear differential equation होगा कौन सा तो देखेगा, आपको पता है कि linear differential equation होने के लिए हमारे पास जो dependent variable होता, उसकी power में 1 होना चाहिए, और differential coefficient, यानि कि degree जो होना चाहिए, वो भी 1 होना चाहिए, तो देखेए, यहाँ पे degree तो इसकी 1 है, लेकिन जो हमारे पास dependent variable है, परतंतर multiple में नहीं होना चाहिए, अगर multiply में होगा, तो भी differential equation नहीं होगा, तो यह भी नहीं होगा आगे वाले में आईएगा, इसकी degree 1 है, और y की power, है ना, यानि कि dependent variable की power 1 है, दोनों की degree 1 1 है, इसलिए क्या होगा, यह linear होगा, यह क्या होगा, linear यह भी नहीं होगा, तो कौन सा आप्षन सही हो जाएगा 74 में, C आप्षन जो होगा, वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 75 75 में कह रहा है कि if ABCD are in harmonic motion कह रहा है, ABCD क्या है harmonic motion में हैं देखिएगा, हम क्या करेंगे एक स्रीज लेके चल रहे हैं, अगर हम मान लीजे by chance, HP लेके चलते X होता, फिर X प्लस Y होता है ना, सुरी, AP और X प्लस 2Y होता और X प्लस 3Y होता है ना, तो हमारे पास harmonic motion में क्या होता, harmonic progression है ना, harmonic progression, हरात्मक्स रेडिय में क्या होता, यह का पलट देते H गोल टू 1 बाई X B गोल टू 1 बाई X प्लस Y उपर वाले HP में है तो इनका reciprocal उपर वाले AP में है, तो इनका reciprocal यह नहीं कि इनका व्यूत क्रम समांतर सेड़ी में होगा C गोल टू 1 बाई X प्लस 2Y और D 1 बाई X प्लस 3Y है ना, तो देखेगा यहां पे, यहां पे हमें try करना है पहले option A प्लस D पहले A प्लस D निकालो, A और D जोडो A और D तो A कितना है, 1 बाई X प्लस D कितना है 1 बाई X प्लस 3Y हम A प्लस D पहले निकाल नहीं है ठीक है, A plus D चेक करना है A plus B चेक करना है, यही सब है देखिएगा, 1 by X, L C हम लेंगे तो कितना आजाएगा X square plus 3 XY, और यहाँ आजाएगा X plus 3Y plus X, यानि कि यह हो जाएगा, 2X plus 3Y, ठीक है अच्छा, इसके बाद आप निकाल दो B plus C, B plus C B और C को एड़ कर लीजे B और C 1 by X plus Y X plus Y 1 by X plus 2Y L C हम लेंगे, तो यहाँ जाएगा X square plus 3XY plus 2Y square और उपर देखो, X plus 2Y और X plus Y तो यह बन जाएगा, कितना 2X plus 3Y देखो, अन्स में वही है हर में वही है दोनों के अन्स सेम सेम हैं बस जिसका हर बला होगा वह छोटा हो जाएगा देखेगा यहाँ पे A plus D में हर किसका बला है इस वाले का तो मतलब A plus D बला होगा B plus C क्या होगा छोटा होगा अच्छा option number A भी सही हो सकता है अगर हम इसमें A plus B निकालें लेकिन किसके ज़्यादा chance है वो हमेशा होना चाहिए हर condition पे देखेगा अगर हम A plus B निकालेंगे इसमें तो A plus B जो निकल के आएगा वो आएगा 2X plus Y बटे निकालिए अगा उसे आप X square plus XY और हम निकालें C plus D C plus D C or D अगर हम निकालें तो वो आजाएगा 2X plus 5Y divided by Y आजाएगा X square plus 5xy plus 6y square इतना कुछ आएगा अब देखे clearly हम इनके बारें नहीं कह सकते उपर देखो 2X में Y जुड़ा है और इसमें कितना जुड़ा है 2X में 5Y जुड़ा है तो इन दोनों के बारें में निकाल पाना थोड़ा सा मुश्किल काम है कि ये बड़ा होगा कि नहीं होगा लेकिन always condition में A plus D हमेशा क्या होगा बड़ा होगा कि से B plus C से तो option number D क्या होगा हमारा correct answer होगा हम यहाँ पे A, B, C, D की value लेट कर सकते हैं series के रूप में जिसमें option A और D दोनों आएंगे तो हम option number D के साथ जाएंगे D क्या है हमेशा case में इस case में देखिए आपको हमेशा क्या होगा 2X plus अगर दोनों के answer बराबार है तो हर जिसका बड़ा होगा वो छोटा होगा तो यहाँ पे A plus D greater than होगा किस से D plus C से तो D value option correct हो जाएगा आज की class यहीं तक कल मिलेंगे हम आगे की सवालों के साथ थेंक्यू, जैहिंद थोड़ा जिद्धी हूँ खौब देखने से बाज नहीं आता अपने सपनों के लिए बिना संधर्स किये हार जाओं यह मुझको नहीं आता नमस्कार दोस्तों मैं उदै सिंग, मैं अध्यू गुरू उदैसर यूटूब चैनल पे आप सभी का हारदिक स्वागत और अभनेंदन करता हूँ और आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं अगली पत्तिस्ट स्रीज का ATS 7 जिसमें क्वेस्चन नमबर 101 से लेके 125 तक के प्रशनों को समलित किया गया है चलिए क्वेस्चन नमबर 101 आपके सामने है सुरुआत करते हैं आज के इस बहतरेन सेसन की लिखा हुआ है इंटिग्रेशन की लिमिट दी गई है जीरो टू A F X डिवाइड बाई F X प्लस F A प्लस B माइनस X दी अक्स तो कह रहा है क्या होगा इसके क्वेल किसके होगा हमने आई की क्वेलेट कर लिया है अब इसमें हम लोग प्रगूर अप्लाई करेंगे है ना प्रगूर अप्लाई करेंगे प्रॉपर्टी लगाएंगे प्रॉपर्टी कौन सी जीरो टू A सुरी A टू B F X D X इस इक्वाल टू जीरो टू B F A प्लस B माइनस X मतलब अपर लिमिट लोवर लिमिट अपर लिमिट दुनों को जोर के X गटा के X की जगह पर रख देते हैं है ना चलेगा रखते हैं यहां पर देखेगा तो यह हो जाएगा हमारा इंटिग्रेशन की लिमिट A to B और X की जगह पर आजाएगा A प्लस B माइनस X divided by यहां पर X की जगह पर आ जाएगा कितना A प्लस B माइनस X और यहां पर देखेए X की जगह पर आप रखेंगे A प्लस B माइनस X दोनों कैंसिल आउट हो जाएगे सिर्फ X बचेगा यानि कि A प्लस B X की जगह पर क्या रखेंगे A प्लस B माइनस X तो प्लस का हो जाएगा और यह दोनों A A और B दोनों कैंसिल हो जाएगे यानि कि F आफ X बचेगा और यहां लगा दीजिए DX यह एक क्वेस्टन हो गए Q1 और Q2 को अगर हम एड कर देंगे तो यह आजाएगा 2I इकुल टू देखें एड करेंगे हर दोनों के बराबर है अंसर से अंसर जुड़ जाएगा और अंसर भी हर के बराबर आजाएगा तो यहां पे आएगा 1 और यह हो जाएगा DX है ना तो यह आजाएगा 2I is equal to X आजाएगा Upper limit हमारी B है Lower limit A है 2I is equal to कितना आजाएगा Upper limit माइनस lower limit है ना B माइनस A तो integration जो आजाएगा वो कितना आजाएगा B माइनस A by 2 कौन सा option से ही हो जाएगा C वाला option जो है correct हो जाएगा 101 का C option correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 102 देखेगा 102 में integration दिया गया है 0 to 1 log 1 plus x divided by 1 plus x square थोड़ा सा अगर हम ध्यान दे है ना देखेगा अब इसे हम I के equal करेंगे चलिए लिट कर लिए हमने I के equal integration हो गया 0 to 1 log 1 plus x divided by 1 plus x square एक छोटा सा काम करेंगे यहाँ पे x is equal to हम 10 theta लेट करेंगे x is equal to 10 theta लेट करेंगे differentiate करेंगे dx is equal to आ जाएगा shake square theta d theta है ना यह कितना हो जाएगा भाई limit change करेंगे 0 होगा तो 0 ही रहेगा 0 जब रखेंगे lower limit जब 0 रखेंगे तो 0 ही आएगी theta कमान भी 1 रखेंगे तो pi by 4 y by 4 आ जाएगा और यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा कितना log में 1 plus 10 theta divided by यहाँ पे रखेंगे 1 plus 10 1 plus 10 square theta यह हो जाएगा shake square theta और आपको पता है जहाँ dx वहाँ पे रखना shake square theta d theta shake square theta d theta दोनों को cancel out कर देंगे और यह हमारा integration आ जाएगा यह आ जाएगा integration कितना i equal to 0 to pi by 4 log log 1 plus 10 theta d theta ठीक है अब क्या करेंगे यहाँ पे भी प्रगूल अपलाई करेंगे प्रगूल अपलाई करेंगे तो यह कितना हो जाएगा i equal to आ जाएगा 0 to pi by 4 और यहाँ आ जाएगा log में कितना 1 plus 10 pi by 4 minus theta 10 45 minus theta किसके बराबर होता भी यह 1 minus 10 theta divided by 1 plus 10 theta और यह d theta चलिए इसे अगर हम question 1 बना दें तो यहाँ देखिएगा lcm लेंगे तो i is equal to आ जाएगा कितना 0 to pi by 4 और यह आ जाएगा log lcm लेंगे तो देखो 10 से 10 कट जाएगा उपर बचेगा 2 और नीचे आ जाएगा 1 plus 10 theta और यह d theta है ना यह आ जाएगा i equal to कितना भाई यह आ जाएगा log 2 को बाहर कर लेंगे integration 0 से pi by 4 और यह d theta माइनस का आ जाएगा 0 to pi by 4 log 1 plus 10 theta d theta और देखिए question 1 और question 2 जोड़ देंगे दोनों को जोड़ेंगे यह और यह दोनों cancel out हो जाएगे यानि कि हमारे पास i और i मिला के कितना हो जाएगा साहब यह हो जाएगा 2i 2i is equal to कितना आ जाएगा 2i is equal to आ जाएगा log 2 और यहाँ पे इसका 1 आएगा x आएगा थर theta आएगा और theta के लिए limit apply कर देंगे pi by 4 और यह 0 है ना कितना आ जाएगा यह 2i equal to log 2 into pi by 4 minus का 0 है ना तो कितना जाएगा i equal to pi by 8 log 2 pi by 8 log 2 102 में यह वाला option correct हो जाएगा है ना आगे बढ़ेंगे question number 103 103 करा find area आप दा ellipse करा कि इस ellipse का area find कीजिए चलेगा इस ellipse का हमको area निकालना है देखे जो कोई area जो हमारा ellipse होगा इस type का होगा है ना कितने 4 symmetric area मिलेंगे देखे यह सभी बराबर होंगे यह और यह और यह सभी क्या होंगे बराबर होंगे यह हमारा इसका origin होगा origin 0,0 हो जाएगा है ना यह कितना हो जाएगा भी यह 0,0 और यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा A, 0 इसका सीर्स हो जाएगा, अब देखेगा हम अगर 0 to Y है ना, अगर हम इसका एरिया निकालें एरिया इक्वल टू, देखें एक भाग ये, दो, तीन, चार चार भाग हो रहे हैं चार भाग हो रहे हैं, तो एक का निकाल के, चार से मल्टिप्लाई कर दें है ना, 0 2 A Y D X है ना, 0 to A Y D X, चलिए, Y यहां से निकालते हैं भाई, यह कितना आ जाएगा Y निकालेंगे, तो देखो कितना हो जाएगा, यह आ जाएगा Y square by B square is equal to 1 minus X square बटा A square है ना, फिर क्या करेंगे हम, L C हम लेंगे, तो यह Y square is equal to आ जाएगा, B square equal to कितना, A square minus X square बटे A square, अच्छा कुल मिला के Y बराबर यहां पे आने वाला है कितना, B बटा A, root में A square minus X square, ठीक है, हमें निकालना area, 0 to A, Y D X Y का हम मान रखेंगे, तो simple सी बात है कि यह 4 और यह B बटा A आ जाएगा, बाहर, और यह 0 to A 0 to A, Y की जगा आप रखेंगे कितना, root A square minus का X square DX, अच्छा 4 B को हम बाहर करेंगे, 4 B by A को बाहर करेंगे अब इसका देखेंगे, इसका integration होता क्या है एक तो होता है हमारा X Y 2 X Y 2 और root हो जाएगा A square minus X square ठीक है, plus कितना हो जाएगा, A square by 2 plus में आता है A square by 2, under root A square minus X square का integration क्या होता, यह formula पूछा भी जा सकता है, बहुत ही important है A square by 2 और यह sin square X by A plus C, तो रखने जरूरत नहीं limit रख दीजिए, 0 to A चलिए, अब आप क्या करेंगे पहले A रखेंगे, तो दिखेंगे जब आप A रखेंगे, तो यह हो जाएगा 4 B by A, जब A रखेंगे तो यह 0 आ जाएगा, अच्छा, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, यह वाला पहला टर्म तो हो गया, 0 into, sine inverse 1 है, sine inverse 1 का मतलब क्या हो गया, कि यह pi by 2 बन गया, कितना बन गया, pi by 2 बाकि 0 यह सभी 0 बन जाएगा, देखो यह term भी 0 हो जाएगा, क्योंकि x कमान 0 रखोगे और यहाँ पर sine inverse x, x कमान 0 हो जाएगा तो यह term भी 0 हो जाएगा, आगे से 1 काट देंगे, तो बचे का कितना pi, a, b कौन सो अप्षन सही हो जाएगा, 103 का, 6 नमबर वाला जो भी तल्प है, वो सही हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 104 चलिए, 104 बहतरीन question है, करा find the area of loop, आप दे करो, करा कि find the area find area of the loop, आप दे करो, आप, तो करा कर्व दिया गया है, तो इस loop का हमको area निकालना है, देखिएगा, यह जो loop होगी हमारी, आप, इसका जो figure बनेगा, क्या दिया है, a, y square is equal to x square into a minus x, तो यह जो loop होगी हमारी, कुछ इस तरह से बनेगी, आप, यह loop कुछ इस तरह से बनेगी, इसका जो graph बनता है, वो कुछ इस तरह का बनेगा, तो यहाँ पे हमारा origin होगा, यह हमारा origin है, origin का मतलब हो गया, कि इसके जो coordinate है, वो 0,0 हो जाएंगे, 0,0 हो जाएंगे, और यह जो होगा, यह पूरा बराबर रहेगा, symmetry होता पूरा, यह जो होगा, वो हो जाएगा, a, 0, है न, x अच्छ पे, चलिएगा, हमें क्या निकालना, इसका area निकालना है, तो देखें, यहाँ पे दो symmetric बन रहे हैं, एक तो यह वाला area, और एक यह वाला area, दोनो area, तो हम क्या करेंगे, 2 से multiply कर लेंगे, है न, a, area equal to कितना आजाएगा, 2, और 0 to a, है न, x अच्छ के long कितना हो जाएगा, x अच्छ के long कितना हो जाएगा, 0 to a, y, d, x, y, d, x, है न, अगर हम यहाँ से y निकालना चाहें, है न, कितना निकालना चाहें, y, तो देखो, यहाँ से y कितना आएगा, y is equal to आजाएगा, x, x आजाएगा, square root ले लिजए, दोनों तरफ, यह root a आएगा, और यह भी root में आएगा अंदर, हम चाहरे हैं कि इसको लिख दिया जाए, a minus x, बटा root a, root लगा है न, तो a को हमने अंदर ले लिया, अच्छा, मतलब कि y कमान यह आने वाला है, यह यह area आजाएगा, to integration, 0 to a, y की जगा पर क्या रखेंगे, x, root में कितना, a minus x, बटा, a, और यह, dx, x, अब देखिए, एक छोटा सा काम यहाँ पर हमको करना है, छोटा सा काम यह है, कि इसको t मान लिया जाए, है न, इसको t मान लिया जाए, मान लिया जाए, यहीं पर मान लेते हैं, इसको हम t मान रहें, माना, माना, root, a minus x, by a, is equal to t, अच्छा, अगर इसका वर्ग करेंगे, वर्ग कर दीजिए, वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, a minus x, बटे a, equal to t square, फिर differentiate करेंगे, तो इधर देखो, a का तो, a बटे a, इसका 0 हो जाएगा, और इसका कितना हो जाएगा, minus का x, तो वो 1 बन जाएगा, 1 by a, dx is equal to, इधर 2 square हो जाएगा, उसका हो जाएगा, 2 t dt, है रहा, कुल मिला के, अगर हम यहाँ, dx is equal to, रखना चाहें, तो कितना आजाएगा, minus का, 2 a t dt, है ना, minus का, 2 a t dt, dx जाएगा, पर हम, क्या रखेंगे, x, lower limit कितनी दी गई, यह उनको, 0 to a दी गई है, और जब हम 0 रखेंगे, यहाँ पर, x का मान 0 रखेंगे, तो देखो, x का मान 0, कहां रखेंगे हैं, यहाँ पर रखेंगे, x का मान 0, तो 1 आएगा, तो यह 1 आजाएगा, कि a t square minus a, फिर इस minus का मल्टिप्लाई करोगे, तो a minus a t square, कितना आ जाएगा यह, a minus का a t square, और इसकी जगह पे, आपने पूरे की t माना है, तो यह आ जाएगा, into t, और dx की जगह पे, आपको रखना है, minus का, 2 a t dt, तो हम यह minus बाहर निकाल लेते हैं, और into में, 2 a t dt रख लिया जाए, जो यह 2 a भी बाहर निकल जाएगा, a के इससे बाहर निकल जाएगा, और यह जो minus है, वो minus अपना कमाल दिखा देगा, यह जो minus है, आप limit interchange कर दीजिए, upper को lower, lower को upper बना दीजिए, तो कितना जाएगा, यह minus का हो जाएगा, भाई, 4 a square, ठीक है, और limit हुई change, 0 to 1 हो गई, 0 to 1 हो गई, 1 to 0 थी, 0 to 1 हो गई, minus खतम, यह minus हटा लिया जाए, हटा दिया, अब देखिए गया, यह निकल गया, यह निकल गया, अब टी का करो, multiply, दो है, एक यह T है, एक यह T है, T square, T square का करेंगे हम, multiply, multiply करेंगे, तो यह कितना आने वाला है, यहाँ पे हमारे पास, T square minus, T की पावर में 4, है ना, और यह सहाब DT, चलिए, अब यह आ जाएगा, 4 A square, 4 A square हो गया, T square का मतलब हो गया, T cube by 3, minus, T की पावर 5 by 5, अच्छा, यह 0 to 1, अब limit apply कर दी जाए, limit apply करेंगे, करते हैं limit apply, अपर limit बस रखना है, नीचे तो 0 हो, यह सब को 0 हो जाएगा, अपर limit रख दो, बस 4 A square, कितना जाएगा, 1 by 3 minus 1 by 5, कितना जाएगा, 5 minus 3, यह उपर आने वाला है, यह हो गया, 4 A square, उपर आ गया, 2 बटे 15, यहनि की calculation करेंगे, तो 4 दूनी, 8 A square बटा 15, 4 दूनी, 8 A square बटे 15, यूनिट है न, तो कौन सा उप्षन से ही हो जाएगा भी या, 8 बटे 15 A square, यहनि की 104 में, B वाला उप्षन जो है, वो correct हो जाएगा, question number 105, किरा, if geometric main up the two numbers, किरा कि, दो number हैं हमारे पास, मान लिजए कि, हमारे पास जो two numbers हैं, let कर लिया जाए भाई, two numbers दी गई हैं हैंना, कितने दी गई हैं हैं तू number, आप दोनों numbers को let करिए, अरे क्या है, हाँ, दोनों number आप let करेंगे, कितना आ जाएगा, आप देखेगा, यहाँ पे दो number लिट करने के लिए बोल रहा है, एक मिनट, हम, देखते हैं आपे, दो number कह रहा हैं ना, लेट करेंगे, कोई दिख़्त आगे, टेकनिकल प्रॉब्लम, प्लीज, हाँ ना, देखेगा, दो number कह रहा है, एक number आप let कर लो, A, दूसरी number लेट कर लो, B, दो number हमको मिल गई, A मिल गई, और B मिल गई, अच्छा, फिर क्या कर रहा है, कि if geometric mean up to number is 12, क्या किनका geometric mean जो है, अंडर रूट A, B, अंडर रूट A, B कितना है, 12, तो A, B कितना हो जाएगा, 144 है ना, दोनों का योग, सनी की geometric mean के पाद, arithmetic mean दिया है, A, plus B, बराबर कितना, root A, B, बराबर 12, geometric mean हो गया, है ना, तो A, B, बराबर 14, वालिस हो जाएगा, अच्छा, यह arithmetic mean है, A, plus B, बटे दो, कितना दिया गया है, भाई, वो 13 दिया गया है, तो यहां हमको मिलेगा, A, plus B, बराबर कितना, 26, 13 दूनी, 26, lastly, हमसे उसने पूछा है, कि then, difference of the area square, of these number, मतलब हमें निकालना है, A square minus B square की value, that is क्या होता है, A, plus B, A minus B, है ना, मतलब A, plus B, पता है, अगर कहीं से गलती से, हमको A minus B, पता हो जाए, तो दोनों को रखके, multiply कर देंगे, चलिए, पता करते हैं, A minus B, सबने पढ़ा है, कि A minus B का whole square, is equal to होता है, क्या, A plus B का whole square, minus का, 4 A B, है ना, यही तो होता है, A plus B, A plus B कितना दिया गया है, हमको 26 दिया गया है, और 26 का square कितना हो जाएगा, साब 666, minus, 4 गुडे, A B का मान हमको 144 दिया है, 144, 400, और, 160, और 16, है ना, कितना हो जाएगा यह, 576, देखेगा, कितना हो जाएगा, यह, 676, यह हो जाएगे, minus, 4, 16, 6, 7 हो जाएगे, 5 हो जाएगे, 576, दोनों को घटा देंगे, कितना जाएगा, साहब, 100, A minus B का square, is equal to 100, आ जाएगा, और, A minus B पराबर कितना जाएगा, 10, और हमें चाहिए क्या, हमें इन दोनों का, दोनों के square का difference, चाहिए, तो, A plus B का value कितना आ गया, 26, और, A minus B का value कितना आ गया, 10, तो कितना जाएगा, साहब, ये 206, कौन सा option से हो जाएगा, 105 का, C option जो होगा, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 106, किरा कि किसी, छण, फेके गए, पिंड की चाल, की दिसा, 36 से alpha कोड बनाती है, 36 से कितना कोड बनाती, alpha, ये हमारा 36 है, और ये हमारा उर्द्वदर है, यहाँ से कोई कड फेका गया, और किरा जिस छड़ों फेका गया, वो alpha कोड बना रहा था, कितना 36 से alpha कोड बना रहा था, अच्छा, alpha कोड बना रहा था, ठीक है, 30 समय बाद वो beta कोड बनाता है, माली जिस ती समय बाद कहीं पहुंचा होगा, यहाँ पिंड पहुंच गया होगा, ती समय बाद जब वो यहाँ पहुंचेगा, मालो यहाँ पहुंच गया हो, तो यह यहाँ से कह रहा है, कि वो कितना, कितना बना रहा है कोड, यह बना रहा है, इस दोरान जो kod बन रहा हो वो बीटा बन रहा है अच्छा माल लेते हैं कि जो पहली velocity रही होगी वो यू रही होगी और ये अंतिम velocity V रही होगी तब समझ ये कहानी को थोड़ा सा आगे अब देखेंगे तो कि रटे समय बाद बीटा कod बनाती है अब देखिए आपको एक बात यहां पर clear होना चाहिए जो हमारा 36 घटक होता है horizontal velocity horizontal velocity किसी भी point पे इस परवले में किसी भी point पे horizontal velocity जो होती है जो 36 component होते हैं वो दोनों क्या होते हैं मतलब कि इस velocity के 36 component होते हैं पूरे घटना करम के दौरान बराबर रहते हैं कहने का मतलब यह कि यहां पे U cos alpha is equal to equal था किसके V cos beta यहां पे यह वी बेग था इसका यहां पे जो 36 wave होगा ठीक है 36 component होगा 36 घटक जो होगा और यहां पे इसका जो 36 घटक होगा वो दोनों क्या होंगे बराबर होंगे U cos alpha बराबर होगा V cos beta अब हम बात करते हैं यहां पे मालिच इस जगा पे हमारा जो रहा होगा क्या कहते है उर्द्वादर वेग है न 36 घटक उर्द्वादर घटक जो रहा होगा वो क्या होगा sin beta यहां पे प्या होगा यह हो जाएगा U sin alpha और क्या हो जाएगा V is equal to U minus GT U sin alpha Cru रहा जाएगा उर्द्वादर घटक तो क्या हो जाएगा U sin alpha minus GT यह लिका है पहरा समीक्रान है देखो यह हमारा पूरा वेग है, u-u-u-u-plus-80 होता है न, तो उपर के और जा रहा है तो एक ही जगा है, जो ए हमारा, यहनु कि सिल रेशन जो है, जो है लिए हमारा, डारेक्षान उल्टी इसले, माइनस जी हो जाएगा, तो यह हो गया, और यह दोनों क्या होंगे बराबर होंगे तो आप देखिएगा V sin beta equal to यह हो गया अब हम यहां से निखालेंगे अब यह दोनों भी बराबर हो जाएंगे ठीक है इसका जो हमारा उद्वादर वेक उद्वादर गटक और इसका उद्वादर गटक दोनों क्या होंगे equal हो जाएंगे अच्छा अब हमको यहां पर उसने पूछा क्या दिन find pin का वेक 36 गटक मतलब हमें चाहिए u cos alpha हमें चाहिए u cos alpha u cos alpha चाहिए तो हम यहां से v का value रखते हैं यहां से देखो v nिकालो v कितना जाएगा u cos alpha divided by cos beta और into में कौन है into में है mr sin beta shine beta equal to u sin alpha minus gt अच्छा अब यह कितने हो जाएंगे u cos alpha देखो sin alpha और यह cos alpha बटे में तो यह हो जाएगा sorry sin beta बटे cos beta 10 beta बन जाएगा और बराबर में आ जाएगा हमारे पास u shine alpha minus का gt अब एक काम करना है हमको gt उधर बेज़ दो तो यह minus का gt plus का gt बन जाएगा अच्छा अब देखिए u sin alpha है यह यह हो जाएगा u shine alpha minus u cos alpha 10 beta हमें क्या चाहिए u cos alpha तो हम चाहरे हैं यहां से जबरजस्ती u cos alpha common ले आ जाए तो यह gt उकोल्टू आ जाएगा u cos alpha ले लो जबरजस्ती common तो देखिए यहां पे cos है नहीं तो divide में चला जाएगा यानि कहने का मतलब यह है कि यह 10 alpha बन जाएगा माइनस यहां से निकल जाएगा और यहां पे सिर्फ 10 beta बचेगा हमें निकालना क्या है t ने ने हमें निकालना u cos alpha तो u cos alpha यहां पे आ जाएगा u cos alpha बरबर देखिए दर gt चुपचाप अपनी जगा पे है और यह into में division में आ जाएगा divide में आ जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 107 question number 107 करा दो कड एक ही उचाई उर्धोधर समतल में एक ही बिंदू से क्रमसा u और v वेग से 36 से alpha और beta code बनाते हैं 36 से alpha और beta code बनाते हैं कौन एक ही बिंदू से 2 कड बना रहे हैं एक alpha बना रहा है एक beta बना रहा है बेग उनके क्या है अलफा वाले का वी है यू है और उसका वी है साथ तेंके जाते हैं ग्याद किजिए कि दोनों कर कितने समय बीतने पर समानतर दिसा में चलेंगे अब देखिए दोनों कर अगर समानतर दिसा में चलेंगे तो दोनों के बीच का जो कोड होगा वो बराबर हो ब Väला था टैन थीटा वाला 10 फॉर्मूलाउ फ़ला होता था यू शाइन माइनेश जी टि ऑटे यू क्वॉसल फा यह ओ जाएगा इसके लिए आओ पहले अलफा minus gt divided by v cos beta अब समझे हमें क्या चाहिए हमें चाहिए यहाँ पे कि याद कीजिए कितने समयबाद मतलब हमको t का मान चाहिए t का मान हम निकालेंगे जरूर निकालेंगे लेकिन पहले cross multiplication करेंगे तब ही निकलेगा इस t का मान तो कितना हो जाएगा यह gt v cos beta बराबर में आ जाएगा कितना u यहाँ पे v है यह v होगा u v u v sin beta sin beta cos alpha minus u g t u g t cos alpha अच्छा अब एक काम करना हमको t वाले terms एक तरफ चाहिए और यह वाले terms से एक तरफ चाहिए उपको को t निकालना है उपको t को separate करना है है ना देखते हैं यहाँ पे आप ओ sin alpha cos beta beta पर सूत्र बन रहा है तो हम चाह रहे हैं कि इसको इदर बेजा जाए u v लो common अब देखो sin alpha cos beta minus है ना cos alpha sin beta यानि कि sin alpha minus beta बन जाएगा इधर जब आप इसे लाओगे sin कितना alpha minus का beta equal to अब देखे इधर आप लेंगे t common है ना t क्या gt common लिजे आप gt लो लो common लिया हमने gt common तो यह इधर plus में आएगा gt common हो जाएगा तो v cos beta v cos beta minus का हो जाएगा u cos alpha हमें t चाहिए क्या चाहिए t तो देखेगा यहाँ पर t को लाने के लिए क्या करेंगे t is equal to आजाएगा कितना u v shine alpha minus beta divided by यह हो गया divide में यह ले आओ g आजाएगा into v cos beta minus का u cos alpha यह हो गया t हमारा तो कहा हो गया u v sin alpha minus beta g into v cos beta minus u cos alpha है ना पहला वाला option 107 का a वाला option correct हो जाएगा चलिएगा आगे बढ़ेंगे question number 108 108 में करा है कि a particle is projected at an angle of 30 degree to horizontal with velocity velocity दीगे 2943 cm per second the time of flight है ना हमें flying time चाहिए कि कितना लगा होगा देखिएगा यहां पर wave हमको दिया है wave कितना दिया है wave इसको theta पहली बाद तो theta दे दिया theta कितना है प्रच्छप किसे angle के साथ प्रच्छिप्त किया जाता है 30 degree के पोड के साथ प्रच्छिप्त किया जाता है अच्छा और उसके बाद u कितना दिया है 2943 cm प्रती second और उसके बाद g का मान इसने दिया है g का मान आपके सामने है 981 cm प्रती सेकेंड स्क्वेर और हमसे निकाल ने पूचा है the time of flight है ना हमसे पूचा है उड़ेयन काल तो उड़ेयन काल t बराबर क्या होता है 2 u sine theta upon g है ना 2 u sine theta upon g रखिए मान साब तो यह हो गया 2 और u का मान दिया है 2943 43 shine 30 का मान आएगा shine 30 रख लो चलो बटे में कितना g का मान 981 981 में एक और 3 से काटेंगे कट जाएगा कितना आगया 6 गुड़े shine 30 का मान 1 बटे 2 काटो भई t कितना आगया 3 सेकेंड कौन सा आप्षन से हो जाएगा मतलब इसका जो उड़ें काल होगा वो कितना होगा 3 सेकेंड का होगा 3 सेकेंड बाद ये जमीन में गिरेगा 3 सेकेंड हवा में रहेगा चलिएगा कि आइ स्टोन विदा विलास्टी 9.8 9.8 मीटर पर सेकेंड इस प्रोजेक्टेड वर्टिकली अपवर्ड अच्छा उपर क्यों फेका गया एट विच हाइट विल बी पोटेंशियल एनरजी आप बोडी हाफ आप दा काइनेटिक एनरजी के रहा है जो काइनेटिक एनरजी पोटेंशियल एनरजी जो है है ना कौन पोटेंशियल एनरजी इस्थतिज उर्जा हाफ है किसकी काइनेटिक एनरजी की काइनेटिक एनरजी अच्छा ये जो हो जाएगी हमारी होती MGH MGH और ये हो जाएगा एक बटे दो काइनेटिक इनर्जी कितनी होती है हाफ mv square ठीक है इस m से इस m को काड़ दें फिर कितना हो जाएगा ये है g g का मान हमको कितना दिया गया 9.8 g का मान कितना होता 9.8 h equal to ठीक है एक बटे 4 हो जाएगा और इधर देखो वेग दिया गया है ये दिया इसने वेग 9.8 square हो जाएगा 9.8 into 9.8 एक 9.8 से एक 9.8 काट दीजिए है ना तो h is equal to अब कितना आ जाएगा ये आ जाएगा भाई 9.8 by 4 4 से divide करेंगे कितना जाएगा 2 4 दुनिया 8 हो जाएगा 1 18 4 चोक 16 फिर कितना हो जाएगा 4 5 20 मीटर है ना भए तो कौन सा उप्षन से हो जाएगा इसमें 2.45 2.45 यानि कि 109 का C वाला उप्षन क्या होगा करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 110 की तरफ परस्टर संक्या 110 में कह रहा है कि A is fair A is fair after collision एक गोला है collision with a plane vertically downward with velocity 40 cm प्रती second अच्छा विलोस्टी दिया गया है यहां पे कितनी है वो 40 मिटर प्रती second दी गई है अच्छा एक सांदार question है यह भी है ना देखे करते हैं इसे तो यहां पे हमको जो V दिया गया है V क्या दिया इसने 40 V कितना दिया 40 40 cm प्रती second और जो U दिया है इसने upward करा है कि C return upward with velocity 8 cm प्रती second तो U दिया है इसने 8 cm प्रती second then value of coefficient distribution है ना प्रत्यानियन गोडान का मान हम से पूछा है अच्छा अब आपको पता है जो rewind rebound velocity होती है है ना यह वो क्या होती है rebound velocity U is equal to होती है EV है ना EV से ठीक है rebound velocity V U is equal to EV से U कितना यहाँ पर दिया गया है 8 और E into V कितना दिया गया है 40 V करेंगे calculate तो यह आ जाएगा 40 का E is equal to 8 E is equal to 8 बटा 40 मतलब की एक बटा 5 यानि कितना आ जाएगा एक बटा 5 है ना आप्टर कोलीजन विद प्लेन वर्टिकली डाउनवर्ड विद दा विलोस्टी 40 सेंटेमीटर पर 30 सेकेंड है ना रिटन अपवर्ड विद विलोस्टी 8 सेंटेमीटर पर सेकेंड तो rebound velocity जो होगी हमारी ना वो क्या होगी rebound velocity यानि कि U is equal to क्या होता है E into V है ना चलिएगा तो यह हमारी V हो गया और U कमानम को दिया rebound velocity कितनी दी गई थी 8 सेंटेमीटर पर 30 सेकेंड ठीके और स्टार्टिंग वली कितनी थी 40 सेंटेमीटर पर 30 सेकेंड बस रख दिया हमने E कमान निकाल दिया कितना आ गया एक बटा पाँच D 110 का डिवाल उप्शन करेक्ट हो जाएगा कॉस्टन बर 111 कराया बाल इस ड्रॉप डॉप्ड फ्रॉम अ हाइट कराया कि एक बाल है जो इस हाइट से ड्रॉप की जाती है छोड़ी जाती है आना होरिजेंटल प्लेन प्रत्यान गुडांग प्रत्यान गुडांग का मान जो है यहां पर एक बटा चार दिया गया है फार दा इंपैक्ट दा विलोश्टी वेद वीज़ दा बाल रिवाउंड है ना रिवाउंड दा फ्लूर के राजी का मान इतना दिया गया है तो हमें पता है 490.5 cm और G का अमान इसने दिया है 981 cm प्रती शेकेंड अब देखेगा हमें पता है कि V square is equal to क्या होता है U square plus 2GH 2GH अब देखे जब कड़ फेका जाएगा स्टार्टिंग में विरामा वस्था के दोरान जो हमारा U होगा प्रारंबिक वेग होगा उसका क्या होगा वो 0 होगा प्लस कितना हो जाएगा 2GH है ना तो अब देखेगा ये V square जो इसकी वेग मिला होगा वो कितना जाएगा वर्गमोन ले लेंगे वेग कितना रहा होगा उस कड़का उस बॉल का वो रहा होगा 2GH ये है 2 और G का मान आपको पता है कितना दिया उसने 981 गुड़े H का मान दिया उसने 490.5 करेंगे दो सो मल्टीपलाई तो देखो ये भी 981 बन जाएगा 490.5 है 981 वर्गमोन के बाहर जो इसका वेग निकल के आएगा वो 981 शेंटीमीटर पती शेकेंड निकल के आएगा अच्छा अब हमसे लास्ट में उसने पूछा दा बिलोस्टी दा बिलोस्टी विद विच दा बॉल रिबाउंड फ्राम दा फ्लोर तो आपको अभी थोड़ी देर पहने रिबाउंड विलोस्टी के बारे में बताया है ना एक्स रिलेशन बताया कि क्या रिबाउंड विलोस्टी यू इक्वल टू क्या होता है E V E कितना दिया गया है E दिया गया है 1 बटे 4 और V कितना दिया गया है 981 काट देंगे इसको तो इसको भी काटेंगे तो वही आएगा क्या 245.25 cm प्रती शेकेंड यानि कि 111 का कौन सा आप्शन सही हो जाएगा 111 का आप्शन नमबर A करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 112 की तरफ क्वेस्चन नमबर 12 कह रहा है कि एक कण 32 जी 29 से सोतनता पूरवा एक इस्थिर 36 समतल पर गिरता है यदि प्रत्यासता गुडान कि यानि कि यहाँ पर भी दिया पर इस्थिट्यूशन विलॉश्टी एक बटे दो हो तो प्रतिछेपन बंद होने में लगा समय तो प्रतिछेपन बंद होने में जो समय लगका है यह क्वेस्चन आ चुका है पहले तो लगा समय वराबर सूत्र होता है मामला मतलब पूरी तरह से जो टपाक टपाक चल रहा था ना गेन गिर रहा था था ना उचल उचल के बार-बार वो पूरी तरह से कब सांत हो जाएगा तो उसे ही कह रहा है कि प्रतिशेपन बंद होने में समय कितना लगेगा तो इसके लिए सीधा सा सूत्र अपने पास अंडर रूट 2H अपान जी अंडर रूट 2H अपान जी इंटू में 1 प्लस E डिवाइड़ बाई 1 माइनस E रख दीजिए फार्मूला में हाइट कितनी दी गई भी या 32, दो गुड़े 32 डिवाइड़ बाई G ठीक है 32G है उसके साथ में 32G है ना फिर 1 प्लस E क्या माँन कितना 1 बटे दो 1 माइनस 1 बटे दो इस G से G कार दीजिए 32 दुनी 64 अठाएगा कितना 8 गुड़े देखो 1 प्लस 1 बटे दो यह हो जाएगा 3 बटे दो और यह हो जाएगा 2 बटे एक यह दोनों को काट दिया जाएगा 8 त्रिक कितना हो जाएगा भीया 24 सेकेंड कितना समय लगेगा प्रति 6 दन प्रति 6 पन समय खत्म होने में कितना टाइम लगेगा 24 सेकेंड बाद यह मामला पूरी तरह शिर्षांत हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 113 कितना 4 सेंटी मीटर सेकेंड के वेग से चलता हुआ 2 किलो ग्राम का यह गोला बिराम आवस्था में इस्थित चलिए पहले बनाते हैं गोले एक गोला यह है और एक गोला यह है अच्छा इसका जो वेग है वो 4 सेंटी मीटर प्रतिशेकेंड दिया गया है इसका स्टार्टिंग का जो वेग है टकराने के लिए जा रहा है मामना लडने के लिए जा रहा है है ना कितना है चार सेंटे मिटर प्रतिशेकंड जा रहा है और कितना वजन है इसका चलता हुआ दो किलोग्राम का एक गोला ये दो किलोग्राम इसका वजन है मतलब कि M1 जो इसका 2 kg है ये इधर जा रहा है ठीक है फिर आगे बिरामावस्था में श्थित अगर ये बिरामावस्था में श्थित है बहिया तो इसका जो प्रारंभिक वेग होगा वो क्या होगा? शुन होगा, वो किदर होगा? ये इसकी तरफ टकराने जाएगा इदर जाएगा, तब ही तो कोलिजन होगा दोनों में सीधा संगट होगा ये कितना दिया है M2? M2 कितना दिया है 4 kg छलिए दोनों को ठाकराने दीजिए यदि दूसरे गोले से सीधा संगट करता दोनों ठाकराते है यदी पहला विरामा भीरामा वस्था मस्तलब रख्राने के बाद इनकी टारेक्शन चेंज़ जैगे इधर जाएगा तो हम से पूछ रहाए कि क्या होगा वीटू कि사가 का होगा देखेगा निकालते हैं यहां पे समवेक संच्छन के नियम को देखेगा संगट के पश्चाथ पहला व्रमा वस्ता है जाएगा सब कुछय sini पे में कि यहां निकालें फिर कह रहा है कि रामा वस्था में आ जाए तो गती जूर्जा में हानी होगी पहले वेटू निकालें फिर गती जूर्जा में कितनी हानी हुई यह वो निकालेंगे कि चलिएगा देखिएगा संवेक संरच्छण का नियम है नियम क्या है संवेक संरच्छन के नियम से तो संवेख संरच्छन के नियम से conservation law कहता क्या है कि संगट के पहले का संवेख और संगट के बाद का संवेख दोनों क्या होने चाहिए बराबर होने चाहिए यानि कि M1 U1 plus M2 U2 is equal to M1 V1 plus M2 V2 के बराबर होता है चलिए यहाँ पे, अब देखेंगे, M1, 2 kg दिया है, 2 kg, U1, U1 दिया है, 4, 8 हो जाएगा, प्लस, देखो, U2 0 है, इसलिए मैं पूरे मामले को 0 करता हूँ, equal to, M1, M1 दिया है हमें, 2, और V1 कितना दिया है, 0, तिसलिए यह 0 ही हो जाएगा, रखनेक जुरूरत नहीं थी, M2 है, 4, V2 पता नहीं, चलिए, 8, 2, 16, equal to, कितना, 4, V2, means, यहाँ पे, V2 is equal to, कितना आ जाएगा, 4, centimeter, प्रती, second है, 4, centimeter, प्रती, second, V2 आ जाएगा, इसका, अंतिम वेक, कितना आ जाएगा, इसका, M2 आलेगा, अंतिम वेक, कितना आ गया, V2 is equal to, 4, centimeter, प्रती, second, अब हमसे कह है, गति जूर्जा में हानी, तो देखते हैं, पहले क्या, गति जूर्जा रही होगी, है न, पहले, kinetic energy, कितनी रही होगी, तो हम यहाँ पे, अब निकालने जा रहे हैं, हानी, ठीक है, kinetic energy में, हानी, तो कितना हो जाएगा, भाई, पहले रही होगी, 1 बटे, 2, 1 बटे, 2, M1 U1 square, प्लस, 1 बटे, 2, M2, U2 square, ठीक है, बाद में, velocity रही होगी, 1 बाई, 2, M1, V1 square, घटेगी यह velocity, माइनस, 1 बटे, 2, M2, V2 square, चलिए, रखते हैं, सारी value, यह हो जाएगा, हमारे पास, एक काम गरे, माइनस को यहाँ न रखे, इसे प्लस में रखे हैं, और यहाँ ब्रैक ले ले, यहाँ ब्रैकिट ले ले, चलिएगा, एक बटे, 2, M1, कितना दिया है, 2, U1, कितना दिया है, 4, पर यहाँ यूटी 0 हो जाएगा, तो इसे हम छोड़ रहे हैं, इसमें कोई tension नहीं लेना, आगे आजाओ, माइनस का, अब यहाँ देखो, V1 0 है, इसलिए इसे पूर कितना हो गया, यह, एक बटे, 2, यहाँ पर, U1 स्क्वेर है, चार का स्क्वेर करेंगे न, 16 आएगा, और यहाँ पर, V2, पीटू कितना दिया गया है, 4 दिया गया है, V2, V2 स्क्वेर, एक बटे, 2, V2 कितना आया है, हमारे पास, V2 आया है, 4, V2 थोड़ा सा कहीं, पितुट एक बटे, U1, U1 कितना दिया गया, U1 आठ नहीं था, U1 चार था, U1 कितना था, 4, तो यह, कितना हो जाएगा, भया, 8, तो कितना आजाएगा, V2 कितना आएगा, 2, अब जहाँ वीटू है, वहाँ पर, 2 रख दीजिए, ठीक है, यहाँ पर, V2 कि जगह पर, हम कितना नहीं कहें, 2, 2 से 2 काड देंगे, 16, 16 में 4 जाएगे, कितना बचेगा, 16 में 4 घटने पर आएगा, 16, 16 में 4, एक मिनट अड़े, यह, स्क्वेर भी तो लगा है, तो और आजाएगा, चार दूनी 8 हो जाएगा, 16 माइनस 8, कितना आजाएगा, भया, 8 जूल, थोड़ा से, 8 यह गुड़े, चार, गुड़े, चार, फिर सक्वेर करेंगे, तो कितना जाएगा, 8 जूल, आजाएगा, यह वाला ऑप्शन, 113 में सही हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, 114, किरा, अचर, परिमार के दो बलों का, महत्तम, परिमार, अच्छा, दो परिमार हैं, मारे पास्व, दो बल हैं, F1-F2 दोनों को add कर दीजिए दोनों को जोडेंगे तो ये आ जाएगा P plus Q बटे 2 बराबर F1 और दूसरों दोनों को घटाएंगे तो ये आ जाएगा P minus Q बटा 2 बराबर आ जाएगा F2 हमने पहला बल भी निकाल लिया दो बल पहले हमने माल लिया कि दो बल है हमारे एक F1 है दूसरा F2 है फिर हो क्या करा है जो इनका maximum महात्तम परिमार है वो P है तो P is equal to क्या हो जाएगा दोनों का sum और new time क्या हो जाएगा Q is equal to दोनों का difference दोनों को जोड़के हमने F1 और F2 निकाल लिया यानि कि दोनों बल निकाल लिया और करा है इन दोनों बलों के बीच का जो कोड़ है वो साथ हंसे तो परिमार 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 का माल क्या होगा तो देखिए परिमार को हम निकालते हैं under root F1 square F1 square का मतलब क्या हो गया कि P plus Q बटा 2 का square plus F2 square यह हो जाएगा P minus का Q बटा 2 का square plus 2PQ है ना 2F1 F2 F1 हो जाएगा हमारे पास P plus Q बटे 2 into P minus Q बटे 2 into देखो कॉस साथ रखा जाएगा कॉस साथ का मान एक बटे 2 हो जाएगा इस वाले 2 से ये वाला 2 कट जाएगा कोई बात नहीं देखिए एक बटे 4 नीचे आएगा यहाँ पे बटे 4 यहाँ आएगा एक बटे 4 यहाँ आएगा और पूरे से आप एक बटा 4 ले लिजिए common यहाँ बनने वाला है हमारे पास P square plus Q square plus 2PQ और यहाँ बनने वाला P square plus Q square minus 2PQ तो plus 2PQ minus 2PQ cancel out हो जाएगे कहने के मतलब 1P square यहाँ बचा 1P square यहाँ बना बन के हो गया 2P square plus 2Q square अच्छा plus यह कितना हो जाएगा भाई P square minus का Q square एक bracket में P plus Q दूसरे bracket में P minus Q घटा दिया जाए कितना आजाएगा 1 बटे 4 under root देखो 2P square यह है 1P square यह हो जाएगे 3P square और यह 2Q square minus Q square यह नि किया जाएगा P plus का Q square एक बटे 4 अरे एक बटे 4 root के बाहर एक बटे 4 थोड़ी आएगा एक बटे 2 आएगा ना छोड़ी छोड़ी खिलती है जोगो एक बटे दो का स्कूरर रूट के बाहर तो एक बटे 2 आएगा ना एक बटे 2 P square plus Q square तो यार डी वाला ऑप्सन जो है वो करेक्ट हो जाएगा 114 का डी वाला ऑप्सन करेक्ट हो जाएगा क्वेस्टन नमबर 115 की तरह बढ़ते हैं कि देखिएगा यहां पर क्या कह रहा है कि देखिए अब क्या हो जाएगा जो इसका 36 और उर्धवाधर देखिए जो 36 वाला हो जाएगा वो कितना हो जाएगा बल कितना दिया हमें 20 कोश अलफा यह 36 हो जाएगा और 20 साइन बीटा यह क्या हो जाएगा यह उर्धवाधर हो ज खत्र है कितना खाया और अलफ़ा का मान रख दिया जाए कौट कितना दिया है तीश, कॉक्षा कितना होता खिश। किलोव्त का बल जो है 36 से 30 के कोड के क्रिया कर रहा है भी निसके 36 Katherine में जुष्शेफ द्रयों का अनुपात होगा वो कितना होगा वो हो जाएगा हमारा अंडर रोट तीन है ना यह माल लीजिए इस तरह से यह बल यहां पर लगा हुआ है कितने अंगल पर 30 answer के code पे है ना तो कितना हो जाएगा यह 20 किलो वाट 20 किलो वाट नहीं है weight है ना तो यह इसका 36 वाला हो जाएगा F cos 30 और यह वाला हो जाएगा F sin 30 इन्हीं दोनों में अनुपात निकालना था हमें 20 दिया तो दोनों 20 किलो ग्राम भार का एक पिंड 5 सेंटी मीटर तथा 12 सेंटी मीटर लंबी दो जंजीरों से लटका हुआ है जंजीरे एक ही 36 रेखा में दो विंदों से जिनके बीच की दूरी 13 है लेकि एकदम सिंपल हमको समझ में आ रहा है कि यह एक right angle triangle है बस आपको एक जंजीर यहां लगानी है एक जंजीर यहां लगानी है दोनों जंजीर आप यहां पर लगा दीजिए एक को point देदीजिए A, एक point नाम देदीजिए B, है ना और यह एक दूसरे से 90 अंस का कोड बनाएंगे है ना ये एक दुसरे से 90 अंस का कोड बना रहे हैं क्योंकि ये करड़ है 13 cm और ये कितना दिया गया भाई साथ ये दिया गया है 5 cm अच्छा और ये 12 cm अब एक बात आपको बताना चाहेंगे पिंड को कहा लगा लटकाया गया है यहाँ पे लटकाया गया एक जंजीर ये एक जंजी लटका दिया गया है कोई बात नहीं लटका रहने दीजिए इस दोरान दो बाते होंगी एक तो सुर्फ इसका तनाव होगा इसका तनाव T2 मान लीजे और इसका तनाव T1 मान लीजे और यह जो लाइन है हमारी ये यहाँ पे 90 अंस का कोड बनाएगी यां से एकदम 90 का कोड ठीक है? अगर हम यह कोड ठीटा ले लें तो देखिए, अब हमें क्या करना है? हमें तीनो, k दीटो निकालना है? थी दोनों यही तनाव निकालने है अच्छा अब यह एंगल है, इस पॉंट पे हम बात करेंगे, हम चाहे रहे हैं, ये वाले एंगल पता चल जाए तो ये एंगल कहां से पता चलेगा, ये 90 है, ये थीटा है, और ये देखो इसका बहिस कोड है, ये कोड जो है, बहिस कोड है कौन सा, ये वाला, है ना, बहिस कोड किसके बराबर हो जाएगा 90 प्लस थीटा, अब इस बिंदू पे आ जाओ, हमें ये कोड भी चाहिए, बाहर व गटाना है, तो 180 माइनस थीटा आने वाला है ये वाला, लगा दीजिए यहाँ पे लामी का प्रमे, लगाते हैं यहाँ पे लामी की प्रमे, लामी की प्रमे क्या कहती है, कितना हो जाएगा भाई, जो बल लेंगे, मालो हमने T1 लिया, तो उसके सामने का इंगल, T1 ये बल ह इसके सामने का इंगल कितना है, 180 माइनस थीटा, इसका साइन लीजिए, ये आ जाएगा, शाइन में, 180 माइनस थीटा, एक्वल टू, देखो, T2 के सामने का इंगल देखिए, यहना T2 के सामने, जो दोनों बल लगें, उनके बीच का इंगल, 90 प्लस थीटा है, तो T2 बराब आखे जाने चाहिए, यह हो जाएगा, T1, शाइन 180 माइनस थीटा, साइन थीटा, इक्वल टू, T2, साइन 90 प्लस थीटा, पॉस थीटा, इक्वल टू, यह आ जाएगा, भिया, 26, अच्छा, अब देखिए, अगर इस ट्राइंगल में हम थोड़ी सी बात करें, दोनों बात लेंगे, तो T1 बराबर आ जाएगा, 26, साइन थीटा, टी टू बराबर आ जाएगा, कितना 26, पॉस थीटा, अच्छा, अब थोड़ा सा मेरी बात ध्यान दीजिए, यह एक राइट अंगल ट्राइंगल है, राइट अंगल ट्राइंगल है, उस राइट अंगल बात लें, लंब बटे करण, लंब कौन से सामने होगी, 12, करण कितना, 13, तो हो जाएगा यह 12 बटे 13, साइन थीटा कमान कितना हो जाएगा, 12 बटे 13, इसी तरह कॉस थीटा निकाल लें, तो 26 गुड़े आधार बटे करण, यानि कि यह 5 बटे 13 हो जाएगा, 13 दूनी 26, 13 कं 20 निउटन, और 5 दूनी 10 निउटन, 10 निउटन, तो 12 निउटन और 10 निउटन, कौन सा अपफन से हो जाएगा, 116 का सी वाला अप्शन जो है, वो करेक्ट हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, क्वेस्चन नंबर 117 की तरफ, क्वेस्चन नंबर 117 कह रहा है कि, इफ थ्री पॉर्सेस, P, Q, R, एक्टिंग दसाइट साथ, आप देखी, एक बार आपको बताया, मैंने कई बार बताया कि आपको कुछ चीज़े याद रखनी है, क्या, अगर तीन बल P, Q, R, तुर्भुज A, B, C की भुजाओं, B, C, C, A और A, B को प्रजेंट कर रहे हूं, है न, से प्रदर्शित किये जाएं, तो, अगर उनका परेडामी, अलग-अलग जगहों से जाएगा, देखेगा, अगर वो जाता है कहां से, परिकेंद्र, सरकम सेंटर से जाता है, तो क्या होता है, ये ध्यान रखेंगे, ये कहीं लिख आर, कॉस, सी, इक्वाल टू, क्या होगा भाई, जीरो, है न, जब परिकेंद्र से जाता है, जब सरकम सेंटर से जाता है, है न, और दूसरा कंडिशन, दूसरे कंडिशन जब अंतह केंद्र से जाए, जब इन सेंटर से जाए, है न, जब ये अंतह केंद्र से जाए, इन से से लंब के इंदर से यानि कि आर्थो सेंटर से अगर होके जाता है तो उसके लिए ध्यान रखना है यह होता है पी बटा कौस अलफा तो मैं इसे सेक ए लिखता हूँ है ना सेक ए पी सेक ए प्लस क्यू सेक बी प्लस आर सेक सी है ना equal to 0 और अगर ये परिडमी कहां से जाए सेंटराइट से होके जाए किंदरक से होके जाए किस से जाए किंदरक और ये कहां से पास हो रहा बिलकुल सटीक पकड़ा है हम लोगोंने किंदरक से होकर जाता है यह तो किंद्रक से होके जाएगा तो आपको पता है P कॉसिक होता है वैसे हैं तो हम साइन में कनवर्ट के लिए रहे हैं P कॉसिक A प्लस Q कॉसिक B प्लस और कॉसिक C उकॉल टू जीरो होता है हम इसे कनवर्ट के लिए रहे हैं कॉसिक को साइन में तो P बटे साइन A Q बटे साइन B plus R बटे sin C equal to 0 अब यहाँ पे sin rule इस्तेमाल करिए sin A की जगा पे A के sin B की जगा पे B के sin C की जगा पे C के रख दीजिए और K common लेके 0 के साथ multiply कर दीजिए तो P by A plus Q by B plus R by C equal to 0 होगा कौन सा option सही हो जाएगा A वाला जो option है वो correct हो जाएगा 177 में A correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 118 question number 118 करा है कि एक बिंदू का T समय में वेग 5-2T है अब देखिए इसका मतलब क्या है वेग को जानी रहें DSDT करा कि यदि प्रारंभिग वेग सूनने से चलना प्रारंभ करता है ना अब देखिए गए याँ पर यह हो जाएगा DSDT DSDT is equal to कितना दिया गया या T समय में वेग दिया गया 5-2T अगर हम दोनों तरफ differentiate कर लें T के respect में और इसे हम लिख दें DS is equal to कितना 5-2T DT है ना और कर दीजिए S का integration तो आ जाएगा S is equal to 5T minus का T square तो 4 second में चली गई हमें दूरी निकालना है तो यह दूरी बराबर कितना हो जाएगा 5 गुडे 4T का मान 4 second है रख दीजिए minus है ना S at कहा T is equal to 4 S at T is equal to 4 5 गुडे 4 माइनस 4 कि स्कोया कितना हो जाएगा 5 चोक 20 माइनस 16 4 कितना हो जाएगा भीया यह 4 मीटर कौन सा अप्षन से हो जाएगा 118 में B वाला option करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 119 question number 119 तो आधा दिखेगा भी नहीं आपको चलो question तो दिखी रहा होगा ना भी option की बात करेंगे बाद में ठीक है देखे गए यहां पर question number 119 कहा कि सीधा टकराने के बाद दो गोले जो इतने इतने kilogram भार के हैं क्रमसा 20 और 10 cm सेकंड के वेक से उसी दिसा में चलते हैं यदि प्रत्यास्ता गोडान के एक बटे तीन है तो गोलों के टकराने का वेग ग्यात कीजिए दोनों काम करेंगे और समझेंगे इस कहानी को देखे गहां पर यह वेग हैं गोले हैं इस तरह से टकरा रहे हैं एक गोला यह है हमारा और एक गोला यह है दो गोले हैं एक छोटा एक बड़ा है हमने एक ही जैसे बना दिये हैं यह तीन केजी है और यह एक केजी है एक किलोग्राम का है अच्छा इसके बाद इसका जो अन्तिल वेग दिया गया है इसका प्रारंभिक वेग हम से पूछा है हमें नहीं पता प्रारंभिक वेग क्या होगा इसका प्रारंभिक वेग क्या था नहीं पता लेकिन इसका प्रारंभिक वेग हमको वीवन दिया है वीवन कितना है वीवन हमको दिया है 20 cm प्रति सेकंड 20 cm प्रति सेकंड और वीटू कि दिया एक बट्टे तीन चलिएगा हम इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर समवेक्षन रख्षन का नियम क्या होता है M1 U1 M2 U2 M1 V1 M2 V2 सारी वैलू रखेंगे लेखेंगे यहाँ पर M1 कितना एक किलोग्राम तो एक गुड़े U1 हो जाएगा यह U1 प्लस M2 कितना है 3 तो यह 3 U2 हो जाएगा M1 कितना हो जाएगा एक गुड़े V1 V1 दिया है 20 प्लस यह 3 गुड़े 10 कितना आजाएगा भाई यह आजाएगा U1 प्लस 3 U2 एक्वल टू कितना 30 20 50 और यह हो गया हमारा शमी करण 1 यह question हो गई अच्छा अब लगाएंगे Newton का प्रियोगात्मक नियम Newton का प्रियोगात्मक नियम प्रियोगात्मक नियम से Newton के प्रियोगात्मक नियम से क्या होगा यह हो जाएगा V1 minus का V2 is equal to E into minus होता नहीं यहापे minus E into U1 minus U2 है ना लगाते हैं यहापे V1 कितना दिया गया है हमको 20 minus 10 यानि कि यह हो जाएगा साब minus का 10 minus का 10 is equal to minus E का मान हमको 1 बटा 3 दिया है ना प्रत्यास्था गुडांक के 1 बटा 3 दिया है और यह U1 minus का U2 तो काट देंगे minus minus खतम कर दीजिए यह आजाएगा U1 minus U2 is equal to कितना 30 यह शमी करण 2 है और इन दोनों शमी करणों को घटा दिया जाए घटाएंगे जो देखो यह प्लस का हो जाएगा और 4 U2 is equal to आजाएगा कितना 20 और U2 कितना आजाएगा अरे यह जुड़ेगा ना भाई जुड़ जाएगे ना दोनों हमें क्या करना U1 यह दिया गया है minus का 30 यह minus दिया गया यहाँ पे और यह यह यहाँ पर अल्रेडी तो दोनों को हल करेंगे हल करने पर हमको जो U1 मिलेगा वो minus का 10 मिलेगा और U2 जो मिलेगा वो 20 मिलेगा एक negative मिल रहा है तो कह रहा है कि दोनों गोलों के तकराने का वेग यानि कि जिस वेग से वो starting में तकराये थे यानि कि जो ये u1 और u2 है वो कैसे हैं एक ही दिशा में गती करेंगे तो अगर दोनों के चिन सेम सेम होते तो एक ही दिशा में होते अगर चिन में विप्रीथ है तो विप्रीथ दिशा में गती करेंगे एक negative प्राप्त हो रहा है और एक positive प्राप्त हो रहा है यानि कि दोनों impetus subset h of a group g is a subgroup if है ना तो ये तो अग्दम थेओरम है कि अगर a और b belongs h है तो a b inverse belongs क्या होगा h होगा है ना कौन से अप्षन से हो जाएगा इसमें 20 ही हो जाएगा 120 का b 121 का इन इनी ग्रूप the number आप improper subgroup h अब आपको पता है कि improper subgroup कौन कौन से होते हैं है ना तो improper subgroup कौन कौन से होते हैं improper subgroup एक तो हमारा क्या हो जाता है identity हो जाती है है ना एक तो क्या होती है group की जो identity होती है वो भी क्या होती है improper subgroup में आती है और एक group जो होता है स्वयम है ना itself ये क्या होते हैं improper subgroup होते है एक तो identity और वो group स्वयम क्या होते हैं ये दोनों improper subgroup कहते हैं इसे या trivial subgroup के नाम से भी जानते हैं इन दोनों को क्या कहते हैं हमारे पास जो identity उस group की और उस group को स्वयम को यह क्या बोलते हैं इनको हम improper subgroup बोलते हैं improper subgroup या trivial subgroup के नाम से जानते हैं और इसके अलावा यानिकि जी यानिकि itself और identity के अलावा जो group के सभी subgroup होंगे उन्हें proper subgroup के नाम से जानते हैं तो improper subgroup के कितने नंबर होते हैं वो दो होते हैं ना दो होते हैं कौन identity और itself यह दोनों होते हैं आगे बढ़ेंगे question number 122 question number 122 में हमसे कह रहा है कि let g be a group of order 30 है ना order of g कितना है 30 order of g is equal to 30 हो गया फिर a and b are subgroup of order 2 अच्छा order of a वो कितना है 2 और order of b कितना है 5 हमसे पूछा है order of g बटे order of order of g by a b तो हम यहां से पहले order of a b निकाल लेते हैं order of a b तो order of a b कैसे निकलेगा क्योंकि इसमें मैं दखिए order of g बटे order of a b तो पहले हम order of a b निकाल लेते हैं order of a b क्या हो जाएगा order of a into order of b divided by hcf है ना निकालेंगे या gcd कह दीजिए उसे hcf किसका o a और ob का है ना o a and ob का चलिए o a कितना है 2 और यह कितना है 5 दो और 5 का जो hcf आएगा वो यह काएगा तो order of a b कितना हो गया 10 हमें क्या निकालना है order of यह आ जाएगा order of g बटे order of a b order of g कितना दिया गया है वो 30 दिया गया है और वो कितना दिया गया है 10 दिया गया है कितना जाएगा भीया तीन कौन साफ़फन सही हो जाएगा बी वाला option 112 में correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 130 question number 123 करा यह belongs g for order 56 अच्छा ठीक है यानि कहने का मतलब यह है कि order of a equal to हो जाएगा 56 then order of a की power 4 एकी पावर 4 का order क्या होगा हमको यह बताना है है ना तो देखेंगा यहां पे order of a कितना दिया गया है order of a दिया गया दे दिया उसने 56 56 56 दे दिया इसका मतलब यह है कि अगर हम एकी पावर में 56 कर रहे हैं तो हमको identity मिलती है है ना एकी पावर 56 कर रहे है तो identity मिलती है तो हमसे कह रहा है एकी पावर 4 का क्या होगा तो इसे में अगर एकी पावर 4 बनाना चाहें तो बनाएं एकी पावर 4 की पावर में 14 is equal to e अब देखिए एकी पावर 4 में क्या पावर की जा रही तो identity आ रही है 14 है ना क्या पावर की जा रही 14 करने पर क्या रहा है identity मिल रही है मतलब की order of एकी पावर 4 कितना है 14 है ना जो पावर करने पावर इसे मिलती है वही order होती है तो order of एकी पावर 4 is equal to कितना होगा भीया 14 यानि की 123 में बी वाला option correct हो जाएगा बढ़ते है question number 124 की तरफ है ना देखते हैं इए 124, 124 में करया है the order of each subgroup of finite group is the order of each subgroup of finite group तो करहा है कि जो subgroup होता है order of each subgroup आप our finite मतलब कि subgroup का जो order होता है वो किसका divisor होता है divisor off order of group है ना डिविजर आफ ओडर आफ ग्रूप 124 में बी वाला ओप्षन करेक्ट हो जाएगा यानि दो ओडर आफ इस सब ग्रूप आफ फाइनाइट ग्रूप इस डिविजर आफ ओडर आफ ग्रूप चलिएगा question number 125 125 में करा है if h and k are subgroup of a group g such that oh h is equal to unique order of group is equal to 3 और order of k is equal to 5 हमसे पूछा order of h intersection k order of h intersection k तो यह होता है किसके बराबर gcd of gcd of order of h and order of h and order of k इन दोनों के gcd के बराबर होता है तो निकाल दीजिए gcd किसके तीन और 5 के इन दोनों का gcd क्या होगा एक होगा है ना माशापा एक होगा कौन साफ़न से हो जाएग भी या 125 का ए वाला option correct हो जाएगा तो इसके साथ हमने complete किया अधिपस्ट इस स्रीज का ATS 7 अब हम लोग संडे के बाद करेंगे ATS 8 थैंक यू जैहिंद वन दे मातरम